नमस्कार मेरे प्यारे दोस्तों, मैं Saurabh Kumar Singh sure study में आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। आशा करता हूं कि आप लोगों की पढ़ाई बहुत अच्छे से चल रही होगी। आज हम लोग पढ़ने वाले हैं दोस्तों हमारे प्यारे गुरु जी ankit bhati सर की सामान्य ज्ञान की यह न्यू बुक, जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है सभी एग्जाम के लिए, क्योंकि इस बुक में वही क्वेश्चन दी गई है जो क्वेश्चन किसी न किसी एग्जाम में पूछा जा चुका है। इसलिए यह बुक दोस्तों काफ़ी इंपॉर्टेंट बुक है और यह बुक एडिशन है 2024 की। तो आगे आने वाली जितनी भी एग्जाम है 2023, 24, 25, 26, 27, 28, सभी एग्जाम के लिए यह बुक काफ़ी इंपॉर्टेंट बुक है। और हमारे प्यारे गुरु जी ankit bhati सर की जितनी भी बुक होती है वो एग्जाम ऑफ व्यू से कितनी इंपॉर्टेंट बुक होती है ये तो आप लोग जानते ही हैं। और आज हम लोग इस बुक में जो दिया गया इतिहास यानी हिस्ट्री, इसे शुरू से लेकर अंत तक page by page, line by line, question by question हम लोग एक ही वीडियो में कंप्लीट करेंगे। इसलिए वीडियो लॉन्ग बनेगी तो आप लोग घबराइएगा नहीं, पेशेंस के साथ बने रहिएगा। और यह दोस्तों ankit bhati सर की फर्स्ट बुक है जो एमसीक्यू जीके बुक है। स्टार्ट करने से पहले आप इस बुक को देख लीजिए, यही बुक है। और हमारे प्यारे गुरु जी ankit bhati सर की एक यूट्यूब चैनल भी है rojgar with ankit का के, और ये न्यू एडिशन है दोस्तों। सामान्य ज्ञान की बुक है, सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए समान रूप से उपयोगी है। सभी महत्वपूर्ण बहुविकल्पीय प्रश्नों का इसमें संकलन दिया गया है। और इस पूरी बुक में दोस्तों ग्यारह हजार बहुविकल्पीय प्रश्नों का संकलन दिया गया है। और इस बुक में सब्जेक्ट बाय सब्जेक्ट सभी जीके को दिया गया है, यानी इतिहास, भूगोल, अर्थव्यवस्था, राजव्यवस्था, पर्यावरण, खेल, टेक्नोलॉजी, कृषि, विज्ञान, कंप्यूटर, static gk और विविध, जिसमें से हम लोग दोस्तों static gk को शुरू से लेकर अंत तक page by page, line by line, question by question हम लोग कंप्लीट कर चुके थे। और आज हम लोग कंप्लीट करने वाले हैं शुरू से लेकर अंत तक इतिहास को। और ये हमारे प्यारे गुरु जी ankit bhati सर हुए। स्टार्ट करने से पहले एक सोहनलाल द्विवेदी जी का एक कोर्स है जिसे आप लोगों के बीच हम रखना चाहेंगे। इस कोर्स को हमेशा अपने मन में रखिएगा और इस पर विचार कीजिएगा। लहरों से डरकर नौका पार नहीं होती, कोशिश करने वालों की हार नहीं होती। नन्ही चींटी जब दाना लेकर चलती है, चढ़ती दीवारों पर सौ बार फिसलती है। मन का विश्वास रगों में साहस भरता है, चढ़कर गिरना गिरकर चढ़ना नहीं अखरता है। आखिर उसकी मेहनत बेकार नहीं होती, कोशिश करने वालों की हार नहीं होती। डुबकियां सिंधु में गोताखोर लगाता है, डुबकियां सिंधु में गोताखोर लगाता है, जा जाकर खाली हाथ लौट कर आता है। मिलते नहीं सहजी मोती गहरे पानी में, मिलते नहीं सहजी मोती गहरे पानी में, बढ़ता दोगुना उत्साह इसी हैरानी में, मुट्ठी उसकी खाली हर बार नहीं होती, कोशिश करने वालों की हार नहीं होती। एक अंतिम पंक्ति है दोस्तों, असफलता एक चुनौती है, इसे स्वीकार करो। असफलता एक चुनौती है, इसे स्वीकार करो। क्या कमी रह गई देखो और सुधार करो। जब तक न सफल हो नींद चैन को त्यागो तुम, जब तक न सफल हो नींद चैन को त्यागो तुम, संघर्षों का मैदान छोड़कर मत भागो तुम। कुछ किए बिना ही जय जयकार नहीं होती, कोशिश करने वालों की हार नहीं होती, कोशिश करने वालों की हार नहीं होती।
एक हमारा दोस्तों टेलीग्राम चैनल भी है sure Study नाम से, आप लोग टेलीग्राम में जाइएगा और sure Study सर्च कीजिएगा, यही लोगो है, इसको आप लोग ज्वाइन कर लीजिएगा क्योंकि इसमें अच्छी अच्छी बुक की पीडीएफ दी जाती है और इंपॉर्टेंट नोट्स दी जाती है। इसके अलावा पर डे हिंदी और इंग्लिश में current affairs दिया जाता है। इसके अलावा दोस्तों एग्जाम ऑफ व्यू से जो भी सजेशन बनती है इसमें शेयर किया जाता है, यानी कुल मिला के कहा जाती है काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसको आप लोग ज्वाइन कर लीजिएगा। अगर दोस्तों जीवन में मुसीबत आए तो कभी घबराना मत, क्योंकि गिरकर उठने वाले ही तो इतिहास बदलते हैं दोस्तों। इस पॉइंट को आप हमेशा याद रखिएगा और एक बात हमेशा याद रखिएगा, मेहनत कभी भी व्यर्थ नहीं होता है। मेहनत का फल जो भी होता है बहुत ही अच्छा होता है और आप लोग मेहनत कर सकते हैं, क्यों नहीं कर सकते, बिल्कुल कर सकते हैं। सिर्फ आप लोग एक बार मन और जीत के साथ अपनी जिंदगी अपनी लाइफ के लिए एक बार भी जाइए, देखिए एग्जाम कैसे नहीं निकलता है। एग्जाम हंड्रेड परसेंट निकलेगा दोस्तों, हम गारंटी के साथ कहते हैं। सिर्फ आप लोग एक बार मन और जीत के साथ भीड़ जाइए और हमसे जितना होगा हम आप लोगों के साथ हमेशा रहेंगे, कुछ ना कुछ लेके पर डे हम आते रहेंगे। और इस बुक का ये कंटेंट्स है, इसको देख लीजिए। और ये जो static gk है दोस्तों, इसे हम लोग शुरू से लेके अंत तक page by page, line by line, question by question complete कर चुके हैं। और आज जो हम लोग कंप्लीट करने वाले हैं इतिहास को शुरू से लेकर अंत तक page by page, line by line, question by question सभी को हम लोग दोस्तों कंप्लीट करेंगे। इसके बाद हम लोग भूगोल को कंप्लीट करेंगे, तब राज्य व्यवस्था को कंप्लीट करेंगे, तब अर्थव्यवस्था को कंप्लीट करेंगे, तब हम लोग साइंस का टॉपिक को दोस्तों कंप्लीट करेंगे। यानी एक एक करके पूरी बुक को दोस्तों हम लोग शुरू से लेकर अंत तक page by page, line by line, question by question सभी को हम लोग कंप्लीट करेंगे। चलिए दोस्तों बिना देर के हम स्टार्ट करते हैं।
दोस्तों आज हम लोग इतिहास पढ़ने वाले हैं। इतिहास में आज का हमारा पहला टॉपिक होने वाला है प्रागैतिहासिक काल एवं सिंधु सभ्यता। इससे रिलेटेड जितने भी सारे क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट हैं वे सारे क्वेश्चंस को कवर करेंगे। हड़प्पा सभ्यता की मोहरों पर निम्नलिखित में से कौन सा पशु अक्सर देखा जाता था? बैल। मोहनजोदड़ो में पाया गया विशाल स्नानागार द ग्रेट बथ एक विशाल डैश था, आयताकार टैंक था। पुरातात्विक स्थल शोरकोटदा किस राज्य में स्थित है? गुजरात में। सिंधु घाटी सभ्यता के निम्न में से किस स्थल को सबसे पहले खोजा गया था? हड़प्पा को। 1944 में भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण के महानिदेशक के रूप में किसने पदभार संभाला और हड़प्पा की खुदाई का जिम्मा लिया? एम व्हीलर। भीमबेटका के शैलाश्रय निम्नलिखित में से किसके लिए प्रसिद्ध है? तो ये प्रसिद्ध है दोस्तों आदि मानव द्वारा बनाए गए शैल चित्रों और शैलाश्रयों के लिए प्रसिद्ध है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन सा हड़प्पा स्थल हरियाणा में है? राखीगढ़, ये हरियाणा में है।
धौलावीरा डैश राज्य में स्थित है। धौलावीरा दोस्तों ये गुजरात में स्थित है। निम्नलिखित में से कौन सा मानव गतिविधियों एवं सभ्यता के प्राग ऐतिहासिक काल का सही कालानुक्रम है? पूरा पाषाण काल, मध्य पाषाण काल, नव पाषाण काल। अगला क्वेश्चन है, सिंधु घाटी सभ्यता के लोग डैश की पूजा करते थे। पशुपति की। सिंधु सभ्यता के लोग डैश बनाने के लिए तांबे और टीन को मिश्रित करते थे कांस्य बनाने के लिए। सिंधु घाटी सभ्यता है। सिंधु घाटी सभ्यता कांस्य युगीन सभ्यता है। डैश का विकास पाँच हजार बीसीई से मालवा के दक्षिण की ओर एवं उत्तर की ओर गंगा घाटी के तलहटी क्षेत्र में हुआ। सिंधु घाटी सभ्यता का विकास। अगला क्वेश्चन है, वर्ष 1920 से 21 के आसपास किस नदी के किनारे खुदाई के दौरान हड़प्पा शहर मिला? रावी नदी के किनारे। अगला क्वेश्चन है, मोहनजोदड़ो कहाँ स्थित है? मोहनजोदड़ो सिंध में स्थित है। निम्नलिखित में से कौन सा सिंधु घाटी सभ्यता का हिस्सा नहीं है? मोहनजोदड़ो है, हड़प्पा है, लोथल है, उरुक नहीं है। निम्नलिखित में से कौन सा हड़प्पा स्थल शिल्प कलाओं के उत्पादन से संबंधित नहीं है? बालाकोट है, मारडा नहीं है, चहुंद्रो है, नागेश्वर है। धौलावीरा एक पुरातात्विक स्थान किस समय अवधि से जुड़ी हुई है? इसका राइट आंसर हो जाएगा सिंधु घाटी सभ्यता। हड़प्पा सभ्यता का कौन सा शहर विशिष्ट रूप से मणके बनाना, सीप काटना, धातु की वस्तुएं बनाना, मोहर बनाना और तराजू का निर्माण करना आदि कार्यों सहित शिल्प उत्पादन के लिए समर्पित था? चन्हुदड़ो। सिंधु सभ्यता के इनमें से किन स्थलों में जलाशयों के साक्ष्य मिले हैं? धौलावीरा में। भीमबेटका की गुफाओं की खोज कब हुई? भीमबेटका की गुफाओं की खोज उन्नीस सौ सत्तावन से अंठावन के बीच हुई। इनमें से कौन सा हड़प्पा स्थल गुजरात में पाया गया है? धौलावीरा। सिंधु घाटी सभ्यता के किस शहर का शाब्दिक अर्थ मृतकों का टीला है? मोहनजोदड़ो। माइक्रोलिथ का डैश का इस्तेमाल शुरुआती इंसानों द्वारा किया जाता था। छोटे पत्थर के औजारों। हड़प्पा सभ्यता 2500 बीसी के आसपास विकास किया गया था। आज उन्हें हम क्या कहते हैं? आज हम लोग उन्हें पश्चिमी भारत और पाकिस्तान कहते हैं।
सिंधु घाटी सभ्यता डैश वर्ष पुरानी है और दक्षिण में गंगा घाटी के निचले क्षेत्रों व उत्तर में मालवा तक फैली हुई थी। पाँच हजार ईसा पूर्व। निम्नलिखित में से कौन सा सिंधु घाटी सभ्यता का महत्वपूर्ण स्थल नहीं है? कालीबंगा है, हड़प्पा है, मोहनजोदड़ो है, आजमगढ़ नहीं है। अगला क्वेश्चन है, हड़प्पा के लोग निम्नलिखित भगवान में से किसकी पूजा नहीं करते थे? शिव की पूजा करते थे, विष्णु की पूजा नहीं करते थे, कबूतर की भी पूजा करते थे और स्वास्तिक। प्रसिद्ध सिंधु घाटी स्थल मोहनजोदड़ो की पहली बार खुदाई किस प्रख्यात भारतीय पुरातत्वविद द्वारा की गई थी? दयाराम साहनी द्वारा। पत्थर की बनी नृत्य करते हुए पुरुष की मूर्ति नटराज किस स्थान पर पाई गई थी? हड़प्पा में। मोहनजोदड़ो नाम का अर्थ डैश में मुर्दों का टीला है। सिंधी में। भारत का इतिहास सिंधु घाटी सभ्यता के जन्म से शुरू होता है, जो लगभग डैश अस्तित्व में आई थी। पच्चीस सौ ईसा पूर्व के अस्तित्व में। सिंधु घाटी सभ्यता की सबसे महत्वपूर्ण विशेषता क्या थी? ईंट के बने भवन। मोहनजोदड़ो शब्द का अर्थ क्या है? मोहनजोदड़ो शब्द का अर्थ मृतकों का टीला है। अगला क्वेश्चन है, भारतीय पुरातत्व का जनक, the father of Indian archaeology किसे कहते हैं या किसे कहा जाता है? तो अलेक्जेंडर कनिंघम को कहा जाता है। निम्नलिखित में से कौन भारत में पुरातात्विक महत्व का एक पुरापाषाण स्थल है? हुनसागी। निम्नलिखित में से प्राचीन भारत की कौन सी लिपि दाहिने से बाईं ओर लिखी जाती थी? खरोष्टी। भारतवर्ष के लिए इंडिया शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया? हेरोडोटस ने। अगला क्वेश्चन है, किसने ब्राह्मी एवं खरोष्टी लिपियों को उद्वाचित किया? जेम्स प्रिंसेप। होमो इरेक्टस का एक कपाल निम्न में से किस स्थल से प्राप्त हुआ था? नर्मदा घाटी में हथनोरा। अगला क्वेश्चन है, भारत के प्राचीनतम चूल्हे हर्थ का पुरातात्विक अवशेष मिला है बील सुरगाम से। हड़प्पा सभ्यता के निम्नलिखित स्थलों में से कौन पाकिस्तान में स्थित नहीं है? कोटदीची स्थित है, चन्हुदड़ो स्थित है, शोरतुघई ये स्थित नहीं है, बालाकोट भी स्थित है। निम्नलिखित में से किस स्थल से मध्यपाषाण काल में पशुपालन के प्रमाण मिले हैं? बागौर से। भीमबेटका को किसने खोजा था?
डॉक्टर विष्णु श्रीधर बांकर ने। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस स्थल से युगल शवाधान या द्विशव संस्कार डबल बॉर्लियर का प्रमाण मिला है? लोथल से। निम्नलिखित हड़प्पाई स्थलों में से कौन मनका निर्माण का एक विशिष्ट केंद्र था? लोथल। चन्हुदड़ो के उत्खनन का निर्देशन किया था। इसका राइट आंसर हो जाएगा जे एच मैके ने। निम्नलिखित में से किसने खरोष्ठी लिपि को पढ़ा था? तो खरोष्ठी लिपि को पढ़ा था जेम्स प्रिंसेप प्रिंसेप ने। निम्नलिखित में से कौन सा हड़प्पा स्थल अफगानिस्तान में स्थित है? शोर तुघई। निम्नलिखित में से किस हड़प्पा युगल के स्थल पर जुताई वाले क्षेत्र के प्रमाण मिले हैं? कालीबंगम। अगला क्वेश्चन है, डैश को सिंधु घाटी सभ्यता की सबसे पुरानी खोज की गई माना जाता है। भीड़ राणा को। निम्नलिखित में से कौन सा परिपक्व चरण का एक हड़प्पा स्थल है जो राजस्थान में स्थित है? राजस्थान में स्थित है कालीबंगम। पाकिस्तान के किस प्रांत में स्थित मोहनजोदड़ो की प्राचीन सभ्यता का स्थल है? सिंध। पुरातात्विक स्थल इनाम गांव कहाँ स्थित है? महाराष्ट्र में। हड़प्पा वासियों को वर्तमान राजस्थान में कौन सी धातु प्राप्त हुई थी? इसका राइट आंसर हो जाएगा कॉपर। सिंधु घाटी सभ्यता का बंदरगाह शहर निम्न में से कौन सा था? लोथल। किस काल या युग में पत्थर के औजार सबसे पहले पाए गए थे? सबसे पहले पाए गए थे पूरा पाषाण काल में। अगला क्वेश्चन है, रॉबर्ट ब्रूस फुट थे एक भूगर्भ वैज्ञानिक। इतिहास के आरंभिक काल को निम्नलिखित में से क्या कहा जाता है? पूरा पाषाण काल। विंध्य क्षेत्र के किस पाषाण स्थल से अधिकतम संख्या में मानव खोपड़ी के साक्ष्य मिले हैं? घाघरिया। निम्नलिखित में किन स्थानों से मध्यपाषाण काल में पशुपालन के प्रमाण मिलते हैं? बागौर। भारत में पशुपालन एवं कृषि के प्राचीनतम साक्ष्य प्राप्त हुए हैं मेहरगढ़ से। निम्नलिखित में से कौन सा एक हड़प्पा स्थल नहीं है? चन्हुदड़ो है, कोट दीची है, सोहगौरा नहीं है, देसलपुर है। शोरतुगई यानी सिंधु घाटी सभ्यता किस देश में है? सिंधु घाटी सभ्यता अफगानिस्तान में है।
सिंधु घाटी यानी हड़प्पा के लिए मेसोपोटामिया रिकॉर्ड में निम्नलिखित में से किस शब्द का प्रयोग किया गया था? मो लोहा का, में लोहा का। अगला क्वेश्चन है, मोहनजोदड़ो का सबसे बड़ा भवन कौन सा है? अन्नागार। हड़प्पा स्थल कोटदीजी उस सभ्यता के निम्नलिखित में से किस प्रमुख स्थल के समीप हैं? इसका राइट आंसर हो जाएगा मोहनजोदड़ो के समीप। सिंधु घाटी सभ्यता में कालीबंगा निम्नलिखित में से किसके लिए प्रसिद्ध है? मिट्टी के पात्र के लिए। हड़प्पा काल का इनमें से कौन सा नगर तीन भागों में विभाजित था? धौलावीरा। निम्नलिखित में से सिंधु सभ्यता से संबंधित कौन से केंद्र उत्तर प्रदेश में स्थित हैं? कूट देख लेंगे। आ, इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों आलमगीरपुर और हुलास। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन सी सभ्यता अपने नगर नियोजन के लिए प्रसिद्ध है? नगर नियोजन के लिए प्रसिद्ध है सिंधु घाटी सभ्यता। सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिए तथा नीचे दिए गए कोड से सही उत्तर का चयन कीजिए। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, देख लेते हैं सूची वन और सूची दो देखते हैं। हड़प्पा, हड़प्पा हो जाएगा दोस्तों शवाधान। अगला है लोथल, लोथल हो जाएगा दोस्तों आपके गोदी। कालीबंगा, कालीबंगा हो जाएगा दोस्तों जो जोता हुआ खेत, जोता हुआ खेत। मोहनजोदड़ो हो जाएगा दोस्तों नर्तकी की मूर्ति। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिए और सूचियों के नीचे दिए गए कोड से सही उत्तर का चयन कीजिए। सूची वन, सूची दो। हड़प्पा, हड़प्पा हो जाएगा दोस्तों आपके बीबी लाल 1950 से बावन। अगला है हस्तिनापुर, हस्तिनापुर हो जाएगा दोस्तों आपके एम जी मजूमदार 1936 से सैंतीस। तक्षशिला, तक्षशिला हो जाएगा आपके दयाराम साहनी 1921 से 22 तथा 1924 से 25। अगला है कौशाम्बी, कौशाम्बी आपके जॉन मार्शल 1913 से 14। अगला क्वेश्चन देखेंगे, इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, सूची एक को सूची दो के साथ सुमेलित करें और सही उत्तर को चुने। सूची वन, सूची दो। लोथल, लोथल हो जाएगा दोस्तों आपके गुजरात। रोपड़, रोपड़ हो जाएगा आपके हरियाणा में। बनावाले, बनावली ये हो जाएगा हरियाणा और कालीबंगा राजस्थान।
अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसका निवास स्थान होने के कारण भारत का नाम आर्यवर्त पड़ा? आर्य का निवास होने के कारण। किस प्राचीन ग्रंथ में भारत का नाम भारतवर्ष का उल्लेख किया? इसका राइट आंसर हो जाएगा स्कंद पुराण। अगला क्वेश्चन देखेंगे, हाथी गुफा अभिलेख में भारत का नाम भारतवर्ष मिला है, यह अभिलेख किस राजा से संबंधित था? यह अभिलेख खारवेल से संबंधित था। प्रथम यूनानी इतिहासकार कौन थे? ये हेरोडोटस थे। निम्न में से किस काल में भारत में शुतुरमुर्ग पाए जाते थे? पूरा पाषाण काल में। कार्बन डेटिंग निम्न की आयु निर्धारण हेतु प्रयुक्त होती है जीवाश्म। बुर्जहोम नवपाषाण स्थल डैश में स्थित है, जम्मू और कश्मीर में। मोहनजोदड़ो किस नदी के तट पर स्थित है? मोहनजोदड़ो रावी नदी सॉरी सिंधु नदी के तट पर स्थित है। सिंधु घाटी सभ्यता के निम्नलिखित में से कौन से स्थल सिंधु नदी के तट पर नहीं है? इसका राइट आंसर हो जाएगा चन्हुदड़ो है, मोहनजोदड़ो है, रोपड़ नहीं है। इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों रोपड़, ये स्थल सिंधु नदी के तट पर नहीं है। फिर कोटदीची भी है। निम्न में से किस पुरातात्विक स्थल पर गर्तावास पीट ड्वेलिंग्स के प्रमाण हैं? इसका राइट आंसर हो जाएगा बुर्जहोम। हड़प्पा सभ्यता के किस नगर को सिंध का बाग भी कहा जाता था? मोहनजोदड़ो को। कालीबंगा का अर्थ है काले रंग की चूड़ियाँ। हड़प्पा या सिंधु घाटी सभ्यता में पवित्र पशु कौन थे? कोबड़ वाला बैल तथा श्रृंगयुक्त पशु। भारत में मानव का सर्वप्रथम साक्ष्य कहाँ मिला है? नर्मदा घाटी पर। हड़प्पा के निवासी किस खेल में रुचि रखते थे? शतरंज में। पुरातात्विक विधा का अभिप्राय है, इसका अभिप्राय है दोस्तों शिलालेखों का अध्ययन। पुरापाषाण काल में आदि मानव के मनोरंजन का साधन था शिकार। अगला क्वेश्चन है, मध्यपाषाणिक प्रसंग में पशुपालन के प्रमाण जहां मिले हैं वहां स्थान है आदमगढ़। हड्डी से निर्मित आभूषण भारत में मध्यपाषाण काल के संदर्भ में प्राप्त हुए हैं महदमा से।
नवदा टोली किस राज्य में अवस्थित है? नवदा टोली मध्य प्रदेश में अवस्थित है। निम्नलिखित में से किस काल से मानव कंकाल के साथ कुत्ते का कंकाल भी समाधान से प्राप्त हुआ है? बुर्जहोम। निम्नलिखित में से किसको चालकोलिथिक युग भी कहा जाता है? चालकोलिथिक युग दोस्तों ताम्रपाषाण युग को कहा जाता है। निम्नलिखित में से कौन हड़प्पा और मोहनजोदड़ो के उत्खनन से संबंधित नहीं थे? आर डी बनर्जी थे, के एन दीक्षित थे, एम एस वत्स थे, वी ए स्मिथ ये नहीं थे। अगला क्वेश्चन है, सिंधु घाटी सभ्यता के विकास सॉरी विकसित अवस्था में निम्नलिखित में से किस स्थल से घरों में कुओं के अवशेष मिले हैं? मोहनजोदड़ो। सिंधु घाटी सभ्यता निम्नलिखित में से किस सभ्यता के समकालीन नहीं थे? ये ग्रीक के सभ्यता की समकालीन नहीं थी। इसके अलावा मिस्र की सभ्यता, मेसोपोटामिया की सभ्यता और चीन की सभ्यता के समकालीन थे। हड़प्पा सभ्यता विस्तृत थी पंजाब, राजस्थान, गुजरात, उत्तर प्रदेश, हरियाणा, सिंधु और बलूचिस्तान। सिंधु घाटी सभ्यता गैर आर्य थी क्योंकि वह नगरीय सभ्यता थी। सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिए तथा सूचियों के नीचे दिए गए कोड से सही उत्तर का चयन कीजिए। इसका दोस्तों मिलान देख लेते हैं। सूची वन, सूची दो, हड़प्पा, हड़प्पिया स्थल और स्थिति। दोस्तों इसका मिलान देखते हैं। मांडा, मांडा हो जाएगा दोस्तों जम्मू कश्मीर। दयामाबाद, दयामाबाद हो जाएगा दोस्तों आपके महाराष्ट्र। कालीबंगा, कालीबंगा आपके हो जाएंगे राजस्थान और राखीगढ़ी, राखीगढ़ी आपके हरियाणा। अगला क्वेश्चन देखेंगे, किस स्थल से अस्थायी जीवन के प्राचीनतम प्राण प्रमाण मिले हैं? मेहरगढ़ से। अगला क्वेश्चन है, मृण पट्टिका पर उत्कीर्ण संज्ञ युक्त देवता की कृति प्राप्त हुई है कालीबंगा से। देवी माता की पूजा किससे संबंधित थी? सिंधु घाटी सभ्यता से। हड़प्पाकालीन स्थलों से अभी तक किस धातु की प्राप्ति नहीं हुई है? तांबा की हुई है, स्वर्ण की हुई है, चांदी की हुई है, लोहा की नहीं हुई है। निम्नलिखित में से किस पशु का अंकन हड़प्पा संस्कृति की मोहरों पर नहीं मिला है? बैल का मिला है, हाथी का मिला है, घोड़ा का नहीं मिला है, भैंस का मिला है।
अतरंजी खेड़ा पुरातात्विक स्थल डैश में स्थित है, उत्तर प्रदेश में। निम्नलिखित में से किस प्राचीन पुरातत्व स्थल से रोमन काल के अवशेष प्राप्त हुए हैं? अरिक मेडो। अगला क्वेश्चन है, किस स्थान पर हड़प्पन समय के रथ की एक प्रतिमा प्राप्त हुई थी? दैमाबाद। डीसी सरकार ने किस वर्ष भारतीय पुरालेख और भारतीय पुरालेखीय शब्दावली प्रकाशित की थी? उन्नीस सौ पैंसठ से छियासठ में। हड़प्पा शहर में खोजे गए पशुपति शिव मोहर में निम्नलिखित जानवरों में से किसे नहीं दिखाया गया है? बाघ को दिखाया गया है, शेर को नहीं दिखाया गया है, हाथी को दिखाया गया है, गेंडा को भी दिखाया गया है। रॉबर्ट ब्रूसफुट जिन्हें भारत में पूर्व पाषाणिक उपकरण की खोज की मूलतः थे। इसका राइट आंसर हो जाएगा एक भूगर्भ वैज्ञानिक। पुरापाषाण युग में मनुष्य द्वारा की गई सबसे बड़ी खोज थे आग जलाना। संधावों यानी संधाव गुफा पुरा स्थल किस काल का है? मध्यपाषाण काल का। अगला क्वेश्चन है, उच्च पुरापाषाण कालीन हड्डी की बनी मातृ देवी की प्रतिमा कहाँ से प्राप्त हुई है? ये प्राप्त हुई है बेलन घाटी यानी उत्तर प्रदेश से। पशुपालन का प्राचीनतम साक्ष्य कहाँ से प्राप्त हुआ है? बागौर से। निम्नलिखित में से किस शिलाश्रय से मानव शवाधान के प्रमाण मिले हैं? लेहिया शिलाश्रय एक। अगला क्वेश्चन है, पाषाण युगीन लोगों ने सबसे पहले किसे पालतू बनाया? कुत्तों को। प्रागैतिहासिक अन्य उत्पादक स्थल मेहरगढ़ कहाँ अवस्थित है? बोलन नदी के किनारे। अगला क्वेश्चन है, मानव द्वारा सर्वप्रथम प्रयुक्त अनाज था। मानव द्वारा सर्वप्रथम प्रयुक्त अनाज था जौ। गंगा के मैदान में मानव बस्ती का प्राचीनतम अवशेष कहाँ मिलता है? कालपी में। हड़प्पा के काल का तांबे का रथ किस स्थान से प्राप्त हुआ है? ये रथ हुआ है प्राप्त राखी गढ़ी सॉरी दैमाबाद से प्राप्त हुआ है दोस्तों। हड़प्पा के काल का तांबे का रथ किस स्थान से प्राप्त हुआ है? दैमाबाद से।
अब हम लोगों का अगला टॉपिक होने वाला है दोस्तों, प्राचीन धार्मिक आंदोलन। इसका पहला क्वेश्चन है, सबसे पुराना वेद डैश है। ऋग्वेद। धनुर्वेद यजुर्वेद का उपवेद है। इसका संबंध निम्न में से किससे है? युद्ध कौशल से। वेदों का इनमें से कौन सा अंग जटिल शब्दों के अर्थ एवं व्याख्या के लिए प्रसिद्ध है? निरुक्त। वेदों को इंडो आर्यन सभ्यता का सर्वप्रथम साहित्यिक अभिलेख माना जाता है। इसमें शामिल चार वेदों के नाम ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद और डैश हैं अथर्ववेद। डैश सबसे पुराना उपनिषद है। छांदोग्य उपनिषद। निम्नलिखित में से किस उपनिषद में वसुधैव कुटुंबकम शब्द का उल्लेख किया गया है? महाउपनिषद में। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किस वेद में संगीत से संबंधित ज्ञान संग्रहित हैं? सामवेद। भारत का राष्ट्रीय आदर्श वाक्य सत्यमेव जयते अर्थात सत्य ही हमेशा विजय होती है, किस प्राचीन भारतीय शास्त्र से उद्धत एक मंत्र है? मुंडको उपनिषद। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा वेद जादुई अनुष्ठानों और वशीकरण के बारे में बताता है? अथर्ववेद। ऋग्वेद में डैश मंत्र हैं, दस सौ अट्ठाईस मंत्र हैं। न्याय दर्शन को प्रचारित किया था, इसका राइट आंसर हो जाएगा गौतम ने। ऋग्वेद में अघन्य यानी बध योग नहीं शब्द का प्रयोग किसके लिए किया गया था? गाय के लिए। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित में से किस ग्रंथ को सतसहस्त्री संहिता के नाम से भी जाना जाता है? महाभारत। ऋग्वेद के दसवें मंडल के निम्नलिखित में से कौन सा स्रोत विवाह समारोहों पर प्रकाश डालता है? पुरुष सूक्त। शतपथ ब्राह्मण से संबंधित राजा विधेय माधव से संबंधित ऋषि थे। ऋषि गौतम रहुगण। डैश उपनिषदों में से डैश उपनिषद मुख्य माने जाते हैं। 108 में तेरह। यजुर्वेद में यजुर का अर्थ क्या है? यजुर का अर्थ बलिदान है।
कठोपनिषद में नचिकेता नामक एक किशोर और देवता के बीच हुई बातचीत दर्ज है। निम्नलिखित में से कौन सा देवता नचिकेता से बात कर रहा है? भगवान यम। भारत की वैदिक काल अवधि कब तक चली? 1500 से 600 बीसी। ऋग्वेद में ऐसे डैश मंत्र हैं जिनमें अप्रमाणिक वलखिलिया भजन शामिल हैं। दस सौ अट्ठाईस। पुराणों के अनुसार भगवान विष्णु ने पृथ्वी को बचाने के लिए डैश का रूप धारण किया था जो पानी में डूब गई थी। एक हाथी का। ऋग्वैदिक पनि किस वर्ग के नागरिक थे? इसका राइट आंसर हो जाएगा व्यापारी वर्ग के। ऋग्वैदिक काल के प्रारंभ में निम्न में से किसे महत्वपूर्ण मूल्यवान संपत्ति समझा जाता था? गाय को। सुमेलित कीजिए। आश्रम आयु ब्रह्मचर्य जन्म से 25 वर्ष, गृहस्थ 25 से 50 वर्ष, वानप्रस्थ 50 से 75 वर्ष और संन्यास 75 से 100 वर्ष। इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन है, किन तीन वेदों को संयुक्त रूप से वेद त्रि कहा गया है? ऋग्वेद, सामवेद और यजुर्वेद को। वैदिक सभ्यता में आर्यों की भाषा क्या थी? संस्कृत। कौन सा अभिलेख ईरान से भारत में आए आर्यों का उल्लेख करता है? बोग्ज कोई अभिलेख। बाल गंगाधर तिलक ने आर्यों का मूल स्थान किसे माना है? आर्कटिक प्रदेश को। ऋग्वेद में उत्तर भारत की कितनी नदियों का उल्लेख है? पच्चीस नदियों का। अगला क्वेश्चन है, गायत्री मंत्र का उल्लेख ऋग्वेद के किस मंडल में है? तीसरा मंडल में। अगला क्वेश्चन है, सूची एक को सूची दो से मिलान करो और सही उत्तर चुनो। सूची वन, सूची दो। नदी का नया नाम, नदी का पुराना नाम। झेलम नदी का नया नाम है दोस्तों बित अस्ता। रावी नदी का नया नाम है परुष्णी। चिनाब नदी का नया नाम है दोस्तों अश्किनी और ब्यास नदी का नया नाम है विपाशा। अगला क्वेश्चन है, ऋग्वेद का कौन सा मंडल पूर्णतः सोम को समर्पित है? सोम को समर्पित है दोस्तों नौवां मंडल। प्रसिद्ध दस राजाओं का युद्ध दस राज युद्ध किस नदी के तट पर लड़ा गया? पुरुषनी नदी के तट पर। मीमांसा या पूर्ण मीमांसा दर्शन के प्रतिपादक हैं जैमिनी।
चरक संहिता नामक पुस्तक किस विषय से संबंधित है? चिकित्सा से। ऋग्वेद में कुल रचना ऋचाओं की संख्या है दस हजार छः सौ। निम्न में से किस वेद में बीमारियों का उपचार दिया गया है? अथर्ववेद में। गायत्री मंत्र की रचना किसने की थी? विश्वामित्र ने। ऋग्वेद में निम्नांकित किन नदियों का उल्लेख अफगानिस्तान के साथ आर्यों के संबंध का सूचक है? कुंभा, क्रमो। पुरुष सूक्ति किस वेद का एक मंत्र संग्रह यानी सूक्त है? ऋग्वेद का। आर्य शब्द इंगित करता है श्रेष्ठ वंश। व्याकरण की सर्वप्रथम रचित पुस्तक है अष्टाध्यायी। अगला क्वेश्चन है, वैदिक भजनों या मंत्रों के संग्रह को डैश के नाम से जाना जाता है? संहिता के नाम से। ऋग्वेद में किस देवता का सर्वाधिक ढाई सौ बार उल्लेख है? इंद्र देवता का। ऋग्वेद पुस्तकों या मंडलों में विभाजित है दस। निम्नलिखित में से भारतीय दर्शन का कौन सा जोड़ा गलत है? मीमांसा बादरायण ये गलत है। इसके अलावा सांख्य दर्शन कपिल मुनि सही है, न्याय दर्शन गौतम ये भी सही है, योग दर्शन पतंजलि ये भी सही है। वैदिक काल के एक चरण में राजा को गोपति कहा जाता था, जिसका अर्थ डैश है मवेशियों का स्वामी। निम्न भारतीय दर्शनों में से कनाद या उलुक द्वारा रचित कौन सा है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी वैशेषिक। लिंग पूजा का प्रथम स्पष्ट उल्लेख किस पुराण में मिलता है? मत्स्य पुराण में। वह प्राचीन स्थान कौन सा है जहाँ साठ हजार ऋषि मुनियों की सभा में संपूर्ण महाभारत कथा का वाचन किया गया था? नैमिषारण्य। अगला क्वेश्चन है, पुराणों की संख्या है? पुराणों की कुल संख्या अठारह है। महावीर डैश तीर्थकरों में अंतिम तीर्थकर माने जाते हैं, चौबीस तीर्थकर माने जाते हैं। छठवीं शताब्दी ईसा पूर्व के प्रारंभ में भगवान महावीर का जन्म निम्नलिखित में से किस स्थान पर हुआ? वैशाली। अगला क्वेश्चन है, भगवान महावीर का मूल नाम क्या है? वर्धमान। जैन मठ संस्थानों को क्या कहा जाता है? वसदी। उस पवित्र शहर का नाम बताइए जिसे प्रथम एवं चतुर्थ जैन तीर्थकरों का जन्म स्थान माना जाता है। अयोध्या।
जैन धर्म और बौद्ध धर्म के उदय में भारत में ईसा पूर्व डैश शताब्दी में धार्मिक अशांति देखी गई थी। इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों छठे। शब्द श्वेतांबर डैश से जुड़ा हुआ है, जैन धर्म से जुड़ा हुआ है। पार्श्वनाथ जो एक क्षत्रिय और बनारस के राजा अश्वसेन का पुत्र था, वह डैश जैन तीर्थकर बना। तेईसवां, श्वेतांबर परंपरा के अनुसार जैन तीर्थकरों में महिला कौन थी? मल्लीनाथ। महावीर स्वामी का प्रतीक चिन्ह क्या था? शेर। महावीर स्वामी को कैवल्य किस नदी के किनारे पर प्राप्त हुआ था? रिजुपालिका नदी के किनारे। अगला क्वेश्चन है, महावीर स्वामी की मृत्यु चार सौ अड़सठ ईसा पूर्व में किस स्थान पर हुई थी? पावापुरी के स्थान पर। महावीर स्वामी ने अपने उपदेश किस भाषा में दिए थे? प्राकृत भाषा में। संलेखना, संथरा या निषिद्ध विधि द्वारा देह त्याग या आत्मोत्सर्ग करना किस धर्म से संबंधित है? जैन धर्म से। प्रथम जैन संगीति का आयोजन पाटलिपुत्र में तीन सौ बाईस ईसा पूर्व में किसकी अध्यक्षता में हुआ? स्थूल भद्र के अध्यक्षता में। अगला क्वेश्चन है, द्वितीय जैन संगीति देवर्षि क्षमा श्रवण की अध्यक्षता में कब हुई? पाँच सौ बारह से तेरह सौ ईस्वी। अगला क्वेश्चन है, बुद्ध ने सर्वाधिक उपदेश कहाँ दिए? श्रावस्ती में। चेठियागिरी विहार सांची में मनाया जाने वाला एक डैश त्यौहार है, बौद्ध त्यौहार है। किस शासक ने बौद्धों के लिए विख्यात विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना की थी? धर्मपाल। गौतम बुद्ध ने अपना प्रथम उपदेश कहाँ दिया था? सारनाथ में। बुद्ध ने अपने जीवन की अंतिम वर्षा ऋतु कहाँ बिताई थी? वैशाली में। गौतम बुद्ध का जन्म कहाँ हुआ था? लुम्बिनी में। विनय और सूत पीटक इसमें से किसकी शिक्षाओं के संकलन हैं? गौतम बुद्ध के। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा बौद्ध स्थल उत्तर प्रदेश में स्थित है? सारनाथ। गौतम बुद्ध की मां का नाम क्या था? माया।
निम्नलिखित में से कौन सा स्थल बौद्धों के तीर्थ स्थलों में से नहीं है? ग्वालियर नहीं है, इसके अलावा बोध गया है, सारनाथ है, कुशीनगर है, ग्वालियर सिर्फ नहीं है। हीनयान और महायान किस धर्म के पंथ हैं? बौद्ध धर्म के। निम्नलिखित में से कौन सा एक प्राचीन बौद्ध ग्रंथ है? अभिधर्म कोश। जातक कथाएं डैश से संबंधित है? बौद्ध धर्म से। वेदों के टीकाओं को क्या कहते हैं? वेदों की टीकाओं को ब्राह्मण ग्रंथ कहते हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, किस बौद्ध मूल ग्रंथ में मौर्य सम्राट अशोक का विवरण समाहित है? महावंशा में। बौद्ध ग्रंथ मज्झिम निकाय किस भाषा में है? पाली में। सारनाथ वह पवित्र स्थान है जहां भगवान बुद्ध ने अपना पहला उपदेश दिया था। वह निम्नलिखित किस शहर के बहुत नज़दीक स्थित है? वाराणसी के। गौतम बुद्ध द्वारा अपने धर्म में दीक्षित किए जाने वाला अंतिम व्यक्ति निम्नलिखित में से कौन था? सुभद्र। त्रिपिटक किसकी धार्मिक पुस्तक है? त्रिपिटक बौद्ध की धार्मिक पुस्तक है। अनात्मवाद सिद्धांत है बौद्ध दर्शन का। बौद्ध तीर्थ स्थान दांत का मंदिर यहाँ स्थित है श्रीलंका में। अगला क्वेश्चन है, अशोक के शासनकाल की प्रमुख घटनाओं में से एक ढाई सौ ईसा पूर्व में राजधानी पाटलिपुत्र में डैश बौद्ध संघ परिषद का आयोजन था। तीसरे, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द बौद्ध स्तूपों की स्तूपों की स्थापत्य कला से जुड़ा हुआ है? हर्मिका। अगला क्वेश्चन है, गौतम बुद्ध ने अपने उपदेशों में जनसाधारण की भाषा डैश का प्रयोग किया। पाली का। निम्नलिखित में से कौन सा स्तूप स्थल उत्तर प्रदेश राज्य में स्थित नहीं है? चौखंडी है, धमेक है, भरहुत नहीं है, रामभर है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, गौतम बुद्ध को ज्ञान कहाँ प्राप्त हुआ था? बोध गया में। ओम ओम कहाँ से लिया गया है? ओम बृहद आरण्य उपनिषद से लिया गया है दोस्तों। अगला क्वेश्चन देखेंगे, बौद्ध ग्रंथों का अध्ययन करने के लिए विजयवाड़ा में कौन सा चीनी विद्वान रहा? चीनी विद्वान जुआन झांग रहा। स्तूप क्यों बनाए गए थे? स्तूप पवित्र स्मृति चिन्ह रखने के लिए बनाए गए थे। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा मौर्य शासक बौद्ध धर्म का अनुयायी बना?
अशोक। अगला क्वेश्चन है, जहां यह मानते हैं कि भगवान बुद्ध ने अपना पहला उपदेश दिया था उस स्मारक का नाम बताइए और जिसे seat of the holy Buddha, seat of the holy Buddha भी कहा जाता है। इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों धमेक स्तूप सारनाथ। तीसरी बौद्ध परिषद किस शहर में आयोजित किया गया था? ये पाटलिपुत्र में आयोजित किया गया था। बौद्ध धर्म और जैन धर्म दोनों के उपदेश किसके शासनकाल में दिए गए थे? बिंबिसार के शासनकाल में। बौद्ध धर्म ग्रहण करने वाली पहली महिला कौन थे? पहली महिला दोस्तों प्रजापति गौतमी थे। गौतम बुद्ध ने भिक्षुणी संघ की स्थापना कहाँ किया की थी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वैशाली में। द लाइट ऑफ एशिया यानी एशिया की रोशनी किसे कहा जाता है? गौतम बुद्ध को। मनुस्मृति की रचना किसने की थी? मनुस्मृति की रचना मनु ने की थी। बौद्ध शिक्षा का केंद्र कहाँ था? बौद्ध शिक्षा का केंद्र नालंदा, ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। मिलिंद पन्हो यानी मिलिंद के प्रश्न राजा मिलिंद और किस बौद्ध भिक्षुक के मध्य संवाद के रूप में है? इसका राइट आंसर हो जाएगा नागसेन। अगला क्वेश्चन देखेंगे, सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिए। वन टू प्रथम बौद्ध संगीति महाकश्यप चार सौ तिरासी ईसा पूर्व। द्वितीय बौद्ध संगीति शावाकामी तीन सौ तिरासी ईसा पूर्व। तृतीय बौद्ध संगीति मोगलालिपुत्र तीस दो सौ इक्यावन ईसा पूर्व। चतुर्थ बौद्ध संगीति वसुमित्र ईस्वी की प्रथम शताब्दी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, अश्वघोष द्वारा रचित बौद्धों की रामायण किस ग्रंथ को कहा जाता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा बुद्ध चरित को। गौतम बुद्ध के गुरु का नाम क्या था? अलार। अगला क्वेश्चन है, चार महान सत्यों की अवधारणा निम्न में से किस धर्म से संबंधित है? बौद्ध धर्म से। किस धर्म के भिक्षुओं के लिए चैत्य और विहारों का निर्माण किया गया था? बौद्ध धर्म का। बौद्ध भिक्षुओं के लिए बनाई गई लोमस ऋषि गुफा किस राज्य में स्थित है? ये दोस्तों आपके बिहार में स्थित है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, किस बौद्ध संगीति के समय बौद्ध धर्म हीनयान तथा महायान नामक दो संप्रदायों में विभाजित हो गया था? चतुर्थ बौद्ध संगीति। भारत में प्रमुख बौद्ध संरचनाओं में से एक सारनाथ में डैश स्तूप का निर्माण महान मौर्य राजा अशोक द्वारा किया गया था। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी धमेख। किस पिटक में बौद्ध मठों में रहने वाले भिक्षु भिक्षुणियों के अनुशासन संबंधी नियम दिए हैं? विनय पिटक। यूनानी शासक मिनांडर एवं बौद्ध भिक्षु नागसेन के मध्य बौद्ध मत पर वार्तालाप किस पुस्तक में मिलता है? मिलिंद पन्हो। गांधार कला शैली निम्नलिखित में से किस यूरोपीय राष्ट्र की कला से प्रभावित थे? यूनान। डैश तीसरी शताब्दी ईसा पूर्व और बारहवीं शताब्दी ईस्वी के बीच की अवधि से संबंधित बौद्ध कला और वास्तुकला के उत्कृष्ट नमूनों के लिए प्रसिद्ध है। सांची। अगला क्वेश्चन है, बौद्ध संगीति के चार आयोजक राजाओं का सही क्रम क्या है? इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A Ajatashatru, Kalashoka, Ashoka और कनिष्क। डैश के लिए बनाए गए नियमों को विनय पिटक नामक पुस्तक में लिखा गया था। बौद्ध संघ। अगला क्वेश्चन है, सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिए तथा नीचे दिए गए कोड से सही उत्तर का चयन कीजिए। सूची वन, सूची टू। सूची वन में है दोस्तों पार्श्वनाथ, पार्श्वनाथ हो जाएंगे दोस्तों आपके सर्प, आदिनाथ, आदिनाथ हो जाएगा आपके वृषभ, महावीर, महावीर आपके हो जाएंगे दोस्तों सिंह और शांतिनाथ, शांतिनाथ हरिण। अगला क्वेश्चन देखेंगे, डैश का जन्म पाँच सौ चौंसठ ईसा पूर्व में हुआ था और चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में अस्सी वर्ष की उम्र में उनकी मृत्यु हो गई थी। इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी बुद्ध। राजा बिंबिसार के दरबार में उस प्रसिद्ध चिकित्सक का क्या नाम है जो भगवान बुद्ध के निजी चिकित्सक थे? उसका नाम जीवक है। पारसी धर्म के संस्थापक कौन थे? पारसी धर्म के संस्थापक पैगंबर जरथुस्त्र थे। जैन अवेस्ता किसका पवित्र धार्मिक ग्रंथ है? पारसियों का। पारसी धर्म के अनुयायियों द्वारा किस स्थान पर पूजा की जाती है? उस स्थान का नाम है दोस्तों अग्नि मंदिर में। अग्नि मंदिर में पूजा की जाती है।
जरथुस्त्र का जन्म किस देश में हुआ था? ईरान में। अगला क्वेश्चन है, जैन अवेस्ता डैश के साथ जुड़ा हुआ है, पारसी धर्म के साथ जुड़ा हुआ है। यहूदी किस धर्म का पालन करते हैं? यहूदी धर्म का पालन करते हैं। नायनार कौन थे? नायनार दोस्तों वे अग्रणी जो शिव के भक्त थे। बौद्ध धर्म में त्रिरत्न क्या इंगित करता है? बुद्ध धम्म संघ। अगला क्वेश्चन है, विश्व प्रसिद्ध पर्यटक स्थल सांची का प्राचीन नाम यह भी था का नम या काकी नाटबोट। अशोकराम विहार निम्नलिखित में से किस स्थान पर स्थित था? वैशाली में। नंदवंश का संस्थापक कौन था? नंदवंश का संस्थापक महापद्मनंद था। छठी शताब्दी ईसा पूर्व का मत्स्य महाजनपद स्थित था। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी राजस्थान। निम्नलिखित में से किस एक नदी को पहले विस्तता नाम से जाना जाता था? झेलम नदी को। आजीवक संप्रदाय के संस्थापक कौन थे? मखली गोशाल। अगला क्वेश्चन है, वैदिक भजनों के मुख्य संग्रह डैश कहलाते हैं। संहिता। निम्नलिखित नदियों में से किसे वैदिक काल में पुरुषनी के नाम से भी जाना जाता था? रावी। अगला क्वेश्चन है, आर्य संस्कृति के सर्वोच्च काल में गंगा घाटी के जनपद जो संख्या में डैश थे महाजनपद बन गए थे। इसका राइट आंसर हो जाएगा सोलह, संख्या में सोलह थे। भारत का इतिहास सिंधु घाटी सभ्यता के जन्म से शुरू होता है जो लगभग डैश अस्तित्व में आई थी पच्चीस सौ ईसा पूर्व के अस्तित्व में। जैन दर्शन के अनुसार जिन शब्द का अर्थ डैश है। जिन शब्द का अर्थ जैन धर्म के अनुसार दोस्तों, जैन दर्शन के अनुसार विजेता होता है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसे भारतीय परमाणुवाद का जनक कहा जाता है? महर्षि कणाद को। वेदांगों के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा शब्द अनुष्ठान को दर्शाता है? कल्प। प्रारंभिक भारतीय दार्शनिक के अनुसार प्रत्येक वस्तु डैश मूल तत्वों से बनी है, पांच तत्वों से। निम्नलिखित में से अनुसरण किए जाने वाले धर्म एवं पवित्र पुस्तकों की कौन सी जोड़ी असंगत है? इस्लाम कुरान ये सही है, सिख धर्म गुरु ग्रंथ साहिब ये भी सही है, जैन धर्म उपनिषद ये गलत है, ईसाई धर्म बाइबिल ये सही है। सिंह चतुर्मुख स्तंभ कहाँ स्थित है? सारनाथ में। अगला क्वेश्चन है, भारतीय इतिहास के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन भावी बुद्ध जो संसार की रक्षा हेतु अवतरित होंगे? इसका राइट आंसर है मैत्रेय।
अगला क्वेश्चन है, गंध तिंतु जातक कथा किस भाषा में लिखी गई थी? ये पाली भाषा में लिखी गई थी। निम्नलिखित में से कौन सा यहूदी धर्म से संबंधित है? तोराह। अगला क्वेश्चन है, बोरोबुडूर बौद्ध मंदिर कहाँ स्थित है? इंडोनेशिया में। डैश वास्तुकला में मुख्य रूप से चैत्य, विहार, स्तूप और स्तंभ होते हैं। इसका राइट आंसर हो जाएगा बौद्ध। बोधिसत्व पद्मपाणि का चित्र सर्वाधिक प्रसिद्ध और प्रायः चित्रित चित्रकारी है जो अजंता में है। निम्नलिखित में से कौन सा ब्राह्मण ग्रंथ ऋग्वेद से संबंधित है? ऋग्वेद से ऐतरेय ब्राह्मण संबंधित है। राज्याभिषेक समारोह का विवरण निम्नलिखित में से किसमें किया गया है? इसका राइट आंसर हो जाए ऐतरेय ब्राह्मण में। निम्नलिखित में कौन सिकंदर के साथ भारत नहीं आया था? सिकंदर के साथ भारत नियार्कस, आने सिक्रिटस आए थे, ये दोनों आए थे। डायमेकस ये नहीं आए थे। उसके बाद अरे एस्टोबुलस ये भी आए थे। नंदवंश का अंतिम सम्राट कौन था? नंदवंश का अंतिम सम्राट घनानंद था। अगला क्वेश्चन है, चंड प्रद्योत किस प्राचीन गणराज्य के राजा थे? ये अवंती के राजा थे। भारत का एक धर्म जोरोआस्ट्रियन मुख्य रूप से किस राज्य में पाया जाता है? महाराष्ट्र में। ईसाई धर्म के संस्थापक कौन थे? ईसाई धर्म के संस्थापक ईसा मसीह थे। ईसाई धर्म का प्रमुख ग्रंथ कौन सा है? ईसाई धर्म का प्रमुख ग्रंथ बाइबिल होता है। ईसा मसीह का जन्म कहाँ हुआ था? ईसा मसीह का जन्म बेथलेहम में हुआ था। मिशनरीज ऑफ चैरिटी की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? मदर टेरेसा के द्वारा। शिया और सुन्नी किस धर्म के प्रमुख संप्रदाय हैं? शिया और सुन्नी मुख्य रूप से इस्लाम के संप्रदाय हैं। अगला क्वेश्चन है, विश्व का एकमात्र यहूदी देश कौन सा है? फिलिस्तीन। हजरत मोहम्मद साहब ने मक्का से मदीना की यात्रा कब की थी? इसका राइट आंसर हो जाएगा 622 ईस्वी में। मोहम्मद साहब को हीरा नामक गुफा में कब ज्ञान की प्राप्ति हुई? 610 ईसा पूर्व में। मोहम्मद साहब के जन्म के उपलक्ष्य में कौन सा त्यौहार मनाया जाता है? ईद उल मिलादुन्नबी। अगला क्वेश्चन है, कौन सा त्यौहार इस्लाम धर्म में रमजान महीने का अंत प्रदर्शित करता है? ईद उल फितर।
दोस्तों, अब हम लोगों का अगला टॉपिक होने वाला है मौर्य काल एवं मौर्योत्तर काल। पहला क्वेश्चन है, चंद्रगुप्त मौर्य मौर्य वंश के संस्थापक थे। भारतीय इतिहास में उनके शासन के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? उन्होंने सिकंदर यानी अलेक्जेंडर से मुलाकात की और उनकी सेना में शामिल हुए ताकि मैसेडोनियन युद्ध कौशल को सीख सके। ये कथन सही है। बैरम खान उनका सबसे अच्छा सहयोगी, संरक्षक और मार्गदर्शक था। ये गलत है। चंद्रगुप्त मौर्य को पहले अखिल भारतीय लगभग साम्राज्य की स्थापना का श्रेय दिया जाता था। ये सही है। साम्राज्य के पुरातात्विक साक्ष्य कई कस्बों और शहरों के अस्तित्व को दर्शाते हैं, जिसमें सबसे प्रमुख राजधानी पाटलिपुत्र है। ये भी सही है। 326 ईसा पूर्व में भारत पर आक्रमण करने के लिए सिकंदर अलेक्जेंडर ने सबसे पहले निम्नलिखित में से किस नदी को पार किया था? सिंधु नदी को। चंद्रगुप्त मौर्य के गुरु कौन थे? विष्णुगुप्त। मेगास्थनीज की पुस्तक का नाम क्या है? इंडिका। अगला क्वेश्चन है, कौटिल्य के अर्थशास्त्र में से किस पहलू पर प्रकाश डाला गया है? राजनीतिक नीतियां पर। किसके शासनकाल में मेगास्थनीज भारत आए थे? चंद्रगुप्त मौर्य के शासनकाल में। चंद्रगुप्त का पुत्र डैश मौर्य साम्राज्य के सिंहासन पर बैठने वाला दूसरा शासक था, बिंदुसार। किस राजा की कहानी मुद्रा राक्षस नाटक का विषय है? चंद्रगुप्त मौर्य। कौटिल्य का अर्थशास्त्र हमें डैश प्रशासन के बारे में जानकारी देता है, मौर्य। मौर्य साम्राज्य की स्थापना किसने की थी? चंद्रगुप्त मौर्य ने। चंद्रगुप्त मौर्य ने अपने अंतिम दिनों में किस धर्म को अपना लिया था? जैन धर्म को। किस मौर्य राजा ने दक्कन पर विजय प्राप्त की थी? चंद्रगुप्त मौर्य ने। पाटलिपुत्र को अपनी राजधानी सर्वप्रथम किस मौर्य राजा ने बनाया था? चंद्रगुप्त मौर्य। निम्नलिखित जैन धर्मों में से चंद्रगुप्त मौर्य के जैन धर्म अपनाने का उल्लेख मिलता है परिशिष्टर पर्वन में। अगला क्वेश्चन है, चंद्रगुप्त मौर्य ने किस स्थान पर संलेखना विधि से 43 दिनों में जीवन का अंत कर दिया था? इसका राइट आंसर हो जाएगा श्रवण बेलगोला।
बिंदुसार का पुत्र कौन था? अशोक। किस मौर्य शासक को अमित्रघात के नाम से भी जाना जाता है? बिंदुसार को। बिंदुसार के शासनकाल में अशोक ने अवंती महाजनपद जीतकर मौर्य साम्राज्य में मिला लिया था। उनका उल्लेख किस ग्रंथ में मिलता है? बुद्ध घोष की सामंत पासादिका में। बिंदुसार के शासनकाल में कहाँ पर अशांति फैली थी? तक्षशिला में। डायनोसियस नामक राजदूत किस मौर्य शासक के काल में आया था? बिंदुसार के शासनकाल में। निम्नलिखित में से किसकी जानकारी अशोक के शिलालेखों से मिलती है? जीवन वृत्त, आंतरिक नीति, विदेश नीति। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, सभी विकल्प सही हैं। सम्राट अशोक ने बौद्ध धर्म के आदर्शों के प्रचार के लिए धर्म प्रचारकों को दूरदराज के स्थानों पर भेजा ताकि लोग भगवान बुद्ध की शिक्षाओं द्वारा अपने जीवन को प्रेरित कर सके। इन धर्म प्रचारकों में उनका पुत्र डैश एवं पुत्री डैश शामिल है। उनका पुत्र महेंद्र एवं पुत्री संघमित्रा शामिल हैं। अगला क्वेश्चन है, डैश मध्य प्रदेश में भगवान बुद्ध के सम्मान में सम्राट अशोक द्वारा बनाया गया बौद्ध स्मारक है। सांची स्तूप। अशोक के प्राचीनतम प्राप्त अभिलेख निम्न में से किस लिपि में लिखे गए हैं? ये दोस्तों ब्राह्मी लिपि में लिखी गई है। अशोक तर्कसिद्ध रूप से प्रारंभिक भारत के सबसे प्रसिद्ध शासक थे जिसने कलिंग पर विजय प्राप्त की। वे डैश के पोते थे, चंद्रगुप्त मौर्य के पोते थे। अशोक के शासन काल की सबसे महत्वपूर्ण घटना कलिंग आधुनिक युग में डैश पर विजयी थी, जो उनके जीवन का एक महत्वपूर्ण परिवर्तन सिद्ध हुआ। इसका राइट आंसर हो जाएगा ओडिशा। अशोक के लिए शिलालेखों में कलिंग युद्ध में अशोक की विजय का उल्लेख किया गया है। तेरहवें डैश ने धर्म विजया धार्मिकता द्वारा विजय की नीति विकसित की। अशोक। अशोक के शिलालेखों को पढ़ने वाला प्रथम अंग्रेज कौन था? जेम्स प्रिंसेप। अशोक ने डैश के युद्ध के बाद बौद्ध उपदेशों को अपना लिया था। कलिंग के युद्ध के बाद। निम्नलिखित अभिलेखों में से किसमें अशोक का नामोल्लेख हुआ है? गुर्जरा में। अपने शिलालेखों में अशोक सामान्यतः किस नाम से जाने जाते हैं? प्रियदर्शी के नाम से। अभिलेखों में किस शासक का उल्लेख प्रियदर्शी एवं देवानाम प्रिय के रूप में किया गया है? अशोक।
निम्नलिखित अभिलेखों में से किसमें अशोक का अभिलेख भी पाया गया है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, महाक्षत्रप रुद्रदामन का जूनागढ़ अभिलेख। निम्नलिखित में से किसकी जानकारी अशोक के शिलालेखों से मिलती है? जीवनवृत्ति, आंतरिकी नीति, विदेश नीति, उपर्युक्त सभी। इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी। सम्राट अशोक ने पत्थर के स्तंभों और पत्थर के तख्तों पर अपने डैश आदेश उत्कीर्ण करवाकर अपने राज्य के प्रमुख स्थानों पर स्थापित किया ताकि लोग तदनुसार आचरण कर सके। चौदह। सम्राट अशोक किसके उत्तराधिकारी थे? बिंदुसार के। प्रसिद्ध कलिंग युद्ध ने सम्राट अशोक को युद्ध छोड़ने और बौद्ध धर्म अपनाने के लिए प्रेरित किया था। यह युद्ध ओडिशा में कब लड़ा गया था? दो सौ इकसठ बीसी में। निम्नलिखित में से कौन से राजा संघमित्रा और महेंद्र वर्मन के पिता थे? अशोक। अशोक के निम्नलिखित अभिलेखों में से किसमें दक्षिण भारतीय अभिलेखों का उल्लेख हुआ है? द्वितीय मुख्य शिलालेख। अशोक महान डैश से संबंधित थे। मौर्य वंश से। सांची के स्तूप का निर्माण किसने कराया था? अशोक ने। अशोक ने अपने सभी अभिलेखों में एक रूपता से किस प्राकृतिक भाषा का प्रयोग किया है? इसका राइट आंसर हो जाएगा मगधी। अशोक का उत्तराधिकारी कौन था? कुणाल। किस अभिलेख में अशोक का नाम अशोक का वर्णन है? मास्की अभिलेख में। श्रीनगर शहर को किसने बसाया था? श्रीनगर शहर को अशोक ने बसाया था। अशोक के किस अभिलेख में कलिंग युद्ध का विवरण दिया गया है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी तेरहवा। अशोक का एकमात्र शिला रूपचित्र कहाँ पाया गया है? कंगनहल्ली में। अशोक का कौन सा अभिलेख द्विभाषी है जिसमें अरमाइक एवं यूनानी भाषा का प्रयोग किया गया था? मास। इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, सर ए कुहना। अशोक का कौन सा अभिलेख द्विभाषी है जिसमें अरमाइक एवं यूनानी भाषा का प्रयोग किया गया है? सर ए कोहना। ये अभिलेख द्विभाषी है।
राण्यो अशोक किस शिलालेखों में सम्राट अशोक कहा गया है? कंगनहल्ली में। इनमें से कौन सी कथाएं अजंता गुफा की चित्रकारी और मूर्त कलाओं से संबंधित है? जातक कथाएं। मौर्य वंश का अंतिम शासक कौन था? बृहद्रथ। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा तत्व धम्म में वर्णित नहीं था? माता पिता का आज्ञा पालन ये वर्णित था, दान पुण्य ये भी वर्णित था, मातृभाव भातृभाव ये भी वर्णित था, संघ के प्रति आस्था ये वर्णित नहीं था। अगला क्वेश्चन देखेंगे, बौद्ध धर्म से संबंधित प्रख्यात भवन संरचना धार्मिक स्तूप का निर्माण मूलतः डैश वंश के शासनकाल के दौरान कराया गया था, मौर्य शासनकाल के दौरान। अगला क्वेश्चन देखेंगे, इनमें से किसने मौर्य प्रशासन में अध्यक्षों को विभिन्न विभागों के अधीक्षकों के रूप में उल्लिखित किया था? कौटिल्य। बौद्ध संरचना धमेख स्तूप कहाँ पर है? सारनाथ में। ऐतिहासिक ग्रैंड ट्रंक रोड का निर्माण कई शासकों द्वारा कराया गया था। मौर्य वंश के शासनकाल के दौरान इसे क्या कहा जाता था? इसका राइट आंसर हो जाएगा उत्तरापथ। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी पुस्तक मेगास्थनीज ने लिखी है? इंडिका। उदयन ने मगध की राजधानी को किस शहर से हटाकर पाटलिपुत्र में स्थानांतरित किया गया? इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों option number D Rajgir. Megasthenes दूत था सेल्यूकस का। डैश साम्राज्य में कंट कंटक शोधन नामक एक प्रकार का दरबार प्रचलित था। मौर्य साम्राज्य में मेगास्थनीज भारत आने वाले पहले सबसे शुरुआती खोजकर्ता में से एक था। उनका संबंध किस देश से था? इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों यूनान से। कनिष्क किस वंश से संबंधित थे? कुषाण वंश से। बराबर पहाड़ी की गुफाओं के विषय में निम्न में से कौन सा एक कथन सही नहीं है? बराबर पहाड़ी पर कुल चार गुफाएं हैं, सही है। तीन गुफाओं की दीवार पर अशोक के अभिलेख उत्कीर्ण हैं, सही है। ये अभिषेक अभिलेख इन गुफाओं को आजीविकाओं को समर्पित होने का उल्लेख करते हैं, ये भी सही है। ये सभी ईसा पूर्व छठी शताब्दी के हैं, ये गलत है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन सा शासक मौर्य वंश से संबंधित नहीं था? अशोक था, चंद्रगुप्त मौर्य था, बिंबिसार नहीं था, बिंदुसार थे।
कलिंग युद्ध की हिस्सा को देखकर प्रतिशोध लेने की सोच रखने वाले सम्राट अशोक का हृदय परिवर्तन हुआ और वे एक स्थिरचित्त एवं शांतिप्रिय सम्राट और डैश के अनुयायी बन गए। बौद्ध धर्म के निम्नलिखित में से राज्य के सप्तांग सिद्धांत के अनुसार राज्य का सातवां अंग कौन सा था? सातवां अंग था दोस्तों मित्र। अगला क्वेश्चन है, हाथी गुफा का अभिलेख किस शासक के विषय में जानकारी का स्रोत है? खारवेल। मौर्यकालीन मूर्तियों में मणिभद्र यानी अक्ष नाम से अंकित मूर्ति किस स्थान से प्राप्त हुई है? परखम। भारतीयों के महान रेशम मार्ग सिल्क रूट किसने आरंभ कराया? इसका राइट आंसर हो जाएगा कनिष्क ने। निम्नलिखित में से कौन से शासक मातृनामों यानी माता के नाम से प्राप्त किए गए नाम से पहचाने जाते थे? सातवाहन। ब्राह्मण प्रयुक्त हुआ है। इसका राइट आंसर हो जाएगा गौतमी पुत्र सातकर्णी। अगला क्वेश्चन है, इनमें से किस आयुर्वेदाचार्य ने तक्षशिला विश्वविद्यालय में शिक्षा प्राप्त की थी? जीवक। पुष्यमित्र शुंग द्वारा दो अश्वमेध यज्ञ किए गए जाने के बारे में जानकारी किस लेख से मिलती है? इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, अयोध्या लेख से। कार्दमक क्षत्रपों ने निम्नलिखित में से किस धातु में अति दुर्लभ सिक्के प्रचलित किए? ताम्र। निम्नलिखित शासकों में से किसके सिक्के पर संकर्षण एवं वसुदेव दोनों अंकित हैं? अगाथोल्किस। अगला क्वेश्चन है, इनमें से किसने सर्वप्रथम व्यापक पैमाने पर स्वर्ण मुद्रा का प्रचलन किया? विम कैडफिसस। प्राचीन भारत में निम्नलिखित में से कौन सी एक लिपि दाएं ओर से बाएं ओर लिखी जाती थी? खरोष्ठी। दिए गए विकल्पों में से कौन सा कथन सही नहीं है? बौद्ध धर्म ग्रंथ पाली भाषा में लिखे गए थे, सही है। गौतम बुद्ध का जन्म स्थान नेपाल में स्थित है, सही है। उपगुप्त ने अशोक को बौद्ध धर्म अपनाने के लिए प्रेरित किया, ये भी सही है। चरक गौतम बुद्ध के निजी चिकित्सक थे, ये गलत है।
मौर्य वंश को किस वंश ने समाप्त किया? शुंग वंश ने। ईसा पूर्व डैश शताब्दी की शुरुआत में कुषाणों ने भारत की उत्तर पश्चिम सीमा पर अपना अधिकार स्थापित किया। पहले शताब्दी की शुरुआत में। चाणक्य का एक अन्य नाम क्या था? विष्णुगुप्त। निम्नलिखित को सुमेलित कीजिए। सूची वन राजवंश, सूची टू राजधानी। शुंग, शुंग हो जाएगा दोस्तों आपके विदिशा, इसकी राजधानी विदिशा है। सातवाहन की राजधानी प्रतिष्ठान। कदम्ब की राजधानी हो जाएगा दोस्तों आपके वनवासी और चंदेल की राजधानी महावो महोबा। अगला क्वेश्चन देखेंगे। सूची वन तथा सूची टू को सुमेलित कीजिए तथा सूचियों के नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर का चयन कीजिए। सूची वन, सूची टू। गांधार कला ये हो जाएगा कुषाण। जूनागढ़ शिलालेख ये हो जाएगा आपके रुद्रदामन प्रथम। मिलिंद पन्हो ये हो जाएंगे पतिक, नहीं ये हो जाएंगे आपके मिनाडर। मिलिंद पनो ये हो जाएंगे आपके मिनाडर। उसके बाद तक्षशिला लेख ये होंगे आपके पतिक। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे। कलिंग नरेश खारवेल निम्न में से किस वंश से संबंधित थे? ये चेदी से संबंधित थे। कौन सी कला ग्रीको बौद्ध कला के नाम से भी जानी जाती है? गंधार कला। ये कला ग्रीको बौद्ध कला के उपनाम से जानी जाती है। Periplus of the Erythraean Sea किसने लिखी? इनमें से कोई नहीं। इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों इनमें से कोई नहीं, ऑप्शन में दिया हुआ ही नहीं है। मनुस्मृति के अनुसार महिलाएं निम्नलिखित में से किस रीति से संपत्ति अर्जित कर सकती है? उत्तराधिकार। कौटिल्य ने अपने अर्थशास्त्र में राज्य के कितने अंगों का वर्णन किया है? सात। तक्षशिला विश्वविद्यालय स्थित था पाकिस्तान में। मौर्य काल में टैक्स को छुपाने या चोरी करने की स्थिति में कौन सा दंड दिया जाता था? मृत्युदंड। मौर्य काल में सीता भूमि किसे कहा जाता था? सीता भूमि के नाम से दोस्तों राजकीय भूमि से प्राप्त आय को कहा जाता था। अगला क्वेश्चन है, बुद्ध की खाड़ी, बुद्ध की खड़ी प्रतिमा निम्न में से किस काल में बनाई गई थी? खड़ी प्रतिमा दोस्तों कुषाण काल में बनाई गई थी। शक संवत का प्रारंभ किस सम्राट के शासनकाल में अठहत्तर ईस्वी से हुआ? इसका राइट आंसर हो जाएगा कनिष्क।
वासुदेव ने देव भूति की हत्या कर किस वंश की स्थापना की थी? कण्व। गौतमी पुत्र शातकर्णी को एकमात्र ब्राह्मण एवं अद्वितीय ब्राह्मण किस अभिलेख में कहा गया है? इसका राइट आंसर हो जाएगा नासिक अभिलेख में। चरक और नागार्जुन किसके दरबार की शोभा थे? कनिष्क के दरबार की। किस शासक ने बिना बेगार के सुदर्शन झील का जीर्णोद्धार कराया था? रुद्रदामन। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने बड़े पैमाने पर स्वर्ण मुद्रा यानी सोने की मुहर चलाई थी? कुषाण शासकों ने। महान औषधि विशेषज्ञ चरक किसकी राज्यसभा में रहता था? कनिष्क के राज्यसभा में। कनिष्क की राजधानी थी, कनिष्क की राजधानी पुरुषपुर थी। भारत में सर्वप्रथम स्वर्ण मुद्राएं किसने चलाई? इंडो बैक्ट्रियन ने। अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन खत्म हो गया दोस्तों। अब हम लोग अगला टॉपिक देखेंगे। हमारा अगला टॉपिक होने वाला है दोस्तों गुप्त एवं गुप्तोत्तर काल। इससे रिलेटेड जितने भी सारे क्वेश्चन हैं वे सारे क्वेश्चंस को देखेंगे। ये सारे क्वेश्चंस दोस्तों आप लोग देख सकते हैं, एग्जाम के दृष्टिकोण से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसलिए आप लोग वीडियो को एंड तक देखिएगा और अच्छी तरह से याद कर लीजिएगा। गुप्त साम्राज्य के वास्तविक संस्थापक कौन थे? श्री गुप्त। निम्नलिखित में से कौन सा नगर गुप्त वंश की राजधानी था? पाटलिपुत्र। चंद्रगुप्त प्रथम के बाद गुप्त साम्राज्य की बागडोर किसने संभाली? समुद्रगुप्त ने। विक्रमादित्य किस प्रसिद्ध गुप्त शासक का एक अन्य नाम है? चंद्रगुप्त द्वितीय का। अगला क्वेश्चन है, प्राचीन भारतीय इतिहास के सबसे महत्वपूर्ण शासकों में से एक चंद्रगुप्त द्वितीय की पुत्री का नाम बताइए। प्रभावती गुप्त। अजंता में कुल कितनी गुफाएं हैं? 29। अगला क्वेश्चन है, गुप्त काल के दौरान चीन के किस यात्री ने भारत का भ्रमण किया था? फाहियान। प्रशस्ति में किस राजवंश के शासकों ने अपनी उपलब्धियां लिखी? गुप्त वंश ने। अगला क्वेश्चन है, चीनी यात्री इत्सिंग डैश में तीन वर्ष ठहरकर संस्कृत सीखी थी। ताम्रलिप्ति में। इनमें से कौन सी कथा है अजंता गुफा की चित्रकारी और मूर्त कलाओं से संबंधित है? जातक कथाएं। प्रसिद्ध पुस्तक मेघदूत के लेखक कौन हैं? कालिदास। गुप्त काल के दौरान सोने के सिक्के को निम्न में से किस नाम से पुकारा जाता था? इसका राइट आंसर हो जाएगा दिनार के नाम से।
किस स्तंभ शिलालेख में समुद्रगुप्त की उपलब्धियां अभिलिखित की गई है जो अपनी विजय के दौरान नेपोलियन ऑफ इंडिया के नाम से जाने जाते थे? इसका राइट आंसर हो जाएगा इलाहाबाद स्तंभ। गुप्त साम्राज्य के निम्नलिखित राजाओं में से कौन एक अच्छा वीणा वादक भी था? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी समुद्रगुप्त। किस काल को भारतीय इतिहास का स्वर्ण युग भी कहा गया है? गुप्त काल को। निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही मेल नहीं खाता है? विक्रमादित्य चैतन्य ये सही मेल नहीं खाता है। इसके अलावा हर्षवर्धन ह्वेनसांग ये सही है, चाणक्य चंद्रगुप्त ये भी सही है, अकबर टोडरमल ये सारे सही हैं। अगला क्वेश्चन है, विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना डैश ने की थी? धर्मपाल ने। नालंदा विश्वविद्यालय को विश्व के महान प्राचीन विश्वविद्यालयों में से एक तथा महत्वपूर्ण बौद्ध शैक्षणिक उत्कृष्टता केंद्र माना जाता है। इसकी स्थापना किस भारतीय शासक ने की थी? कुमार गुप्त ने। इतिहासकार वी ए स्मिथ ने किसकी विजयों से प्रभावित होकर उसे भारत का नेपोलियन कहकर पुकारा है? इसका राइट आंसर हो जाएगा समुद्रगुप्त को। उस महान व्यक्ति का नाम बताइए जिसने भारत में बीजगणित के क्षेत्र में महत्वपूर्ण योगदान किया। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी आर्यभट्ट ने। निम्नलिखित साहित्यिक कृतियों का उनके लेखकों के साथ मिलान करिए। कवि राजमार्ग ये हो जाएंगे दोस्तों आपके अमोघ वर्ष। आदित्य पुराण ये हो जाएंगे जिनसेन। गणित सार संग्रह ये हो जाएंगे महावीराचार्य। अमोघ वृत्ति ये शकटायन। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्न के जोड़े बनाइए। विक्रम संवत ये हो जाएंगे आपके थ्री से मेल खाएंगे अंठावन एडी। शक संवत ये हो जाएंगे आपके सेवेंटी एट एडी। कलचुरी संवत ये हो जाएंगे आपके two hundred forty eight AD. गुप्त संवत ये हो जाएंगे तीन सौ बीस एडी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, महरौली में जंग रहित लौह स्तंभ किसने स्थापित किया? इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए गुप्त ने। गुप्त काल में किस धातु के सर्वाधिक सिक्के जारी किए गए? इसका राइट आंसर हो जाएगा सोना के। बराहमिहिर थे। बराहमिहिर एक प्राचीन खगोलविद यानी एस्ट्रोनॉमर थे। तांबा का सिक्का जारी करने वाला पहला गुप्त शासक कौन था? रामगुप्त।
किस गुप्तकालीन शासक को कविराज कहा गया? समुद्रगुप्त को। एरन अभिलेख का संबंध किस शासक से है? भानुगुप्त से। धन्वंतरी थे। चंद्रगुप्त विक्रमादित्य के दर, राज दरबार के नवरत्न में से एक, जो कि प्रसिद्ध चिकित्सक थे। कौन सा राजवंश हूणों के आक्रमण से अत्यंत विचलित हुआ? इसका राइट आंसर हो जाएगा कुषाण। गुप्तकालीन रजत मुद्राओं को नाम दिया गया था रूपक। गुप्त युग में भूमि राजस्व की दर क्या थी? उपज का छठा भाग। निम्नलिखित में से किसने दशमलव प्रणाली का विकास किया है? आर्यभट्ट। अगला क्वेश्चन है, गुप्त शासकों की दरबार या सरकारी भाषा थी? गुप्त शासकों की दरबारी भाषा या सरकारी भाषा क्या थी? संस्कृत थी। अगला क्वेश्चन है, गुप्त प्रशासन के संदर्भ में विधि शब्द का संदर्भ से है प्रशासनिक इकाई। निम्नलिखित गुप्त शासकों में से किसने लिच्छवी वंश की एक लड़की से विवाह किया? चंद्रगुप्त प्रथम। इलाहाबाद में समुद्रगुप्त की प्रशस्ति यानी कविता या गद्य के रूप में लिखी जाने वाली एक स्तुति आमतौर पर दरबारी कवियों द्वारा किसने लिखी थी? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, हरिसेन ने। निम्नलिखित में से कौन एक गुप्त शासक था? चंद्रगुप्त विक्रमादित्य, ये गुप्त शासक थे। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्न में से कौन विक्रमादित्य के दरबार में नवरत्न में शामिल नहीं थे? सूरदास शामिल नहीं थे। इसके अलावा वररुचि, क्षपणक और कालिदास ये सारे शामिल थे। प्राचीन भारत का महान युग प्रवर्तक पतंजलि किसके समकालीन थे? इसका राइट आंसर हो जाएगा पुष्यमित्र शुंग। करीन कलिंग नरेश खारवेल किस वंश से संबंधित था? चेदी से। हर्षवर्धन के राज्यसभा कवि कौन थे? बाणभट्ट। निम्नलिखित में से किसने 618 सीई में हर्षवर्धन को हराया था? इसका राइट आंसर हो जाएगा पुलकेशिन द्वितीय। संस्कृत नाटक नगानंद की रचना किस शासक द्वारा की गई थी? इसका राइट आंसर हो जाएगा हर्षवर्धन द्वारा। किसके शासनकाल में ह्वेनसांग भारत आया था? हर्षवर्धन के शासनकाल में। इलाहाबाद स्तंभ अभिलेख किसने बनवाया था?
हरिसैन ने। अगला क्वेश्चन है, हर्ष की मृत्यु के बाद सातवीं शताब्दी के आसपास डैश प्रभुत्व में आए और उनके काल को भारत के अंधे युग के रूप में जाना जाता था। राजपूत प्रभुत्व में आए। निम्नलिखित में से कौन चंद्रगुप्त द्वितीय के नौ रत्नों में से एक है? बड़ा मिहिर। इनमें से कौन सा चीनी यात्री नालंदा आया और छात्र और शिक्षक दोनों के रूप में रहा? ह्वेनसांग। परीक्षण बौद्ध किसे कहा जाता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा शंकर को। लीलावती के लेखक थे, लीलावती के लेखक भास्कराचार्य थे। रेशम बुनकरों की श्रेणी की जानकारी निम्नलिखित में से किस शिलालेख से मिलती है? दशपुर शिलालेख से। अगला क्वेश्चन है, लोकायत दर्शन किसको कहा जाता है? चार वार को। अगला क्वेश्चन है, चार वाक को लोकायत दर्शन कहा जाता है। मिलिंद पानो क्या है? मिलिंद पानो बौद्ध ग्रंथ है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, चरक किसके राज चिकित्सक थे? कनिष्क के। कला की गंधार शैली किसके शासनकाल में पनपी थी? इसका राइट आंसर हो जाएगा कनिष्क के शासनकाल में। परम भागवत उपाधि धारण करने वाला प्रथम गुप्त शासक था चंद्रगुप्त द्वितीय। कुंभ मेला को प्रारंभ करने का श्रेय किसे दिया जाता है? हर्षवर्धन को। अगला क्वेश्चन है, हर्षवर्धन अपनी धार्मिक सभा कहाँ किया था? कहाँ क्या करता था? प्रयाग में। सम्राट हर्ष ने अपनी राजधानी थानेश्वर से कहाँ स्थानांतरित किए थे? कन्नौज। ह्वेनसांग की भारत में यात्रा के समय सूती कपड़ों के उत्पादन के लिए सबसे प्रसिद्ध नगर कौन सा था? प्रसिद्ध नगर मथुरा था। सम्राट हर्षवर्धन ने दो महान धार्मिक सम्मेलनों का आयोजन किया था, कन्नौज तथा प्रयाग में। हर्षवर्धन की बहन राजश्री का विवाह किसके साथ हुआ था? मौखरी नरेश ग्रहवर्मन से। दोस्तों, अब हम लोगों का अगला टॉपिक होने वाला है संगम काल एवं दक्षिणी भारत के राज्य। इससे रिलेटेड क्वेश्चंस को देखेंगे। नवीं शताब्दी ईस्वी में निम्नलिखित में से किसके द्वारा चोल साम्राज्य की नींव डाली गई? विजयालय के द्वारा। चोल राजवंश के अंतिम शासक कौन थे? राजेंद्र चोल तृतीय।
किस भारतीय राजा ने पूर्वी एशिया के कुछ हिस्सों को जीतने के लिए नौसैनिक शक्ति का इस्तेमाल किया था? राजेंद्र चोल प्रथम। एलोरा के कैलाश मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? कृष्ण प्रथम। चोल वंश भारत के किस भाग में अधिकतर शासन करते थे? दक्षिणी भाग में। चोल अभिलेखों में उल्लिखित भूमि की विभिन्न कोटियों के अनुसार डैश को जैन संस्थानों को दान में दी गई भूमि को कहा जाता था। पल्लची दानम। पूर्व चोल राजाओं में से किसे सबसे महान माना जाता है? करिकाल को। अगला क्वेश्चन है, किस चोल शासक के पुहार नगर की स्थापना की थी? किस चोल शासक ने पुहार नगर की स्थापना की थी? करिकाल ने। किस चोल शासक ने सिंघल द्वीपों पर विजय प्राप्त की थी? राजेंद्र प्रथम ने। चोल काल में निर्मित नटराज की कांस्य प्रतिमाओं में देवाकृति प्रायः, इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों प्रायः चतुर्भुज है। कौन से चोल राजा चोल किंग ने मालदीव के द्वीपों पर दरियाई विजय पाई थी? राजा राज। निम्नलिखित राजवंशों में से किसके शासक अपने शासनकाल में ही अपना उत्तराधिकारी घोषित कर देते थे? चोल। चोल वंश में ग्राम प्रशासन के बारे में किस शिलालेखों में उल्लेख मिलता है? उत्तर मेरूर। चोलों की राजधानी थी तंजौर। निम्नलिखित में से कौन सा मंदिर मौजूदा चोल मंदिर में से एक नहीं है? इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों कंपहारेश्वर, ये एक नहीं है। इसके अलावा गंगाई कोंडा चोड़ापुलम ये एक है, बृहदेश्वर और एताश्वेश्वर ये सब एक हैं, सिर्फ कंपहारेश्वर ये नहीं है। तंजावुर का कौन सा मंदिर चोल वास्तुकला का उदाहरण है जिसका निर्माण सम्राट राजाराज प्रथम ने करवाया था? बृहदेश्वर मंदिर। किस चोल शासक ने चिदम्बरम का प्रसिद्ध नटराज मंदिर का निर्माण कराया था? इनमें से कोई नहीं। संगमकालीन चोल राज्य की राजधानी कहाँ थी? उड़ैयूर। चोल राजा राजेंद्र ने कौन सी पदवी धारण की थी? गंगेकोंड, मुड़ीकोंडा, पंडित चोल, इनमें से सभी। धार्मिक कविताओं का संकलन कुरल किस भाषा में है? तमिल भाषा में। अगला क्वेश्चन है, संगम काल में संगम का क्या अर्थ था? कवियों की गोष्ठी। चिदम्बरा मंदिर के शिव पर निम्नलिखित में से किस ने तमिल भजन लिखा था? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए अरिंजय चोल ने। किस चोल शासक के शासन के दौरान बुद्धिमित्र ने तमिलन व्याकरण वीरोशोलियम की रचना की थी? वीरा राजेंद्र चोल। किस चोल राजा ने राजा महिपाल को हराकर गंगाई कोंडा चोलापुरम नामक एक नया राजधानी शहर बसाया था? राजेंद्र प्रथम। किस चोल राजा ने संपूर्ण श्रीलंका को जीत लिया था? राजेंद्र प्रथम। चोलकालीन शासक किस धर्म के अनुयायी थे? शैव धर्म के। चोल काल विष्णु के उपासकों के लिए क्या कहा जाता था? इसका राइट आंसर हो जाएगा अलवार। चोल काल में शिव के उपासक क्या कहलाते थे? नायनार। चोल काल में भूमि कर उपज का कितना होता था? वन बाय थ्री, एक तिहाई भाग। अगला क्वेश्चन है, पांड्य राज की राजधानी कहाँ थी? मदुरई में। किस संगमयुगीन राज्य के संरक्षण में तीन संगमों का आयोजन किया गया? पांड्य। अगला क्वेश्चन है, सूची वन को सूची दो के साथ सुमेलित कीजिए। चेल, चेल हो जाएगा दोस्तों धनुष, चोर, चोल, बाघ, पांडे, मछली। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, एक दो तीन। अगला क्वेश्चन है, पाल राजवंश का पहला राजा कौन था? गोपाल। सबसे प्रसिद्ध पशुचारण और शिकारी जनजातियों मंगोल बसे हुए हैं मध्य एशिया में। एलोरा में गुफाओं व शैलकृत मंदिरों का संबंध है केवल हिंदुओं, बौद्धों एवं जैनों से। राष्ट्रकूटों की प्रारंभिक राजधानी निम्नलिखित में से कौन सी थी? एलोरा। अगला क्वेश्चन है, धर्मराज रथ स्मारक कहाँ स्थित है? महाबलीपुरम में। किस राजवंश के दौरान महाबलीपुरम मंदिर का निर्माण किया गया था? पल्लव राजवंश। अगला क्वेश्चन है, महाकाव्य शिल्पदिकारम किससे संबंधित है? कथानक में जैन तत्वों से। मणिमेकलाई के लेखक कौन हैं? सतनार। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी संस्था विदेशी व्यापार से संबंधित थी? इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों नानदेशी या मणिग्राम। अगला क्वेश्चन है, तमिलन संगम ग्रंथों के अनुसार निम्नलिखित में से कौन बड़े भूमि स्वामी रहे थे? बेलाड़।
त्योंबर यानी तायुमानवर की सितार कविता क्यों प्रसिद्ध थे? ये रचनाएं जाति व्यवस्था के खिलाफ विद्रोह स्वरूप थे। पुलकेशिन द्वितीय किस राजवंश का सर्वाधिक प्रख्यात शासक था? चालुक्य राजवंश का। पुलकेशिन प्रथम और पुलकेशिन द्वितीय नामक शासक डैश से संबंधित थे, चालुक्य वंश से। दिए गए विकल्पों में से किस राजवंश ने दक्षिण पूर्व एशिया में शिपिंग उद्यम स्थापित किए थे? इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों चोल वंश। दोस्तों क्वेश्चन नंबर 41, जिसमें कि हमने आपको ऑप्शन नंबर सी और डी दोनों बताया, दोनों आंसर हो सकते हैं, परंतु आयोग ने विकल्प डी माना है। एग्जाम की दृष्टिकोण से ऑप्शन डी माना गया है, लेकिन इसका राइट आंसर सी और डी दोनों है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, चालुक्य राजा ने कन्नौज के राजा हर्ष को पराजित किया था। उस राजा का नाम क्या था दोस्तों? पुलकेशिन द्वितीय। डैश सातवीं और आठवीं सदी में बहुत शक्तिशाली हो गए और कांचीपुरम उनकी राजधानी थी। पल्लव। इनमें से कौन सा राजवंश दक्षिण भारत से संबद्ध नहीं है? पांडे है, पाल नहीं है, सातवाहन है, पहलव है। प्रारंभिक चेर वंशीय राजाओं ने किन राज्यों पर शासन किया था? तमिलनाडु और केरल पर। विंध्या शक्ति डैश वंश के संस्थापक थे। वाकाटक के। पल्लव वंश का महान शासक था नरसिंह वर्मन प्रथम। अगला क्वेश्चन देखेंगे, सूची वन को सूची दो से सुमेलित कीजिए और सूचियों के नीचे दिए गए कोड से सही उत्तर का चयन कीजिए। सूची वन, सूची टू, राजवंश, राजधानी। चालुक्य, चालुक्य हो जाएगा दोस्तों, इसकी राजधानी है बादामी। अगला है पल्लव, पल्लव की राजधानी है दोस्तों कांचीपुरम। हर्ष की राजधानी हो जाएगी दोस्तों कन्नौज और पांडे मदुरै। अगला क्वेश्चन देखेंगे, पल्लवकालीन शोर मंदिर स्थित है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी महाबलीपुरम। कलहनकृत राजतरंगिणी में कुल कितने तरंग हैं? आठ। गंगा को उत्तर से दक्षिण ले जाने वाला चोल राजा कौन सा था? इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों राजेंद्र चोल। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित को सुमेलित कीजिए, संगमकालीन वर्ग और कार्य। बेनिगर शूद्र, एनियर शिकारी, मलवर लुटेरे, पुलयन दस्तकार। इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए एक दो तीन चार।
चेर राज की राजधानी कहाँ थी? चेर राज की राजधानी वजी थी। मुद्रा राक्षस नाटक किसने लिखा था? विशाख दत्त ने। निम्नलिखित में से किसकी रचना कालिदास द्वारा की गई? कुमार संभव, कुमार संभवम द्वारा। भारत की महान साहित्यिक कृतियां मेघदूत और अभिज्ञान शकुंतलम की रचना किसने की थी? कालिदास ने। दस कुमार रचित या टेल्स ऑफ टेन प्रिंसेस की रचना किसने की थी? दंडी ने। पंचतंत्र नामक कहानी संग्रह के लेखक का नाम बताइए। विष्णु शर्मा। राजतरंगिणी के लेखक कौन हैं? कलहन। पाणिनि संस्कृत के प्रसिद्ध डैश थे। व्याकरणाचार्य। नवीं शताब्दी में स्थापित प्रसिद्ध विक्रमाश-, विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना किसने कराई थी? धर्मपाल ने। प्रसिद्ध तमिल महाकाव्य मणिमेकलई की रचना किसने की थी? सतनार ने। निम्नलिखित में से कौन सा प्राचीन ग्रंथ पांचवा वेद भी कहा जाता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा महाभारत। संगम काल के महाकाव्य शील पादिकारम और मणिमेखलै डैश भाषा में लिखे गए थे। तमिल भाषा में। संगमकालीन किस रचना को तमिल वेद कहा जाता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी कुरल। तमिल में महाभारत के सर्वप्रथम अनुवादक थे पेरून नदेवनार। डैश होयसल साम्राज्य की राजधानी थी द्वार समुद्र। अगला क्वेश्चन है, राजा सिंह विष्णु डैश वंश के शासक थे। पल्लव वंश के। श्रवण बेलगोला में स्थित गोमतेश्वर मूर्ति किस सामग्री से बनी है? ग्रेनाइट से। निम्नलिखित में से कौन सी पुस्तक राष्ट्रकूट राजा अमोघ वर्ष ने लिखी थी? कविराज मार्ग। उत्तर मेरूर शिलालेख से किसके प्रशासन से संबंधित जानकारी मिलती है? चोल। महाबलीपुरम के सप्त पैगोडा किसके द्वारा संरक्षित कला के साक्षी हैं? पल्लवों के। कौन सा प्राचीन भारतीय साम्राज्य नीचे उसकी राजधानी के साथ गलत जोड़े के रूप में अंकित है? इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C Pallava Vellore. अगला क्वेश्चन है, पुलकेशिन द्वितीय किसका महानतम शासक था? पुलकेशिन द्वितीय वातापी के चालुक्य महानतम शासक थे। महाबलीपुरम में रथ मंदिरों का निर्माण किस पल्लव शासक के शासनकाल में हुआ था? नरसिम्हन वर्मन प्रथम के शासनकाल में। संगम काल में रोमन व्यापार का केंद्र बताइए। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी अरिकामेडु।
पल्लव वंश के कौन से राजा संस्कृत नाटक भी लिखा करते थे? इसका राइट आंसर हो जाएगा विक्रमादित्य। डैश ने मदुरै के आसपास के क्षेत्र पर शासन किया और तेरहवीं शताब्दी में सर्वोच्चता प्राप्त की। पांड्य। तमिल कवि कंबन ने निम्नलिखित में से किस ग्रंथ के तमिल संस्करण का संकलन किया है? रामायण। निम्नलिखित में से किसने भारत के प्राचीनतम ग्रंथ नाटक नाट्य शास्त्र को संकलित किया है? भरत मुनि। मंदिर स्थापत्य कला की द्रविड़ शैली का आरंभ किस राजवंश के समय में हुआ था? इसका राइट आंसर हो जाएगा पल्लव। भारत बेनवा नाम से महाभारत का तमिल में किसने अनुवाद किया? पेरुन देवनार। विलहन एवं विघ्नेश्वर किसके दरबार में रहते थे? विक्रमादित्य षष्ठ के दरबार में। अगला क्वेश्चन है, किस राष्ट्रकूट शासक ने रामेश्वरम में विजय स्तंभ एवं देवालय की स्थापना की थी? इसका राइट आंसर हो जाएगा कृष्ण तृतीय। चोल काल में सोने के सिक्के को क्या कहते थे? चोल काल में सोने के सिक्के को कुलंजू कहते थे। दोस्तों, अब हम लोगों का अगला टॉपिक होने वाला है जिसका नाम है गुर्जर प्रतिहार, पाल, राष्ट्रकूट आदि। इससे रिलेटेड क्वेश्चंस को देखते हैं। गुर्जर प्रतिहार शासकों में से किसकी उपाधि आदि वराह थी? मिहिर भोज की। निम्नलिखित में से कौन सा शासक गुर्जर प्रतिहार राजवंश से संबंधित नहीं है? नागभट्ट द्वितीय है, महेंद्रपाल प्रथम है, देवपाल है, भरत भट्ट प्रथम ये नहीं है। निम्नलिखित में से कौन त्रिकोणात्मक संघर्ष का हिस्सा नहीं था? प्रतिहार था, पाल था, राष्ट्रकूट था, चोल नहीं था। निम्न में से किस प्रतिहार राजा ने परमाण की उपाधि ली थी? मिहिर भोज। निम्नलिखित ऐतिहासिक व्यक्तियों का नाम कलानुका अनुसार कालक्रमानुसार संयोजित कर नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर का चयन करिए। अब इसका सही उत्तर का चयन करेंगे दोस्तों। इसका राइट आंसर हो जाएगा, कोट देख लेंगे दोस्तों, इसका राइट आंसर हो जाएगा बी, यानी पहले हो जाएगा वत्सराज, इसके बाद नागभट्ट द्वितीय, इसके बाद महेंद्रपाल और लास्ट में महिपाल। अगला क्वेश्चन है, राजा भोज ने शासन किया धार पर, महान प्रतिहार राजा था मिहिर भोज। राजेंद्र राजशेखर किस प्रतिहार शासक के दरबारी कवि थे? महेंद्रपाल प्रथम के।
गुर्जर प्रतिहार के उज्जैनी शाखा का संस्थापक कौन था? नागभट्ट प्रथम। गुर्जर प्रतिहार वंश का वास्तविक संस्थापक कौन था जिसे मलेच्छों का नाशक कहा जाता था? नागभट्ट प्रथम। अगला क्वेश्चन है, महेंद्रपाल प्रथम के दरबारी कवि कौन थे जिसने कर्पूर मंजरी, काव्य मीमांसा तथा हार विलास जैसी रचनाएं की थी? राजशेखर। बगदाद निवासी अल मसूदी किसके शासनकाल में भारत आया था? महिपाल के शासनकाल में। किस अभिलेख में गुर्जर प्रतिहारों को लक्ष्मण के वंशज कहा गया है? ग्वालियर अभिलेख में। गुर्जर प्रतिहार शासक इस नाम से भी जाने जाते थे, अग्निकुंड राजपूत के नाम से। अरब यात्री सुलेमान ने किस गुर्जर प्रतिहार राजा को अरबों का अमित्र व इस्लाम के दीवार कहा था? इसका राइट आंसर हो जाएगा मिहिर भोज। प्रतिहार वंश का अंतिम शासक कौन था? यशपाल। प्रतिहार शासक जिसने जालौर में अपनी राजधानी बनाई थी उसका नाम है दोस्तों नागभट्ट प्रथम। प्रतिहारों शासकों में रोह लिथी के नाम से जाना जाता था। हरीश चंद्र को निम्नलिखित में से किस शासक ने विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना की थी? धर्मपाल ने। दिद्दा नाम की रानी ने भारत के किस भाग पर 980 से 1003 ईस्वी तक शासन किया? कश्मीर। चित्तौड़गढ़ किस वंश की राजधानी थी? सिसोदिया की। अगला क्वेश्चन है, साहित्य के प्रख्यात समर्थक राजा भोज किस वंश से जुड़े थे? परमार से। अगला क्वेश्चन है, महाराजा सवाई जयसिंह द्वारा निर्मित जंतर मंतर क्या है? जंतर मंतर दोस्तों एक खगोलीय वेधशाला यानी एस्ट्रोनॉमिकल ऑब्जर्वेटरी है। निम्नलिखित में से किसे माउंट आबू के पास कयादर गांव में गोरी राजवंश के मोहम्मद गोरी को हराया था? इसका राइट आंसर हो जाएगा भीमदेव सोलंकी द्वितीय। अगला क्वेश्चन है, राजवंश जो कन्नौज पर आधिपत्य स्थापित करने में त्रिकोणीय संघर्ष में उलझे हुए थे वे हैं। इसका राइट आंसर देख लेंगे दोस्तों, कोट देखेंगे, इसका कोट के अनुसार मिलान करेंगे। इसका राइट आंसर हो जाएगा दो तीन चार। इसका मतलब है पहले हो जाएंगे पाल, पाल थे, इसके बाद प्रतिहार और राष्ट्रकूट। एक बार फिर से देखेंगे, राजवंश जो कन्नौज पर आधिपत्य स्थापित करने में त्रिकोणीय संघर्ष में उलझे हुए थे वे सारे थे पाल थे, प्रतिहार थे और राष्ट्रकूट थे। अगला क्वेश्चन देखेंगे, गणित सार संग्रह के लेखक कौन हैं? महावीराचार्य।
चर्चनामा के अनुसार छठवीं और शताब्दी शताब्दी में सिंधु देश की राजधानी क्या थी? अरोड़। पाल वंश की राजधानी थी मुद्दिगिरी या मुंगेर। निम्नलिखित शहरों में से किसमें लिंगराज मंदिर अवस्थित है? भुवनेश्वर में। सेन वंश का संस्थापक कौन था? सामंत सेन। डैश सबसे पहले तोमर राजपूतों के काल की राजधानी बनी। दिल्ली। पाल राजवंश का संस्थापक कौन था? गोपाल। कोणार्क का सूर्य मंदिर किसने बनवाया था? इसका राइट आंसर हो जाएगा नरसिंह देव प्रथम ने। गीत गोविंद की रचयिता कौन है? जयदेव। गुजरात के चालुक्य वंश का संस्थापक कौन था? मूलराज प्रथम। चंदेल वंश की स्थापना किसने की थी? ननुक चंद्र बर्मन ने। अगला क्वेश्चन है, त्रिपक्षीय संघर्ष का आरंभ एवं अंत किसके द्वारा किया गया था? प्रतिहार के द्वारा। गहड़वाल वंश का संस्थापक कौन था? इसका राइट आंसर हो जाएगा चंद्रदेव। अल्लाह उदल संबंधित थे महोबा से। उस शासक का नाम क्या है जिसने विजय स्तंभ का निर्माण कराया था? राणा कुंभा। राष्ट्रकूट वंश का संस्थापक कौन था? दंती दुर्ग। एलोरा के प्रसिद्ध कैलाश मंदिर का निर्माण किस राष्ट्रकूट शासक ने करवाया था? कृष्ण प्रथम। पल्लव वंश का संस्थापक कौन था? सिंह विष्णु। सुवर्मन भूमि का वह राजा कौन था जिसने नालंदा में एक बौद्ध विहार की स्थापना की तथा उसे रख रखाव हेतु तो अपने दूत द्वारा देवपाल से पांच गांव दान में देने के लिए प्रार्थना की? इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी बालपुत्र देव। धंग देव किस वंश का शासक था? जेजाक भोक्ति के चंदेल। अगला क्वेश्चन है, पाल वंश का संस्थापक कौन था जिसे बंगाल की आम जनता ने अराजकता से मुक्ति दिलाने के लिए चुना था? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए गोपाल। निम्नलिखित में से परमार राजवंश के इतिहास पर प्रकाश डालने का डालने वाला स्रोत कौन सा है? प्रकाश डालने का स्रोत दोस्तों उपर्युक्त सभी है। पद्मगुप्त का नव शासांक रचित मेरुतुंग की प्रबंध, चिंतामणि और उदयपुर प्रशस्ति उपर्युक्त सभी। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। चित्तौड़ के त्रिभुवन नारायण मंदिर को किसने बनवाया? परमार राजा भोज ने। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित में से किस प्रतिहार शासक ने वर्तमान भोपाल शहर बसाया था? मिहिर भोज।
निम्न में से किस मंदिर का निर्माण राष्ट्रकूट वंश के द्वारा किया गया? इसका राइट आंसर हो जाएगा कैलाश मंदिर का निर्माण। खजुराहो मंदिरों का निर्माण किसने किया था? चंदेल राजपूत। खजुराहो मंदिर किस राज्य में स्थित है? मध्य प्रदेश में। तेरहवीं शताब्दी में राजस्थान के माउंट आबू में प्रसिद्ध दिलवाड़ा मंदिर किसने बनवाया था? तेजपाल ने। प्रसिद्ध दिलवाड़ा मंदिर स्थित है राजस्थान में। पाल वंश के पतन के बाद बंगाल का राजनीतिक नेतृत्व प्रदान किया। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, सैन वंश ने। सोमनाथ के मंदिर पर दस सौ पच्चीस ईस्वी में महमूद गजनवी के आक्रमण के समय गुजरात का शासक कौन था? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, भीमदेव प्रथम, भीमदेव प्रथम। अब दोस्तों हम लोगों का अगला टॉपिक स्टार्ट होने वाला है मध्यकालीन इतिहास। इसका पहला टॉपिक है अरब आक्रमण एवं दिल्ली सल्तनत का उदय। इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को देखेंगे, आप लोग अच्छी तरह से ध्यान दीजिएगा। अरबों ने किसके नेतृत्व में भारत पर पहला सफल आक्रमण किया था? मोहम्मद बिन कासिम। अरबों ने सिंध पर कब विजय प्राप्त की थी? 712 ईस्वी में। अरब आक्रमण के समय सिंध पर किसका शासन था? दाहिर का। महमूद गजनवी ने भारत पर कितने बार आक्रमण किया था? सत्रह बार। महमूद गजनवी ने सोमनाथ मंदिर कब लूटा था? दस सौ पच्चीस ईस्वी में। एक हज़ार एक ईस्वी में अपने पहले हमले में महमूद गजनवी ने निम्नलिखित में से किस भारतीय शासक को हराया? जयपाल को। गुजरात के सोमनाथ मंदिर पर किसने आक्रमण किया था? महमूद गजनवी ने। निम्नलिखित में से किसने महमूद गजनवी के हमले के बाद सोमनाथ मंदिर का पुनर्निर्माण किया? इसका राइट आंसर हो जाएगा भीमदेव ने। भारत पर आक्रमण करने वाले सर्वप्रथम मुस्लिम आक्रमणकारी कौन थे? उसका नाम था दोस्तों अरब के, सॉरी आक्रमणकारी थे, अरब के आक्रमणकारी थे, अरब के रहने वाले थे। अरब जनरल के डैश ने 711 ईस्वी में सिंध पर विजय प्राप्त की, जो खलीफा के डोमेन का एक हिस्सा बन गया। मोहम्मद बिन कासिम। अगला क्वेश्चन है, सुल्तान महमूद कहाँ के शासक थे? गजनी के। चंगेज खान का मूल नाम क्या था? तेमुचिन। मोहम्मद गौरी की सेना और पृथ्वीराज चौहान के बीच दो बार युद्ध हुआ, जिसमें डैश की दूसरी लड़ाई पृथ्वीराज चौहान हार गए और उनके राज पर कब्जा कर लिया गया। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, तराइन।
तराइन का प्रथम युद्ध डैश के बीच लड़ा गया था। मोहम्मद बिन गौरी और पृथ्वीराज चौहान के बीच। पृथ्वीराज चौहान और मोहम्मद गौरी ने डैश की लड़ाई लड़ी थी। इसका राइट आंसर हो जाएगा तराइन की लड़ाई। सूची वन को सूची दो के साथ मिलान कीजिए और नीचे दिए कोट से, से सही उत्तर का चयन कीजिए। इसका मिलान करेंगे दोस्तों सूची वन सूची टू। चंदावर का युद्ध, चंदावर का युद्ध दोस्तों ये हुआ था ग्यारह सौ चौरानवे में। तैमूर लंग का आक्रमण ये हो गया था दोस्तों तेरह सौ अंठानवे में। तालीकोटा का युद्ध ये पंद्रह सौ पैंसठ में और घाघरा का युद्ध ये पंद्रह सौ उनतीस में। अगला क्वेश्चन देखेंगे, दास वंश की स्थापना किसने की थी? तो दास वंश की स्थापना दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए कुतुबुद्दीन ऐबक ने। निम्नलिखित में से दिल्ली सल्तनत का सही क्रम क्या है? गुलाम, खिलजी, तुगलक, लोदी। सल्तनत शासक गयासुद्दीन बलबन ने किस अवधि के दौरान दिल्ली पर कब्जा कर यहाँ शासन किया था? बारह सौ छियासठ से बारह सौ सतासी। अल बरूनी ने अपनी पुस्तक किताब उल हिंद यानी मिल मकाला किस भाषा में लिखी थी? इसका राइट आंसर हो जाएगा अरबी। इनमें से किसकी मृत्यु चौगान खेलने के दौरान हुई थी? कुतुबुद्दीन ऐबक की। डैश ने नौरोज नामक प्रसिद्ध फारसी त्यौहार की शुरुआत की। इसका राइट आंसर हो जाएगा गयासुद्दीन बलबन। कुतुब मीनार के पास स्थित कौन सी मस्जिद के बारे में यह माना जाता है कि वह दिल्ली में बनने वाली पहली मस्जिद थी? इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी कुबत उल इस्लाम मंदिर। ग्यारह सौ चौरानवे के चंदावर के युद्ध में मोहम्मद गौरी ने किसे हराया था? जयचंद को। भारत पर शासन करने वाले पहला मुस्लिम वंश कौन सा था? इसका राइट आंसर हो जाएगा गुलाम वंश। किस शताब्दी में दिल्ली का कुतुब मीनार बनाया गया था? बारहवीं शताब्दी में। दिल्ली सल्तनत में दीवान ए अर्ज विभाग की स्थापना किसने की? बलबन ने। कुतुब मीनार का नाम सूफी संत डैश के नाम पर रखा गया था, बख्तियार काकी के नाम पर। कुतुब मीनार जो दुनिया की सबसे ऊंची ईंटों की मीनार है, इसका निर्माण ग्यारह सौ तिरानवे में दिल्ली सल्तनत के किस संस्थापक के आदेशों के तहत किया गया था? कुतुबुद्दीन ऐबक।
कुतुबुद्दीन ऐबक और रजिया डैश राजवंश से संबंधित थे। ममलुक। भारत में सिजदा प्रथा किसने शुरू की है? शुरू की थी, इसका राइट आंसर हो जाएगा ग्या ग्यासुद्दीन बलबन। नीचे दिए गए शासकों का सही कालक्रमानुक्रम क्या है? इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों मोहम्मद गजनबी, मोहम्मद गौरी, इसके बाद चंगेज खान और लास्ट में तैमूर। इसका right answer option number C हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही नहीं है? अल-बरेनू ने सूफी मत के ईश्वरीय प्रेम की पहचान भगवत गीता के समांतर परिच्छेदों में स्वली स्वविलोपन के स्वरूप में की, ये सही है। अल-बरेनू के अनुसार आत्मा संबंधी सूफी सिद्धांत पतंजलि के योग सूत्र के सिद्धांत के समान थे, ये भी सही है। सूफी मत पर हठ योग के अमृत कुंड का अस्थायी प्रभाव पाया जाता है, ये भी सही है। योगी के साथ, योगियों के साथ हजवीरी का संवाद यह दर्शाता है कि वह मानव शरीर के विभाजन के उनके सिद्धांत से प्रभावित था, ये गलत है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, अजमेर में ढाई दिन का झोपड़ा किसने बनवाया था? इसका राइट आंसर हो जाएगा कुतुबुद्दीन ऐबक ने। अढ़ाई दिन का झोपड़ा क्या है? मस्जिद। इल्तुतमिश ने सल्तनत की राजधानी के रूप में किसे स्थापित किया? दिल्ली को। दिल्ली के प्रथम प्रभुता संपन्न इल्तुतमिश को किस उपनाम से जाना जाता है? गुलामों का गुलाम। दिल्ली स्थित कुतुब मीनार में कितनी मंजिल है? इसका राइट आंसर हो जाएगा पाँच मंजिल। नियमित मुद्रा जारी करने वाला पहला, सॉरी, नियमित मुद्रा जारी करने वाला और दिल्ली को अपने साम्राज्य की राजधानी घोषित करने वाला प्रथम सुल्तान कौन था? इल्तुतमिश। दिल्ली सल्तनत की पहली महिला शासिका रजिया सुल्तान किस राजवंश से संबंधित थी? दास यानी गुलाम राजवंश से। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी एक विशिष्टता एकता व्यवस्था की नहीं है? इसका राइट आंसर हो जाएगा एकता एक राजस्व एकत्रित करने की व्यवस्था है, ये है। सियासतनामा एकता व्यवस्था की जानकारी का स्रोत था, ये भी सही है। एकता से एकत्रित राजस्व सीधा सुल्तान के खाते में जाता था, ये नहीं है, मतलब ये गलत है। उसके बाद मुक्ति को एकता से एक, एकत्रित राजस्व से सैनिक रखने पड़ते थे, ये सही है।
निम्नलिखित में से किस शासक ने दीवान ए अमीर कोही विभाग की स्थापना की थी? मोहम्मद बिन तुगलक। निम्नलिखित में से कौन भारत की प्रथम महिला शासिका थे? रजिया सुल्तान। निम्नलिखित में से किसने दिल्ली की सल्तनत पर राज नहीं किया था? इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी, गौरी वंश ने ये दिल्ली की सल्तनत पर राज नहीं किया था। इसके अलावा गुलाम वंश, सैयद वंश और खिलजी वंश ये सारे किए थे। हौज ए सुल्तानी एक डैश है, बड़ा जलाशय है। किस सुल्तान ने जमीन में फसल की नपाई का आधा राजस्व के रूप में दावा किया? इसका राइट आंसर हो जाएगा अलाउद्दीन खिलजी ने। सल्तनत काल के दौरान भूमि वितरण और प्रशासनिक प्रणाली का एक अद्भुत प्रकार विकसित हुआ था जिसे डैश कहा गया, इक्तादरी। अगला क्वेश्चन है, डैश खिलजी वंश का प्रथम शासक था? जलालुद्दीन फिरोज खिलजी। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने अपने सैनिकों के लिए सैन्य यानी गैरिसन शहर सिरी का निर्माण किया? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, अलाउद्दीन खिलजी। अगला क्वेश्चन है, अलाउद्दीन खिलजी के निम्न सेनाध्यक्षों में से कौन तुगलक वंश का प्रथम सुल्तान बना? गाजी मलिक। अलाउद्दीन खिलजी के आक्रमण के समय देवगिरी का शासक कौन था? रामचंद्र देव। अगला क्वेश्चन है, अलाउद्दीन की अलाउद्दीन खिलजी की बाजार नीति के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। उपर्युक्त कथनों में से कौन सा या से सही है? ये सही चुन रहा है दोस्तों। दुकानदार और कीमतों को सस्ती शक्ति से नियंत्रित करने के लिए उसने बाजार को शहना नामक उच्च अधिकारी के नियंत्रण में रखा, ये सही है। सस्ते खाद्यान्न की नियमित पूर्ति सुनिश्चित करने के लिए उसने आदेश दिया कि दोआब क्षेत्र से भू राजस्व का सीधा भुगतान राज्य को किया जाए, ये भी सही है। इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, एक और दो दोनों सही है। निम्न में से किस सुल्तान ने बाजार सुधार लागू किए थे? अलाउद्दीन खिलजी। तेरहवीं शताब्दी में बख्तियार खिलजी ने बंगाल के किस राजा को पराजित किया था? लक्ष्मण सेन को। अलाई दरवाजे का निर्माण किसने किया था? फिरोज शाह तुगलक ने। हजार दिनार किसे कहा जाता था? मलिक काफूर को। अगला क्वेश्चन है, एक नए कर विभाग दीवाने मुश्क मुश्तक राज का गठन किस सुल्तान ने किया था? अलाउद्दीन खिलजी ने।
किस शासक ने दाग तथा हुलिया प्रथा का प्रचलन किया? खिलजी। अगला क्वेश्चन है, किस शासक ने अपना उल्लेख अपने सिक्कों पर सिकंदर द्वितीय के रूप में कराया था? इसका राइट आंसर हो जाएगा अलाउद्दीन खिलजी। अमीर खुसरो का जन्म कहाँ हुआ था? मध्य प्रदेश में, सॉरी उत्तर प्रदेश में। इसका राइट आंसर हो जाएगा उत्तर प्रदेश। अमीर खुसरो का जन्म कहाँ हुआ था? Uttar Pradesh. Option number C इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। किस इतिहासकार ने आठ सुल्तानों का काल देखा था? वर्णी। किस ने पद्मावत की रचना की थी? जयसी। अगला क्वेश्चन है, खुसरो खां की हत्या कर किसने दिल्ली सल्तनत पर तुगलक वंश की नींव डाली थी? गाजी मलिक। निम्नलिखित में से किसने चिंतामणि भट्ट द्वारा रचित ग्रंथ शोक सप्ती सप्तति का फारसी में अनुवाद कर उसका नाम तूतीनामा रखा? इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ख्वाजा जियाउद्दीन नक्शवी। अगला क्वेश्चन है, मध्यकालीन भारत में शब्द फनम किसे निर्दिष्ट करता है? सिक्के को। मोहम्मद बिन तुगलक ने कौन सा सामाजिक कार्य किया? सती प्रथा पर रोक। अगला क्वेश्चन है, प्रसिद्ध कवि अमीर खुसरो किसके दरबार में रहता था? ऐबक के, कुतुबुद्दीन ऐबक के दरबार में। अगला क्वेश्चन देखेंगे, अमीर खल ख्याल एक अरबी उपाधि है जिसका अनुवाद सामान्यतः कमांडर ऑफ the faithful या लीडर ऑफ द फेथफुल के रूप में किया जाता था। निम्न में से किसे यह उपाधि प्रदान की गई थी? जमाल उद दीन याकुत को। अगला क्वेश्चन है, रानी पद्मावती का संबंध किस शहर से है? चित्तौड़गढ़ से। मोरक्को का प्रसिद्ध यात्री इब्न बतूता किस काल में भारत आया था? दिल्ली सल्तनत। इब्न बतूता के भारत आने पर दिल्ली सल्तनत का शासक कौन था? मोहम्मद बिन तुगलक। अगला क्वेश्चन है, बहमनी राज की स्थापना की थी अलाउद्दीन हसन बहमन शाह यानी हसन गंगू ने। दिल्ली के किस सुल्तान ने सबसे अधिक नहरों का निर्माण किया था? फिरोज शाह तुगलक ने। मध्यकालीन यात्री एवं लेखक इब्न बतूता किस देश का निवासी था? मोरक्को का। गाजी मलिक किस वंश का संस्थापक था? तुगलक का, तुगलक वंश के। अगला क्वेश्चन है, कृषि को समुन्नत करने के लिए नहर खुदवाने के संदर्भ में तेरहवीं शताब्दी का निम्नलिखित में से पहला शासक होने का श्रेय किसे दिया जाता है? गयासुद्दीन तुगलक को। अगला क्वेश्चन है, मोहम्मद बिन तुगलक को किस उपनाम से जाना जाता है? मनियारों का राजकुमार के उपनाम से।
सूची वन को सूची दो से सुमेलित कीजिए और सूचियों के नीचे दिए गए कोड से सही उत्तर का चयन कीजिए। सूची वन, सूची टू। रणथंभौर ये हो जाएगा दोस्तों आपके हमीर देव। अगला है चित्तौड़गढ़, चित्तौड़, चित्तौड़ हो जाएगा राणा रतन सिंह। देवगिरी, देवगिरी हो जाएगा दोस्तों राजा राय रामचंद्र और गुजरात कर्णदेव। इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन है, आगरा शहर का संस्थापक कौन था? सिकंदर लोदी। दिल्ली के किस सुल्तान ने ब्राह्मणों पर जजिया कर लगाया था? इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B Firoz Shah Tughlaq. Bharat के किस मध्यकालीन शासक ने इक्ता व्यवस्था प्रारंभ किया था? इसका राइट आंसर हो जाएगा इल्तुतमिश। कुतुब मीनार का निर्माण किसने पूरा करवाया था? फिरोज शाह तुगलक। अगला क्वेश्चन है, दिल्ली सल्तनत का सबसे बड़ा विस्तार किसके शासनकाल में देखा गया? इसका राइट आंसर हो जाएगा मोहम्मद बिन तुगलक। चौदहवीं शताब्दी के दौरान भारत में किसने सोने व चांदी की नियमित मुद्राओं के स्थान पर सस्ती धातुओं से निर्मित सांकेतिक मुद्रा यानी टोकन करेंसी का उपयोग शुरू किया था? इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B Muhammad bin Tughlaq. भारतीय इस्लामी शिल्पकला जो कुतुब मीनार एवं अलाई दरवाजा जैसे स्मारकों में दृष्टिगोचर है, भारत के किस युग से संबंधित है? दिल्ली सल्तनत से। इब्राहिम लोदी 1526 में पानीपत की पहली लड़ाई में डैश के द्वारा मारा गया था, बाबर के द्वारा। पुस्तक तहकीक मालिल हिंद किसने लिखी है? अल बरूनी ने। अगला क्वेश्चन है, डैश के बीच की अवधि को दिल्ली सल्तनत की अवधि के रूप में जाना जाता है। 1206 ईस्वी और 1526 ईस्वी। सिकंदर लोदी किस उपनाम से अपनी कविताओं की रचना करता था? गलरूखी। सल्तनत काल में दीवान ए अमीर कोही विभाग निम्नलिखित में से किससे संबंधित था? कृषि से। किस मध्ययुगीन सुल्तान को आगरा शहर की नींव डालने एवं उसे सल्तनत की राजधानी बनाने का श्रेय जाता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा सिकंदर लोदी को। निम्नलिखित सल्तनत शासकों में से कौन अफगान मूल के थे? इसका राइट आंसर हो जाएगा लोदी। लोदी वंश का अंतिम शासक कौन था? लोदी वंश का अंतिम शासक इब्राहिम लोदी था। नई फारसी काव्य शैली सबक ए हिंदी या हिंदुस्तानी शैली के जन्मदाता थे अमीर खुसरो। निम्नलिखित में से कौन सही सुमेलित नहीं है?
दाम ताम्र की मुद्रा, ये सही है। देसाई राजस्व अधिकारी सही है। दीवान प्रांतीय राजस्व का प्रमुख, ये सही है। जरिया एक प्रकार का कर, ये गलत है। जरीब एक प्रकार का कर, ये सही नहीं है, ये गलत है। सल्तनत काल में कौन से मानक सिक्के प्रचलित थे? टंका, जीतल, ससगनी, ये सभी। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। सैयद वंश की स्थापना किसने की थी? सैयद वंश की स्थापना खिज्र खान ने की थी। निम्नलिखित दिल्ली के सुल्तानों में से किसने उत्तर भारत में कई शहरों की स्थापना की? फिरोज शाह तुगलक। निम्नलिखित में से किस सुल्तान ने सती प्रथा रोकने का प्रयास किया? सती प्रथा रोकने का प्रयास मोहम्मद बिन तुगलक ने किया। भारत में तुगलक वंश के बाद कौन सा वंश शासन में आता है? सैयद वंश। अगला क्वेश्चन देखेंगे। सल्तनत काल में निम्नलिखित में से किस कला की उन्नति सर्वाधिक हुई? स्थापत्य कला के। आइन उल मुल्क मुल्तानी ने इनमें से किस शासक के अधीन सेवा नहीं की थी? अलाउद्दीन खिलजी ने की थी, मोहम्मद बिन तुगलक ने की थी, फिरोज तुगलक ये भी किए थे, इल्तुतमिश ये नहीं किए थे। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसे तोता ए हिंद कहा गया है? तोता ए हिंद अमीर खुसरो को कहा गया है। टोपरा तथा मेरठ से दो अशोक स्तंभ लेख दिल्ली किसके द्वारा लाए गए थे? इसका राइट आंसर हो जाएगा फिरोज शाह तुगलक। सल्तनत काल में अमीरों का स्वर्णकाल कहा जाता है लोदी काल को। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन फारसी का प्रथम कवि था जिसने अपनी कविता में भारतीय पर्यावरण को चित्रित किया? अमीर खुसरो। तैमूर ने किस वर्ष में भारत पर आक्रमण किया? तेरह सौ अंठानवे में। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा यात्रावृत्त मोहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल के बारे में गहरी जानकारी प्रदान करता है? इब्न बतूता का रिहला। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित कथनों पर विचार करिए। उपर्युक्त स्मारकों के नियोजन का सही कालक्रमानुक क्रम निम्न में से कौन सा सही है? तो पहले हो जाएगा दोस्तों कुतुब मीनार, उसके बाद आपके होंगे तुगलकाबाद किला, लोधीबाद गार्डन में बड़ा गुंबद, लास्ट में फतेहपुर सीकरी। इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी 3124। अगला क्वेश्चन है, किस सम्राट ने अपनी राजधानी दिल्ली से दौलताबाद स्थानांतरित की थी? मोहम्मद बिन तुगलक ने। तौल की सबसे छोटी इकाई कौन सी है? तौल की सबसे छोटी इकाई रत्ती है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, काकतीय राजवंश का अंत निम्नलिखित में से किसके द्वारा किया गया?
दिल्ली सल्तनत के द्वारा किया गया। निम्न में से कौन गोलरुखी के उपनाम से कविताएं लिखा करता था? इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों option number D, Sikandar Lodi. Jaunpur राज्य का अंतिम शासक कौन था? हुसैन शाह। नहर निर्माण करने वाला दिल्ली का प्रथम सुल्तान कौन था? इसका राइट आंसर हो जाएगा गयासुद्दीन तुगलक। अगला क्वेश्चन देखेंगे, दिल्ली सल्तनत की दरबारी भाषा कौन सी थी? फारसी। दिल्ली के किस सुल्तान को इतिहासकारों ने विरोधों का मिश्रण बताया था? मोहम्मद बिन तुगलक। इनाम भूमि किसे दी जाती थी? इनाम भूमि धार्मिक और विद्वान व्यक्तियों को दी जाती थी। पंजाब में हिंदू शाही राजवंश को किसने स्थापित किया? कलक कलड़। अलबरेनू द्वारा रचित पुस्तक किताब उल हिंद में किन विषयों की समीक्षा की गई है? इसका राइट आंसर हो जाएगा भारतीय दर्शन, भारतीय इतिहास, भूगोल, गणित एवं खगोल विज्ञान, इनमें से सभी। Right answer option number D हो जाएगा, इनमें से सभी। दिल्ली पर शासन करने वाले वंशों का सही क्रम है। इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों गुलाम, खिलजी, तुगलक, सैयद, लोदी। इसका right answer option number A हो जाएगा एक दो तीन चार। सल्तनत काल के समय भू राजस्व का सर्वोत्तम ग्रामीण अधिकारी था चौधरी। दोस्तों अब हम लोगों का टॉपिक होने वाला है मुगल काल। इसका पहला क्वेश्चन है, बाबर ने इब्राहिम लोदी को कब हराया था? 1526 में। बाबर का वास्तविक नाम क्या है? जहीर उद दीन। अगला क्वेश्चन है, मुगल साम्राज्य का संस्थापक कौन है? बाबर। खानवा का युद्ध वर्ष डैश में लड़ा गया था? 1527 में। खानवा का युद्ध डैश के बीच लड़ा गया था? बाबर और राणा सांगा के बीच। बाबर ने भारत पर किस वर्ष ईस्वी में आक्रमण किया था? इसका राइट आंसर हो जाएगा 1519 ईस्वी में। तुजुक ए बाबरी किस भाषा में लिखी गई थी? तुर्की में। मुगल वंश के पहले सम्राट बाबर ने अपनी देशीय भाषा चगताई तुर्किक में अपनी आत्मकथा लिखी है। इस पुस्तक का नाम क्या है? बाबर नामा। बाबर ने तुलुगमा नीति का प्रयोग सर्वप्रथम किस युद्ध में किया था? पानीपत के प्रथम युद्ध में। बाबर ने किस युद्ध को जीतने के बाद कलंदर की उपाधि धारण की थी? पानीपत के प्रथम युद्ध के बाद। बाबर की मजार कहाँ स्थित है? काबुल में। बिहार तथा बंगाल की संयुक्त सेना को बाबर ने कहाँ हराया था? घाघरा में।
हुमायूं के उत्तराधिकारी डैश का जन्म हुमायूं के निर्वासन काल में हुआ था और वह उत्तराधिकारी जब तेरह वर्ष का था तब उसके पिता की मृत्यु हो गई थी। अकबर। हुमायूं का मकबरा कहाँ स्थित है? दिल्ली में। मुगल सत्ता की पुनर्स्थापना हुमायूं ने कब की? 1555 से 1556 ईस्वी में। हुमायूं दिल्ली में हुमायूं का मकबरा किसने बनवाया? हाजी बेगम ने। हुमायूं नामा की रचयिता निम्नलिखित में से कौन थे? गुलबदन बेगम। शेरशाह ने दिल्ली में किस स्मारक का निर्माण करवाया? पुराना किला, किला ए कोहना मस्जिद का। अगला क्वेश्चन है, बिहार राज्य के सासाराम शहर में निम्नलिखित किस प्राचीन सम्राट का मकबरा स्थित है? शेरशाह सूरी का। शेरशाह सूरी का उत्तराधिकारी था इस्लाम शाह। शेरशाह द्वारा शुरू किए गए चांदी के सिक्कों को डैश के रूप में मुगलों ने भी जारी रखा था। रुपया रुपया। कन्नौज की लड़ाई में शेरशाह सूरी द्वारा हुमायूं को डैश में पराजित किया गया था 1540 ईस्वी में। अगला क्वेश्चन है, इसमें से किसने अपने साम्राज्य को संगठित एवं मजबूत बनाने के लिए सिंधु घाटी से लेकर बंगाल में स्थित सोनार घाटी तक शाही यानी रॉयल सड़क का निर्माण कराया था, जिसका नाम ब्रिटिश काल के दौरान बदलकर जीटी रोड कर दिया गया था? इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B, Sher Shah Suri. Sher Shah Suri अथवा शेर खां का असली नाम क्या था? फरीद खां। इनमें से किसे खान ए खाना की उपाधि से सम्मानित किया गया था? अब्दुल रहीम को। अकबर के शासन में महाभारत का फारसी भाषा में अनुवाद किया गया था, वह किस नाम से जाना जाता है? रज़मनामा के नाम से। अकबर के दरबार में सुलेखकार का नाम क्या है जिसे जरी कलम या स्वर्ण कलम के नाम से सम्मानित किया गया था? इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C, Mohammad Hussain. इनमें से कौन अकबर के दरबार में चित्रकार नहीं थे? दसवंत थे, अब्दुल समद थे, कल्याण दास नहीं थे, वसावान थे। पानीपत की द्वितीय लड़ाई किन दो सेनाओं के बीच लड़ी गई थी? अकबर तथा हेमू के बीच। अकबरनामा और आइन ए अकबरी डैश द्वारा लिखित है, अबुल फजल द्वारा। मेधावी राजस्व अधिकारी टोडरमल ने किसके अधीन सेवा की थी? अकबर। अकबर डैश वर्ष की आयु में सम्राट बना, उन्नीस वर्ष। अकबर तेरह वर्ष की आयु में दोस्तों सम्राट बना था।
अकबर डैश वर्ष की आयु में सम्राट बना, यह तेरह वर्ष की आयु में सम्राट बना था। अगला क्वेश्चन है, अकबर ने सर्वप्रथम किस राजपूताना राज्य में वैवाह वैवाहिक संबंध स्थापित किया था? कछवाहों से। हल्दीघाटी के युद्ध में महाराणा प्रताप की सेना के सेनापति कौन थे? हकीम खान। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस स्थान पर अकबर को हुमायूं की मृत्यु की सूचना मिलने पर राजगद्दी पर बैठाया गया था? कलानौर। अकबर के शासनकाल में दक्कन में निम्न पद्धतियों में से कौन सा भू राजस्व वसूली का प्रचलित आधार था? हल की संख्या। इनमें से कौन सम्राट अकबर के शासन में राजस्व मंत्री थे? टोडरमल। डैश बैरम खां का बेटा था जिसने अकबर के दरबार में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। अबुल अब्दुल रहीम खान ए खाना। अकबर कब सम्राट बना था? पंद्रह सौ छप्पन ईस्वी में। अकबर के दीन ए इलाही किस वर्ष में प्रारंभ किया? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी पंद्रह सौ बिरासी ईस्वी में। हमीदा बानो बेगम डैश की माँ थी, सम्राट अकबर की माँ थी। अकबर की प्रशासनिक सीट थी, इसका राइट आंसर हो जाएगा दिल्ली। मुगल शासक अकबर का जन्म डैश में हुआ था, अमरकोट में। सेना को मजबूत करने के लिए डैश ने मनसबदारी प्रथा शुरू की। अकबर ने। निम्नलिखित में किस किले का निर्माण अकबर के राजकाल में नहीं कराया गया था? दिल्ली के लाल किला का नहीं कराया गया था। इसके अलावा आगरा का किला, इलाहाबाद का किला और लाहौर का किला, ये सब का कराया गया था। गुजरी महल किसने बनाया था? मानसिंह। अकबर के शासनकाल के लिए एक महत्वपूर्ण स्रोत तारीख ए अकबरी पारसी भाषा के इन विद्वानों में से किसके द्वारा लिखी गई थी? इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A Arif Kandahari. Buland Darwaza कहाँ स्थित है? उत्तर प्रदेश में। अकबर के बाद सत्ता संभालने वाले उनके पुत्र सलीम को डैश का खिताब मिला, जिसका अर्थ है विश्व विजेता, जहांगीर का। अगला क्वेश्चन है, अकबर के शासनकाल में किस पुस्तक का अनुवाद द रजमनामा यानी युद्ध की युद्ध की पुस्तक के रूप में किया गया था? महाभारत। शेख सलीम चिश्ती का मकबरा इनमें से किस शहर में स्थित है? फतेहपुर सीकरी में।
अकबर का जन्म किस राजपूत राजा के महल में हुआ था? राजा वीरसाल। किस राजपूत शासक ने मुगलों के विरुद्ध निरंतर स्वतंत्रता का संघर्ष जारी रखा और समर्पण नहीं किया? मारवाड़ के राव चंद्रसेन। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसे अकबर ने स्वयं मारा था? आदम खान को। उस अंग्रेज का नाम बताइए जिसने गुजरात में व्यापार करने के लिए अकबर से फरमान प्राप्त करने की चेष्टा की। Ralph Finch. फिंच। अगला क्वेश्चन है, अकबर के समकालीन किस मुगल इतिहासकार ने अकबर को इस्लाम का दुश्मन बताते हुए आरोपों की सूची तैयार की थी? बदायूनी। अकबर ने दहशाला प्रथा की शुरुआत की 1580 में। दीन ए इलाही धर्म को स्वीकारने वाला एकमात्र हिंदू राजा था बीरबल। भारत में बीबी का मकबरा स्थित है औरंगाबाद में। किस मुगल शासक ने तंबाकू के प्रयोग का निषेध किया? जहांगीर। जहांगीर ने निम्न में से किस दुर्ग में शरण ली थी? ओरछा में। निम्नलिखित में से कौन एक जहांगीर का पुत्र था? खुसरो मिर्जा। अगला क्वेश्चन है, निम्न विदेशी यात्रियों में से किसने जहांगीर के शासनकाल में भारत की यात्रा की थी? फ्रांसिस्को प्लेटर पेलेट। अगला क्वेश्चन है, नूर जहां किस मुगल शासक की पत्नी थी? जहांगीर की। निम्नलिखित में से कौन वर्ष 1615 ईस्वी में जहांगीर के दरबार में ब्रिटिश शासक जेम्स प्रथम का राजदूत था? इसका राइट आंसर हो जाएगा सर थॉमस रो। जहांगीर ने थॉमस रो को कहाँ मिलने का अवसर दिया था? अजमेर में। जहांगीर की निम्नलिखित पत्नियों में से किसने आत्महत्या की थी? मेहरुन्निसा बेगम। जहांगीर ने किसके हत्यारे को पुरस्कृत किया था? वीर सिंह बुंदेला के हत्यारे को। अगला क्वेश्चन है, मुमताज महल का वास्तविक नाम क्या था? अर्जुमंद बानो बेगम। अगला क्वेश्चन है, शाहजहां ने मुगल साम्राज्य की राजधानी आगरा के स्थान पर कहाँ स्थानांतरित की किया? इसका राइट आंसर हो जाएगा दिल्ली। किस मुगल बादशाह ने इलाही संपत्ति के स्थान पर हिजरी संपत्ति चलाया था? शाहजहां।
मुगल सम्राट जहांगीर ने कैप्टन हॉकिंस को किस उपाधि से सम्मानित किया था? अंग्रेज खां। यूरोपीय चित्रकारी का प्रवेश किसके दरबार में हुआ? अकबर के दरबार में। अगला क्वेश्चन है, राजकुमार खुर्रम आगे चलकर सम्राट डैश कहलाया। इसका राइट आंसर हो जाएगा शाहजहां कहलाया। दिल्ली के लाल किले का निर्माण किसने करवाया था? शाहजहां ने। मुगल शासन में तांबे का सिक्का कहलाता था दाम। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन जिंदा पीर के नाम से जाना जाता था? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी औरंगजेब। दारा शिकोह को किस स्थान पर दफनाया गया था? दिल्ली में। निम्नलिखित युद्धों को कालक्रमानुक्रम में व्यवस्थित कीजिए और नीचे दिए गए कूटों में सही उत्तर का चयन कीजिए। पहले हो जाएगा दोस्तों बिलग्राम का युद्ध, उसके बाद शरनाल का युद्ध, धर्मत का युद्ध, जजाऊ का युद्ध। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए दो एक तीन चार। अधोलिखित में कौन एक दारा शिकोह की रचना है? मजमुल बहरीन। निम्नलिखित में से कौन मुगल दरबार के साथ राजकुमार दारा शिकोह के चिकित्सक के रूप में जुड़ा था? फ्रांसवा वर्नियर। शाहजहां ने किस वर्ष दक्षिण भारत के अहमदनगर पर आक्रमण किया था? 1633 ईस्वी में। डैश को उसकी शेष जिंदगी के लिए औरंगजेब ने कैद कर दिया। इसका राइट आंसर हो जाएगा शाहजहां। सुप्रसिद्ध कोहिनूर हीरा शाहजहां को किसने उपहार में दिया था? इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी मीर जुमला। मनसबदार जिन्हें मुद्रा के रूप में वेतन दिया जाता था उन्हें कहा जाता था अमीर। शाहजहांनामा के लेखक कौन है? इनायत खान। निम्नलिखित में से किस शासक ने शाहरुखी नामक चांदी का सिक्का चलाया? बाबर। मुगल दरबार में मेधावी पुरुषों को दिया जाने वाला पुरस्कार जो कि सम्मान स्वरूप एक वस्त्र के पहनाए जाने के रूप में होता था, जिसे सभी सम्राट पहना करते थे, का नाम क्या है? इसका राइट आंसर हो जाएगा खिलअत। निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? पुस्तकें लेखक तबकात ए नासिरी, मिनहाज उल सिराज, जस जानी ये सही है। तारीख ए फिरोज शाही, शम्स ए सिराज अफी ये गलत है। तुगलक नामा अमीर खुसरो ये सही है। हुमायूं नामा गुलबदन बेगम ये भी सही है।
निम्नलिखित में से किसने फतेहपुर सीकरी के पंचमहल का निर्माण करवाया था? अकबर। पंद्रह में मुगल सेनाओं से लड़ते हुए गढ़ कटघना का बचाव करने के दौरान किस रानी की मृत्यु हो गई? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, रानी दुर्गावती की। दिल्ली की मोती मस्जिद किस मुगल शासक ने बनाई थी? औरंगजेब ने। डैश को उसकी शेष जिंदगी के लिए औरंगजेब ने कैद कर दिया। शाहजहां। ताजमहल के वास्तुकार कौन थे? उस्ताद अहमद लाहौरी। लाहौर में बादशाही मस्जिद का निर्माण किसने करवाया था? औरंगजेब ने। सत्रह सौ उनचालीस का करनाल का युद्ध नादिर शाह और किसके बीच में लड़ा गया था? इसका राइट आंसर हो जाएगा मोहम्मद शाह के बीच। अगला क्वेश्चन है, मध्यकालीन भारत के दौरान लिखी गई किताब गीत गोविंद के लेखक कौन हैं? जयदेव। अली कुली सलीम और अबू तालिब कलीम डैश के शासनकाल के दौरान महत्वपूर्ण कवि थे। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, शाहजहां। निम्न में से किस वंश के शासकों को सुल्तान नहीं कहा जाता था? मुगल के शासकों को सुल्तान नहीं कहा जाता था। इसके अलावा लोदी, खिलजी और तुगलक के शासकों को सुल्तान कहा जाता था। अगला क्वेश्चन देखेंगे, मुगल प्रशासन के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प मनसबदारी प्रथा की विशेषताओं से संबंधित है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, जात सवार। निम्नलिखित में से मुगल सम्राटों जिन्होंने भारतीय उपमहाद्वीप पर शासन किया था का उल्टा सही अनुक्रम यानी अंतिम से पहले कौन सा है? बहादुर शाह द्वितीय, औरंगजेब, शाहजहां, अकबर। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन सी जोड़ी मुगल कालीन इमारत एवं स्थान सुमेलित नहीं है? शेरशाह का मकबरा सासाराम सही सुमेलित है। हुमायूं का मकबरा दिल्ली सही है। जहांगीरी महल बुरहानपुर ये गलत है। बुलंद दरवाजा फतेहपुर सीकरी ये सही है। ताजमहल के सुलेखक यानी कैलीग्राफर डैश ने सोलह सौ अड़तालीस ईस्वी में इसकी रचना की और पूरा किया। इसका राइट आंसर हो जाएगा अमानत खां सिराजी। निम्नलिखित में से किस मुगल शासक ने संगीत और नृत्य पर प्रतिबंध लगाया था? औरंगजेब। शाहजहां ने दारा शिकोह को कौन सी उपाधि दी थी? शाह बुलंद इकबाल की। औरंगजेब के किस पुत्र ने विद्रोह करके राजपूतों के विरुद्ध अपने पिता की स्थिति दुर्लभ कर दी थी? इसका राइट आंसर हो जाएगा अकबर शाह द्वितीय।
औरंगजेब ने किस सिख गुरु की हत्या कर दी? इसका राइट आंसर हो जाएगा गुरु तेगव तेग बहादुर की। औरंगजेब के राज दरबार में निम्नलिखित में से किसकी संख्या सर्वाधिक थी? हिंदू सेनापतियों की। मुगल सम्राट औरंगजेब निम्नलिखित में से कौन सा वाद्य यंत्र बजाने में निपुण था? वीणा। आलमगीर किस मुगल सम्राट की उपाधि थी? इसका राइट आंसर हो जाएगा औरंगजेब की। लाहौर में बादशाही मस्जिद का निर्माण किसने करवाया? औरंगजेब ने। दोस्तों, अब हम लोगों का अगला टॉपिक होने वाला है विजयनगर साम्राज्य एवं आधुनिक भक्ति आंदोलन। हमारा पहला क्वेश्चन है, विजयनगर राज्य की स्थापना की थी हरिहर और बुक्का ने। विजयनगर साम्राज्य का प्रथम राजवंश क्या था? संगम वंश। विजयनगर साम्राज्य की स्थापना किस वर्ष हुई? तेरह सौ छत्तीस ईस्वी में। देवराय द्वितीय ने निम्नलिखित में से कौन सी उपाधि धारण की? गज बेटकर की। अगला क्वेश्चन है, तुलुव वंश का संस्थापक कौन था? वीर नरसिम्हा। कृष्णदेव राय के शासनकाल में अष्ट दिग्गज किसे कहा जाता था? इसका राइट आंसर हो जाएगा तेलुगु भाषा के आठ महाविद्वानों कवियों को। कृष्णदेव राय ने अमुक्त माल्यद नामक ग्रंथ की रचना किस भाषा में की? तेलुगु। तालीकोटा का युद्ध यानी राक्षस तंगड़ी या बनहट्टी का युद्ध लड़ा गया था। इसका राइट आंसर हो जाएगा विजयनगर और बीजापुर, अहमदनगर तथा गोलकुंडा की संयुक्त सेना के बीच। वह विदेशी यात्री कौन था जिसने तालीकोटा युद्ध में पराजय के उपरांत विजयनगर का भ्रमण किया तथा वर्णन किया था? इसका राइट आंसर हो जाएगा सीजर फ्रेडरिक। अरविडो वंश की स्थापना किसने की थी? तिरुमल ने। देवराय द्वितीय के शासनकाल में कौन विजयनगर की यात्रा पर आया था? अब्दुल रज्जाक। विजयनगर साम्राज्य के सिक्कों पर शासकों के नाम किस लिपि में मिलते हैं? नागरी लिपि में। अगला क्वेश्चन है, विजयनगर शहर किस नदी के तट पर बसा हुआ था? इसका राइट आंसर हो जाएगा तुंगभद्रा। अठवन का क्या अर्थ है? भू राजस्व विभाग। विजयनगर साम्राज्य के शासक किस देवता के नाम पर शासन करते थे? विरूपाक्ष। बहमनी राज्य की प्रथम राजधानी कौन थी? गुलबर्ग।
किस बहमनी शासक को दक्कन का नीरो कहा जाता है? अलाउद्दीन हुमायूं। बरार की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? फतेहुल्लाह इमाद शाह द्वारा। निम्नलिखित बहमन शासकों में से बीजापुर में प्रसिद्ध गोल गुंबज का निर्माण किसने किया था? इसका राइट आंसर हो जाएगा मोहम्मद आदिल शाह। सुविख्यात कोहिनूर हीरा किस खान से निकाला गया था? गोलकुंडा से। विजयनगर साम्राज्य पर सैद्धांतिक प्रहार किस युद्ध में हुआ? तालीकोटा में पंद्रह सौ पैंसठ ईस्वी में। इन यात्रियों में से कौन इटली से था और जिसने पंद्रहवीं शताब्दी में विजयनगर राज्य की यात्रा की थी? निकोलो कॉन्टी। अगला क्वेश्चन है, विजयनगर में अमर नायकों का वर्ग निम्नलिखित में से किसका संदर्भ प्रदान करता है? सेना कमांडर। निकोलो कॉन्टी कौन था? इटली का एक यात्री जिसने विजयनगर साम्राज्य की यात्रा की। कृष्णदेव राय ने किस नगर की स्थापना की? नागनपुर की। निम्नलिखित में से कौन सही सुमेलित है? इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों सही। नीचे दिए गए कोड का प्रयोग करके सही उत्तर का चयन कीजिए। यात्री देश मार्को पोलो इटली, ये सही है। इब्न बतूता मोरक्को, ये भी सही है। निकितीन रूस, ये भी सही है। सैयद अली रईस तुर्की, ये भी सही है। इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी, ये सभी। कृष्णदेव राय द्वारा निर्मित हजारा एवं विट्ठल स्वामी मंदिर किस राज्य में था? विजयनगर में। यात्रियों और उनकी राष्ट्रीयता के निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा एक युग्म सही सुमेलित नहीं है? इब्न बतूता मोरक्को, ये सही है। दुआर्ते बारबोसा पुर्तगाली, ये भी सही है। जीन बैप्टिस्ट टैवर्नियर डच, ये गलत है। निकोलाओ मानुची वेनिसियन, ये सही है। विजयनगर साम्राज्य के राजाओं द्वारा धार्मिक परियोजना के लिए उपयोग किए जाने वाले मंच चबूतरों को क्या कहा जाता था? महानवमी डिब्बा। अगला क्वेश्चन है, प्रमुख तेलुगु कवि श्रीनाथ किसके दरबार में थे? इसका राइट आंसर हो जाएगा देवराय द्वितीय के दरबार में।
इनमें से किसने कृष्ण नदी की सहायक नदी के दक्षिणी तट पर एक नए नगर की स्थापना की और उस देवता के प्रतिनिधि के रूप में अपने इस नए राज्य पर शासन करने का दायित्व लिया, जिसके बारे में माना जाता था कि कृष्णा नदी से दक्षिण की समस्त भूमि उस देवता की है? हरिहर प्रथम। सन 1800 में विजयनगर यानी हम्पी के भग्ना अवशेष को निम्नलिखित ब्रिटिश सर्वेयर और इंजीनियर द्वारा जनता की जानकारी के लिए प्रकटित यानी उद्घाटित किया गया था। इसका राइट आंसर हो जाएगा कॉलिन मैकेंजी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, विजयनगर साम्राज्य का अवशेष कहाँ मिलता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा हम्पी यानी कर्नाटक में। किसके राज्य में कल्याण मंडप की रचना मंदिर निर्माण का एक विशिष्ट अभिलक्षण था? विजयनगर की। अगला क्वेश्चन है, विजयनगर साम्राज्य के बारे में निम्न में से कौन सा कथन या से कथन सत्य है या है? इसका आंसर देख लेंगे दोस्तों। राजाओं ने भगवान विरूपाक्ष की ओर से शासन करने का दावा किया, ये सही है। साक्ष्यों ने देवताओं के साथ अपनी घनिष्ठ संलग्नता इंगित करने के लिए हिंदू सूत्र त्राण उपाधि का प्रयोग किया, ये भी सही है। सभी राजसी आदेशों पर कन्नड़, संस्कृत और तमिल में हस्ताक्षर किए जाते हैं, ये गलत है। राजसी आकृति मूर्ति अब मंदिरों में प्रदर्शित की जाती थी, ये सही है। इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी, एक, दो और चार, ये सही है। निम्नलिखित में से किन राजवंशों ने विजयनगर राज के अधिराज अधिराजत्व के अधीन शासन किया? संगम, सुलभ, तुलुव तथा अराविडो। दक्कन के निम्नलिखित में से किस रियासत से चांद बीबी संबंधित थे? अहमदनगर से। अगला क्वेश्चन है, विजयनगर का प्रसिद्ध हजारा मंदिर किसके शासनकाल में निर्मित हुआ था? कृष्णदेव राय के शासनकाल में। कृष्णदेव राय के दरबार में अष्ट दिग्गज कौन थे? आठ तेलुगु कवि। हम्पी का विरूपाक्ष मंदिर किसे समर्पित है? भगवान शिव को। हम्पी डैश का साम्राज्य की राजधानी थी। इसका राइट आंसर हो जाएगा विजयनगर। कृष्णदेव राय डैश साम्राज्य के शासक थे। इसका राइट आंसर हो जाएगा विजयनगर के। देवराय प्रथम के शासनकाल के दौरान निकोलो कॉन्टी ने डैश ईस्वी में विजयनगर का दौरा किया था। इसका राइट आंसर हो जाएगा 1420 में।
विजयनगर राजवंश के उस शासक का नाम बताइए जिसने सोलहवीं शताब्दी में शासन किया। कृष्णदेव राय। विजयनगर साम्राज्य के पहले राजा कौन थे? हरिहर प्रथम। उस इंजीनियर का नाम बताइए जो हम्पी के खंडरों को दुनिया के समक्ष लाया था। Colonel Colin Mackenzie. 1600 से 1700 की अवधि के धार्मिक शिक्षक मियां मीर किस राज्य से संबंधित थे? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, पंजाब से। संत कबीर का जन्म कहाँ हुआ था? वाराणसी में। मीराबाई कहाँ की राजपूत कुमारी थी? इसका राइट आंसर हो जाएगा मेड़ता। सूफी आंदोलन मूलतः कहाँ से प्रारंभ हुआ? फारस यानी पर्शिया से। शिवाजी के समसामयिक मराठा संत का नाम था संत तुकाराम। अगला क्वेश्चन है, गुरु नानक देव यानी सिख धर्म के प्रवर्तक का जन्म कहाँ हुआ था? तलवंडी में। डैश को अमृतसर में स्थित हर मंदिर साहिब गुरुद्वारे यानी स्वर्ण मंदिर के सुनहरे सौंदर्यीकरण के लिए जाना जाता है। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B, Ranjit Singh को। किस सिख गुरु ने स्वयं को सच्चा बादशाह कहा था? इसका राइट आंसर हो जाएगा गुरु अर्जुन देव ने। डैश एक मुस्लिम संत रहते थे जहां फतेहपुर सीकरी बनाया गया था। शेख सलीम चिश्ती। अगला क्वेश्चन है, तेलुगु कृति अमुक्ता माल्दिया का लेखक कौन था? कृष्णदेव राय। निम्नलिखित में से किसे शेख उल हिंद की पदवी प्रदान प्रदान की गई थी? इसका राइट हो, आंसर हो जाएगा शेख सलीम चिश्ती को। निम्नलिखित में से कौन इस्लाम से प्रभावित था? नामदेव। चैतन्य महाप्रभु किस संप्रदाय से संबद्ध संबद्ध थे? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, वैष्णव। भक्ति आंदोलन का प्रारंभ किसके द्वारा किया गया था? अलवार संतों द्वारा। निम्न में से रामानंद के शिष्य नहीं थे। नरहरि थे, रैदास थे, कबीर थे, तुलसीदास नहीं थे। कबीरदास जी का ग्रंथ बीजक कितने भागों में है? तीन भागों में। साखी शब्द रामायणी किस ग्रंथ के भाग हैं? बीजक के। अलवर संतों में से कौन एक महिला संत थी? अंडाल। अगला क्वेश्चन है, अद्वैतवाद के जनक कौन थे? शंकराचार्य। अब दोस्तों हम लोगों का अगला टॉपिक होने वाला है जिसका नाम है मराठा और मुगलों का पतन। इससे रिलेटेड क्वेश्चंस को देखेंगे।
बहादुर शाह प्रथम ने नहीं किया सती प्रथा का समर्थन। इसके अलावा जजिया का अंत, शाहू की रिहाई, राज दरबार में फिर से होली खेलने की शुरुआत, ये सारे बहादुर शाह प्रथम ने किया था, सिर्फ सती प्रथा का समर्थन नहीं किया था। जहांदार शाह को किस उपनाम से जाना जाता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा लंपट मूर्ख के उपनाम से। जिस मराठे ने सत्रह सौ उन्नीस ईस्वी में फर कुरशियर का तख्ता पलटने में सैयद बंधुओं की मदद की, वह था बालाजी विश्वनाथ। मयूर सिंहासन पर बैठने वाला अंतिम मुगल शासक कौन था? मोहम्मद शाह। निम्नलिखित में से किस मुगल बादशाह ने आलमगीर द्वितीय की उपाधि धारण की? अजीजुद्दीन। अगला क्वेश्चन है, राम मोहन राय को अकबर शाह द्वितीय ने कौन सी उपाधि दी थी? राजा की। अंतिम मुगल बादशाह बहादुर शाह जफर था, उनके पिता का नाम था। इसका राइट आंसर हो जाएगा अकबर शाह द्वितीय। निम्नलिखित को कालक्रमानुसार में व्यवस्थित कीजिए और नीचे दिए कोट से सही उत्तर का चयन कीजिए। दोस्तों हम लोग पहले कोट को देख लेते हैं। कोट, इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों टू वन फोर थ्री। इसका मतलब पहले हो जाएगा दोस्तों जहांदार शाह, मोहम्मद शाह, उसके बाद हो जाएगा दोस्तों अहमद शाह और आलमगीर द्वितीय। अगला क्वेश्चन देख लेंगे। उत्तरकालीन मुगल काल में सैयद बंधुओं के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य नहीं है? वे जहांगीर शाह को सत्ता में लाए, ये सत्य नहीं है। उन्होंने प्रशासन शक्ति को नियंत्रित किया, ये सत्य है। उन्होंने सहिष्णुता की धार्मिक नीति अपनाई, ये भी सही है। उन्होंने राजा शाह के साथ एक समझौता किया, ये भी सही है। विलासितापूर्ण जीवन जीने के कारण मोहम्मद शाह को किस नाम से जाना जाता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा रंगीला के नाम से। निम्नलिखित में से कौन मुगल काल में राजा बनने वाले थे? इसका राइट आंसर हो जाएगा हुसैन अली और अब्दुल्ला। मुगल बादशाह बहादुर शाह जफर के बारे में कहा जाता है कि उसके साम्राज्य की सीमा थी चांदनी चौक से पालम। भारत का अंतिम मुगल शासक कौन था? बहादुर शाह द्वितीय। भारत से मयूर सिंहासन पीकॉक थ्रोन कौन लेकर गया था? इसका राइट आंसर हो जाएगा नादिर शाह।
किस मुगल सम्राट को अंग्रेजों ने रंगून भेज दिया था? बहादुर शाह जफर को। अहमद शाह अब्दाली भारत में किस एशियाई देश से आया था? अफगानिस्तान से। नादिर शाह ने डैश में भारत पर हमला किया था और दिल्ली में लूटपाट की थी सत्रह सौ उनचालीस में। अगला क्वेश्चन है, किस सिख गुरु ने खालसा पंथ की स्थापना की थी? इसका राइट आंसर हो जाएगा श्री गुरु गोविंद सिंह जी ने। शिवाजी का राज्याभिषेक कहाँ हुआ था? रायगढ़ में। शिवाजी के साम्राज्य की राजधानी कहाँ थी? रायगढ़। शिवाजी की मृत्यु के पश्चात उत्तराधिकारी के लिए किनके बीच लड़ाई हुई? राजा राम और संभाजी के बीच। पेशवाई को कब समाप्त किया गया था? 1818 में। शिवाजी का जन्म कब हुआ तथा कब उन्होंने छत्रपति की उपाधि धारण की? सोलह सौ सत्ताईस में जन्म हुआ तथा सोलह सौ चौहत्तर ईस्वी में इन्होंने छत्रपति की उपाधि धारण की। चौथ क्या था? यह पड़ोसी राज्यों पर शिवाजी द्वारा लगाया गया भूमि कर था। शिवाजी ने मुगलों को किस संधि के द्वारा किलों को हस्तांतरित किया? इसका राइट हो जाएगा आंसर पुरंदर की संधि। अष्टप्रधान का गठन किसने किया था? शिवाजी ने। ऊपर निम्नलिखित में से किस एक को निर्दिष्ट करता है? मराठा शासन के अधीन धारित भूधृति यानी टेनेंसी टेन्योर की एक श्रेणी। अगला क्वेश्चन है, सुरक्षा के लिए मराठों के राजस्व के दावों को किस नाम से जाना जाता है? चौथ के नाम से। शिवाजी के अष्टप्रधान में निम्नलिखित अधिकारी थे। उपर्युक्त कथनों में से कौन सा या से कथन सही है? इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों मजूमदार, दबीर, वाकनिस, शूरनिस। राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी, एक दो तीन चार, ये सारा अष्टप्रधान में थे। अगला क्वेश्चन है, आदि ग्रंथ किस समुदाय का धार्मिक ग्रंथ है? सिख धर्म का। मुगल सम्राट डैश डैश ने आलमगीर शीर्षक अपना लिया था। औरंगजेब। शिवाजी के राजनीतिक गुरु एवं संरक्षक कौन थे? दादाजी कोंडदेव। अगला क्वेश्चन है, शिवाजी के प्रशासन में पेशवा कहाँ जाता था? पेशवा दोस्तों प्रधानमंत्री को कहा जाता था। अगला क्वेश्चन है, शिवाजी सर्वाधिक प्रभावित थे जीजाबाई से। शिवाजी का जन्म कहाँ हुआ था? शिवनेर के दुर्ग में। शिवाजी को पहाड़ी चूहा व साहसी डाकू की संज्ञा किसने दी? औरंगजेब ने। शिवाजी को राजा की उपाधि किसने प्रदान की थी? औरंगजेब ने। अगला क्वेश्चन है, किसे अंतिम महान पेशवा कहा जाता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों option number B, Madhav Rao को। किस गवर्नर जनरल के शासनकाल में द्वितीय आंग्ल मराठा युद्ध लड़ा गया? लॉर्ड वेलेजली। अगला क्वेश्चन है, सुमेलित कीजिए सूची वन सूची टू। अब दोस्तों इसे मिलान कर लेते हैं। सूरत की संधि ये हो जाएंगे दोस्तों आपके सत्रह सौ पचहत्तर ईस्वी। पुरंदर की संधि ये हो जाएंगे सत्रह सौ छिहत्तर। बड़गांव की संधि सत्रह सौ उनासी। सालबाई की संधि सत्रह सौ बिरासी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, मालवा के सूबेदार जयसिंह को मिर्जा राजा की उपाधि किसने दी थी? जहांदार शाह ने। अफजल खां की हत्या किसने की थी? शिवाजी ने। तोरण के किले को शिवाजी ने कब जीता था? इसका राइट आंसर हो जाएगा सोलह वर्ष की उम्र में। शिवाजी सोलह सौ पैंसठ ईस्वी में पुरंदर की संधि में कितने किले औरंगजेब को दे दिए थे? ट्वेंटी थ्री, कुल तेईस किले। शिवाजी का राज तिलक संपादित करने वाले पुरोहित का क्या नाम था? गंगा भट्ट। अगला क्वेश्चन है, राजा जयसिंह कहाँ के राजा थे? आमेर के। निम्नलिखित में से किस स्थान के शासक ने अफजल खां के अधीन सोलह सौ उनसठ ईस्वी में शिवाजी के विरुद्ध एक विशाल सेना भेजी थी? इसका राइट आंसर हो जाएगा बीजापुर। शिवाजी के नेतृत्व में सूरत को प्रथम बार कब लूटा गया था? इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वर्ष सोलह सौ चौंसठ में। औरंगजेब द्वारा सोलह सौ तिरसठ में किसको शिवाजी की बढ़ती हुई शक्ति का दमन करने के लिए नियुक्त किया गया था? शाइस्ता खां को। शिवाजी की अंतिम विजय थी जिंजी की। शिवाजी ने मुगलों को किस युद्ध में हराया था? सलहार के युद्ध में। शिवाजी की मृत्यु कब हुई? सोलह सौ अस्सी ईस्वी में। अगला क्वेश्चन है, पुरंदर की संधि सोलह सौ पैंसठ ईस्वी में किसके बीच हुई थी? शिवाजी एवं जयसिंह के बीच। मराठा घुड़सवार सेना की 25 घुड़सवारों वाली सबसे छोटी इकाई थी। इसका राइट आंसर हो जाएगा हवलदार। मराठा साम्राज्य में भू राजस्व की दर क्या थी? उपज का टू बाय फाइव। निम्नलिखित में से किसे मराठा साम्राज्य का द्वितीय संस्थापक माना जाता है? बालाजी विश्वनाथ।
मराठा राज का सर्वाधिक विस्तार निम्नलिखित में से किसके काल में हुआ था? बालाजी बाजीराव के काल में। पानीपत का तीसरा युद्ध कब लड़ा गया? पानीपत का तीसरा युद्ध चौदह जनवरी सत्रह सौ इकहत्तर ईस्वी में, सत्रह सौ इकसठ ईस्वी में लड़ा गया। चौदह जनवरी सत्रह सौ इकसठ ईस्वी में। अगला क्वेश्चन है, एक इतिहासकार ने पानीपत की तीसरी लड़ाई को स्वयं देखा, वह कौन था? काशीराज पंडित। अगला क्वेश्चन है, बेसिन की संधि किसके बीच हुई थी? अंग्रेज एवं बाजीराव द्वितीय के बीच। पानीपत की तृतीय युद्ध में किसने मराठों को हराया था? अफगानों ने। वर्ष डैश में तीसरे आंग्ल मराठा युद्ध की समाप्ति एवं मराठों द्वारा अंग्रेजों के समक्ष समर्पण के साथ ही मराठा साम्राज्य का अस्तित्व समाप्त हो गया। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी 1818। मराठा साम्राज्य एवं ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के प्रतिनिधियों ने किस वर्ष सालबाई की संधि पर हस्ताक्षर किया था? इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों सत्रह सौ बिरासी ईस्वी। निम्नलिखित में से कौन सा जोड़ा मराठों की कराधान प्रणाली से जुड़ा हुआ है? चौथ और सरदेशमुखी। शिवाजी पर पेशवाओं की विजय के बाद मराठा साम्राज्य की राजधानी डैश बन गई थी, पूना। दोस्तों अब हम लोगों का अगला टॉपिक होने वाला है आधुनिक इतिहास। आधुनिक इतिहास में आज हम लोग पढ़ने वाले हैं भारत में विदेशी कंपनी का आगमन व क्षेत्रीय रियासतों का उदय। पहला क्वेश्चन है, सत्रहवीं शताब्दी के पहले चतुर्थांश में निम्नलिखित में से इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी का कारखाना कहाँ खोला गया था? ब्रोच में। भारत के दक्षिणी पूर्वी तट पर स्थित इनमें से किस स्थान पर अंग्रेजों ने सोलह सौ ग्यारह ईस्वी में अपना पहला कारखाना खोला? मसूलीपट्टनम में। इनमें से कौन सा खोजकर्ता भारत आना चाहता था किंतु इसके बजाय चौदह सौ बिरानवे ईस्वी में अमेरिका के तट पर पहुंच गया था? Christopher Columbus. गोवा को पुर्तगालियों से स्वतंत्रता किस वर्ष में प्राप्त हुई? इसका राइट आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ इकसठ में। वास्को डी गामा भारत कब आया था? चौदह सौ अंठानवे में। ब्रिटिशों के साथ अलीनगर की संधि पर किसने हस्ताक्षर किए थे? सिराजुद्दौला ने। निम्नलिखित में से किस स्थान पर वाडियार राजवंश का शासन था? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी मैसूर। सत्रह सौ निन्यानवे ईस्वी में श्रीरंगपट्टनम की लड़ाई में अंग्रेजों ने किसे हराया था? टीपू सुल्तान को।
पुर्तगालियों द्वारा गोवा पर कब्जा कब किया गया था? 1510 ईस्वी में। बंगाल का पहला अंग्रेजी कारखाना सोलह सौ इक्यावन ईस्वी में डैश नदी के तट पर स्थापित किया गया था, हुगली। ईस्ट इंडिया कंपनी ने 1608 ईस्वी में भारत के किस शहर में अपना पहला व्यापारिक केंद्र स्थापित किया था? इसका राइट आंसर हो जाएगा सूरत में। भारत के समुद्री मार्ग की पहली बार खोज डैश ने की थी, पुर्तगालियों ने। डैश में इंग्लैंड की रानी को भारत की महारानी घोषित किया गया था 1877 ईस्वी में। वर्ष चौदह सौ अंठानवे ईस्वी में वास्को डी गामा भारत में कहाँ उतरा था? इसका राइट आंसर हो जाएगा कालीकट पर। मद्रास में इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी के अधिवास के स्थान को किस नाम से जाना जाता था? इसका राइट आंसर हो जाएगा फोर्ट सेंट जॉर्ज के नाम से। वांडीवास के युद्ध 1760 में 1760 में ब्रिटिश ने फ्रेंच को हराया। प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध सत्रह सौ सड़सठ से उनहत्तर में कौन विजयी हुआ? हैदर अली। प्लासी के युद्ध सत्रह सौ सत्तावन के बाद बंगाल का नवाब कौन बना था? मीर जाफर। भारत के किस गवर्नर जनरल के समय में सिंध का विलय 1842 से 43 अंग्रेजी राज्य में किया गया था? इसका राइट आंसर हो जाएगा लॉर्ड एलनबरो। भारत में अंग्रेजों द्वारा निर्मित पहला जिला कौन, पहला किला कौन सा था? पहला किला दोस्तों फोर्ट सेंट जॉर्ज था। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में निम्नलिखित कथनों पर विचार करिए। उपर्युक्त में कौन सा ऐसे अंग्रेजों की भारत को देन थी या थी? इसे देख लेते हैं दोस्तों। मृदा के स्वरूप तथा उपज के गुणों के आधार पर भूमि राजस्व का मूल्यवान ये नहीं था। युद्ध में चलती फिरती तोपों का प्रयोग ये भी नहीं था। तंबाकू और लाल मिर्ची की खेती ये भी नहीं था। इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी, इनमें से कोई नहीं। औपनिवेशिक शासन की स्थापना निम्न में से सबसे पहले कहाँ हुई थी? बंगाल में। भारत में फोर्ट विलियम डैश नदी के किनारे स्थित है, हुगली नदी के किनारे। ईस्ट इंडिया कंपनी को 31 दिसंबर को एलिजाबेथ प्रथम द्वारा अंग्रेजी रॉयल चार्टर द्वारा दिया गया था। इसका राइट आंसर हो जाएगा 1600 में। रंजीत सिंह जी को राजा की उपाधि किसने दी थी? रंजीत सिंह को राजा की उपाधि जमान शाह ने दिए थे।
दूसरे आंग्लो मैसूर युद्ध में गवर्नर जनरल कौन था? वारेन हेस्टिंग्स। मुर्शिद कुली खां, अलीवर्दी खां और सिराजुद्दौला कहाँ के नवाब थे? इसका राइट आंसर हो जाएगा बंगाल के। जब फ्रांसीसी नेतृत्व में फ्रांस ने डैश पर कब्जा कर लिया था तब पहला कर्नाटक युद्ध लड़ा गया था। इसका राइट आंसर हो जाएगा मद्रास में। पुर्तगालियों द्वारा वर्ष सोलह सौ बासठ में इंग्लैंड के राजा चार्ल्स द्वितीय को पुर्तगाल के राजा की बहन से शादी करने पर दहेज के रूप में किस भारतीय शहर को उपहार स्वरूप दिया था? मुंबई को। केप ऑफ गुड होप कहाँ स्थित है? दक्षिण अफ्रीका में। अगला क्वेश्चन है, सूची वन को सूची दो से सुमेलित कीजिए तथा नीचे दिए कोट से सही उत्तर का चयन कीजिए। सूची वन, सूची टू, सूची वन समुद्री यात्री और देश। वास्को डिगामा ये हो जाएंगे दोस्तों पुर्तगाली। क्रिस्टोफर कोलंबस ये स्पेन। कैप्टन कुक ये हो जाएंगे ग्रेट ब्रिटेन और तस्मान ये हो जाएंगे आपके हॉलैंड। इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन है, सोलह सौ ईस्वी में भारत में व्यापार चौकियों की स्थापना करने के लिए डैश ने ईस्ट इंडिया कंपनी को अधिकार दिया। महारानी एलिजाबेथ प्रथम ने। अगला क्वेश्चन है, अंग्रेजी ईस्ट इंडिया कंपनी को डैश नाम से भी जाना जाता था। जॉन कंपनी के नाम से। भारत में अपने नियंत्रण को बढ़ाने हेतु ब्रिटिश और भारतीयों के बीच कई युद्ध लड़े गए थे, परंतु निम्नलिखित में से कौन उसमें शामिल नहीं था? एंग्लो मराठा ये शामिल था, एंग्लो सिख ये भी शामिल था, एंग्लो मैसूर ये भी शामिल था, एंग्लो बंगाली ये शामिल नहीं था। हैदराबाद का अंतिम निजाम यानी शासक कौन था? मीर उस्मान अली खां। प्लासी की लड़ाई किसके बीच लड़ी गई थी? सिराजुद्दौला और रॉबर्ट क्लाइव के बीच। किस युद्ध में सारागढ़ी का युद्ध लड़ा गया था? किस वर्ष में सारागढ़ी का युद्ध लड़ा गया था? इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों अठारह सौ सत्तावन ईस्वी में। सहायक संधि की प्रणाली को स्वीकार करने वाला पहला भारतीय मूल का शासक कौन था? हैदराबाद के निजाम। प्लासी की लड़ाई के बाद अंग्रेजों ने भारत में राजनीतिक सत्ता हासिल कर ली थी। यह लड़ाई किस वर्ष में हुई थी? सत्रह सौ सत्तावन में। डैश के अनुसार ईस्ट इंडिया कंपनी द्वारा भारतीय शासकों को अपनी स्वतंत्र सशस्त्र सेना रखने की अनुमति नहीं दी गई थी।
व्यपगत का सिद्धांत ये दी गई थी। सहायक संधि प्रणाली ये नहीं दी गई थी। फूट डालो और राज करो नीति सही है। सर्वोपरिता की नीति, ये सारे ईस्ट इंडिया कंपनी द्वारा भारतीय शासकों को अपनी स्वतंत्र सशस्त्र सेना रखने की अनुमति दी थी। अगला है, आयरकोट के नेतृत्व में ब्रिटिश सेना ने कब पोर्टोनावो में हैदर अली को हराया और मद्रास को बचाया था? इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों जुलाई सत्रह सौ इक्यासी। बक्सर का युद्ध किस वर्ष में लड़ा गया था? बक्सर का युद्ध सत्रह सौ चौंसठ ईस्वी में लड़ा गया था। द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध सत्रह सौ अस्सी से चौरासी ईस्वी में वह ब्रिटिश जनरल जिसने हैदर अली को पोर्टोनोवा के युद्ध में हराया था। इसका राइट आंसर हो जाएगा सर आयर कोट। अठारहवीं शताब्दी में अवध का सबसे पहला नवाब कौन था? नवाब सादत अली खां। निम्नलिखित में से कौन ब्रिटिश पूर्वकाल में अपने व्यापारी पोत सूरत बंदरगाह में नहीं लाए थे? पुर्तगाली और अंग्रेज लाए थे, रूसी और जर्मन ये नहीं लाए थे, अंग्रेज और अरब लाए थे, फ्रांसीसी और अरब भी लाए थे। सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिए और सूचियों के नीचे दिए गए कूटों से सही उत्तर का चयन कीजिए। संधि सूची वन, सूची टू, इलाहाबाद की संधि। इलाहाबाद की संधि दोस्तों सत्रह सौ पैंसठ ईस्वी में हुआ था। मंगलौर की संधि, मंगलौर की संधि सत्रह सौ चौरासी ईस्वी। सालवाई की संधि सत्रह सौ बिरासी ईस्वी। मद्रास की संधि सत्रह सौ उनहत्तर ईस्वी। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। इलाहाबाद की संधि के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? ये देख लेंगे दोस्तों, इलाहाबाद की संधि में कौन सा कथन सही नहीं है? इस पर सत्रह सौ पैंसठ ईस्वी में हस्ताक्षर किए गए थे, सही है। मुगल सम्राट ने एक फरमान के द्वारा ईस्ट इंडिया कंपनी को बंगाल, बिहार और उड़ीसा को दीवानी औपचारिक रूप से अनुदत्त की, ये भी सही है। पचास लाख रुपये भुगतान पर अवध इसके नवाब को लौटा दिए थे, ये भी सही है। बनारस तथा आसपास का क्षेत्र अवध से अलग कर शाह आलम द्वितीय को सौंप दिया गया था, ये गलत है। इनमें से किस युद्ध ने भारत में ब्रिटिश उपनिवेशवाद की नींव रखी? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, प्लासी का युद्ध। हैदर अली ने अंग्रेजों के साथ मद्रास संधि पर हस्ताक्षर किए, जिसमें दोनों उसके उभयनिष्ठ शत्रु डैश के विरुद्ध परस्पर मदद के लिए सहमत हुए थे। मराठा प्लासी की लड़ाई किस नदी के तट पर हुई थी?
भागीरथी नदी के तट पर। टीपू सुल्तान मस्जिद कहाँ स्थित है? कोलकाता में। श्रीरंगपट्टनम में हुए चौथे एंग्लो मैसूर युद्ध में किसकी हत्या हुई थी? टीपू सुल्तान की। पुर्तगालियों द्वारा कालीकट से ले जाए जाने वाले कालीकट के सूती कपड़े यूरोप में आमतौर पर क्या कहलाते थे? कैलिको। पुर्तगाली यात्री वास्को डी गामा का कालीकट में स्वागत करने वाले भारतीय राजा का नाम बताइए। जमोरिन। बंगाल की खाड़ी में समुद्री डकैती हेतु हुगली का उपयोग कौन करता था? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, पुर्तगाली। इन निम्नलिखित में से किन स्थानों पर डचों ने अपने व्यापारिक अड्डे स्थापित किए? नागपट्टनम, चिनसुरा, मछलीपट्टनम। दक्षिण भारत के किस राजा ने वर्ष सत्रह सौ इकतालीस ईस्वी में कोलाचेल की लड़ाई में डच ईस्ट इंडिया कंपनी को परास्त किया था? इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, मारतंड वर्मा। निम्न निम्नलिखित में से कौन सी एक फसल भारत में पुर्तगालियों द्वारा लाई गई थी? इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों मिर्च। अपने शासन के दौरान अंग्रेज किसानों को मद्रास में डैश उगाने के लिए मजबूर करते रहे। चावल। डच ईस्ट इंडिया कंपनी ने किस वर्ष अपनी फैक्ट्री पटना में स्थापित की थी? सोलह सौ बत्तीस में। भारत में अंग्रेजों द्वारा यात्रियों के लिए रेलवे की शुरुआत किस वर्ष की गई थी? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी अठारह सौ तिरपन ईस्वी। वर्ष सत्रह सौ तिरानवे में बंगाल, बिहार और उड़ीसा में डैश शुरू की गई थी। अस्थायी बंदोबस्त। डैश भारत की स्वतंत्रता से पहले सबसे बड़ा सामंती राज्य था। हैदराबाद। मुर्शिद कुली खान ने खुद को बंगाल का नवाब घोषित कर दिया और अपनी राजधानी ढाका से हटाकर डैश कर दी। मुर्शिदाबाद। अठारहवीं शताब्दी के मध्य इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी के द्वारा बंगाल से निर्यातित प्रमुख उपयोगी पदार्थ क्या थे? कपास, रेशम, नमक और अफीम। अगला क्वेश्चन देख लेंगे। अपने शासन के दौरान अंग्रेज किसानों को असम में डैश उगाने के लिए मजबूर करते थे। चाय। निम्न में से कौन नीला जल योजना यानी ब्लू वाटर पॉलिसी से संबंधित है? इसका राइट आंसर हो जाएगा फ्रांसिस्को दा अल्मीडा। फ्रांसीसी ईस्ट इंडिया कंपनी ने भारत में अपना कारखाना सबसे पहले कहाँ स्थापित किया था? सूरत में। मुगलों ने ईस्ट इंडिया कंपनी को दीवानी अधिकार यानी बंगाल, बिहार और उड़ीसा में राजस्व संग्रहण करने और दीवानी मामलों का निस्तारण करने का अधिकार किस वर्ष प्रदान किया गया था? सत्रह सौ पैंसठ ईस्वी में। अंग्रेजी शासनकाल में भारत का कौन सा क्षेत्र अफीम उत्पादन के लिए प्रसिद्ध था? बिहार।
अंग्रेजों ने भारत में क्षेत्रों को प्रांतों में विभाजित किया। बंगाल, बॉम्बे और मद्रास जिन्हें डैश कहा जाता है, इसे दोस्तों प्रेसिडेंसी कहते हैं। ईस्ट इंडिया कंपनी की प्रथम फैक्ट्री कहाँ स्थापित की गई थी? सूरत में। फ्रांसीसी यात्री टेवर्नियर के अनुसार सत्रहवीं शताब्दी के दौरान वाराणसी के अधिकतर मकान किससे बनाए जाते थे? इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए, ईंट और मिट्टी से। निम्न में से कौन सा भारत आने वाला पहला अंग्रेजी जहाज है? इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C, Red Dragon. Dash को प्रारंभिक तौर पर ईस्ट इंडीज के साथ व्यापार करने के लिए गठित किया गया था, लेकिन अंत में यह मुख्य रूप से भारतीय उपमहाद्वीपों और चीन के साथ व्यापार तक ही सीमित हो गया। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C, East India Company. अरब व्यापारियों ने लाल सागर और भूमध्य बंदरगाहों के माध्यम से भारतीय वस्तुओं को डैश देशों में भेजा, यूरोपीय देशों में। अंग्रेजों द्वारा कलकत्ता में निर्मित दुर्ग का क्या नाम है? Fort William. भारत में पुर्तगाली सत्ता की वास्तविक नींव रखने वाले महान पुर्तगाली गवर्नर थे। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, अल्बुकर्क। हैदराबाद राज्य की स्थापना किस वर्ष की गई? सत्रह सौ चौबीस ईस्वी में। अगला क्वेश्चन है, स्वतंत्र कर्नाटक राज्य की स्थापना सत्रह सौ बीस ईस्वी में किसने की थी? सादुल्ला खान ने। हैदर अली ने सत्रह सौ पचपन ईस्वी में किस स्थान पर एक आधुनिक शस्त्रागार की स्थापना फ्रांसीसियों की सहायता से की थी? डिंडीगुल। दोस्तों अब हम लोगों का अगला टॉपिक होने वाला है ब्रिटिश शासन में अर्थव्यवस्था तथा विभिन्न आंदोलन। पहला क्वेश्चन है, असम में सर्वप्रथम चाय कंपनी की स्थापना कब की गई थी? अठारह सौ उनचालीस ईस्वी में। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन ब्रिटिश शासन के दौरान भारत में रैयतवाड़ी बंदोबस्त प्रारंभ किए जाने से संबद्ध था या थे? नीचे दिए गए कोड का प्रयोग करके सही उत्तर का चयन करें। दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा अलेक्जेंडर रोड और थॉमस मुनरो। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, सुमेलित कीजिए सूची वन सूची टू। इन्हें दोस्तों अच्छी तरह से मिला लेते हैं। चुआर विद्रोह, चुआर विद्रोह हो जाएंगे दोस्तों आपके सत्रह सौ अड़सठ में। कोल विद्रोह, कोल विद्रोह अठारह सौ इकतीस में। भील विद्रोह अठारह सौ अठारह में और बरली विद्रोह उन्नीस सौ पैंतालीस में।
अगला क्वेश्चन देखेंगे दोस्तों, भारत में पहली बार किसने वार्षिक आय को अनुमानित किया था? दादा भाई नौरोजी। चंपारण सत्याग्रह से पहले चंपारण के किसान तीन कठिया प्रणाली को अपनाते थे, जिसमें एक बीघा भूमि के पांच कट्ठों में डैश बोया जाता था। नील। 1818 में भारत की पहली कपड़ा मिल डैश के पास फोर्ट ग्लास्टर में स्थापित की गई थी, कलकत्ता में। डैश में शुरू की गई राजस्व प्रणाली को रैयतवाड़ी बंदोबस्त के रूप में जाना जाता है, बॉम्बे डेक्कन के रूप में। सन अठारह सौ तिरपन ईस्वी में डैश तक यातायात के लिए पहला रेल मार्ग खोला गया था, बॉम्बे से पुणे। होल्ट मैकेंजी ने भारत में राजस्व संग्रहण की निम्नलिखित में से कौन सी विधि विकसित की? महालवाड़ी प्रणाली। सत्रह सौ तिरानवे में किस वायसराय के शासन में बंगाल की अस्थायी बंदोबस्त व्यवस्था लागू की गई थी? इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B, Lord Cornwallis. Chota Nagpur जनजाति विद्रोह कब हुआ था? 1820 में। भारतीय इतिहास के संदर्भ में द्वैध शासन सिद्धांत किसे निर्दिष्ट करता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों प्रांतों के प्रत्यायोजित विषयों का दो वर्गों में विभाजन। कानपुर षड्यंत्र मुकदमा किस आंदोलन के नेताओं के विरुद्ध था? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, साम्यवादी आंदोलन। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित वाणिज्यिक केंद्रों में से किसका मध्य 18वीं शताब्दी के बाद पतन हुआ? ढाका का। अस्थायी बंदोबस्त लागू होने के समय वर्धमान का राजा कौन था? इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों तेजचंद। स्वतंत्रता प्राप्ति से पूर्व भारत का सर्वप्रथम जूट मिल कहाँ स्थापित किया गया था? बंगाल में। रैयतवाड़ी व्यवस्था को डैश और मद्रास में शुरू किया गया था, बॉम्बे में। उस डच का नाम बताइए जिसने भारत में आधुनिक शिक्षा के सर्ववर्धन में राजा राम मोहन राय की मदद की। David Hare. वर्तमान के पश्चिम उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश और पंजाब के कुछ हिस्सों में 1830 ईस्वी में डैश को शुरू किया गया था, महालवाड़ी व्यवस्था को। औपनिवेशिक अर्थव्यवस्था के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? ब्रिटिशों की मौजूदगी से विदेशी पूंजीवाद में अवरोध आया, ये सही है। अबंधता से तेजी पूंजीवाद को सक्रिय रूप से बढ़ावा मिला, ये गलत है। पूर्वी भारत में श्वेत सामूहिक अधिकार यानी व्हाइट कलेक्टिविटी मोनोपोली सबसे पहले आया तथा सर्वाधिक सुदृढ़ बन रहा है, ये सही है। रेलवे के निर्माण से पहले बॉम्बे के भीतरी प्रदेश में प्रवेश करना कठिन था, ये भी सही है।
अगला क्वेश्चन है, संन्यासी विद्रोह को किसने दबाया था? तो संन्यासी विद्रोह को वारेन हेस्टिंग्स ने दबाया था। निम्नलिखित में से कौन सा कथन औद्योगिक क्रांति के द्वारा 19वीं शताब्दी के पूर्वार्ध में भारत पर पड़े प्रभाव की सही व्याख्या करता है? भारतीय दस्तकारी उद्योग नष्ट हो गए थे। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। तिनकठिया कानून किस स्थान पर किसकी खेती से संबंधित है? चंपारण नील की खेती से। वह प्रथा जिसके तहत किसान स्वयं भूमि का मालिक होता है और सरकार को भू राजस्व के भुगतान के लिए जिम्मेदार माना जाता है। इसका राइट आंसर हो जाएगा रैयतवाड़ी प्रथा। दक्षिण भारत में सिंचाई व्यवस्था का अग्रदूत किसे माना जाता है? सर आर्थर कॉटन को। स्वतंत्रता संग्राम में मदद करने के लिए लोकमान्य तिलक द्वारा कौन सा अखबार शुरू किया गया था? इसका राइट आंसर हो जाएगा केसरी। अंग्रेजी समाचार पत्र मराठा के संस्थापक कौन थे? बाल गंगाधर तिलक। भारत में पश्चिमी शिक्षा एवं अंग्रेजी भाषा शुरू करने के लिए वकालत किसने की थी? राजा राम मोहन राय ने। ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने चाय के व्यापारी के एकाधिकार को खो दिया। इसका राइट आंसर हो जाएगा 1833 के चार्टर एक्ट द्वारा। वेलेजली ने फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना की क्योंकि वह भारत में प्रशासनिक उद्देश्यों के लिए ब्रिटिश सिविलियनों को प्रशिक्षित करना चाहता था। भारत के इतिहास के संदर्भ में उलगुलान या महाहलचल निम्नलिखित में से किस घटना को कहा जाता है? अठारह सौ निन्यानवे से उन्नीस सौ का बिरसा मुंडा का विद्रोह को। ब्रिटिश सरकार द्वारा दामिन ए कोह यानी पर्वत का आंचल का निर्माण निम्नलिखित में से किस समुदाय को बसाने के लिए किया गया था? इसका राइट आंसर हो जाएगा संथाल। केरल में मोपला विद्रोह यानी मालाबार विद्रोह कब हुआ था? 1921 में। मोपला विद्रोह किन वर्षों के बीच हुआ था? 1921 से 1922। डैश द्वारा लिखित नील दर्पण में अंग्रेजों के हाथ नील की खेती करने वाले किसानों की दशा और उनके शोषण की व्याख्या की गई। दीनबंधु मित्र। बंगाल में डैश की खेती के कारण अठारह सौ उनसठ से 60 में विद्रोह शुरू हुआ। नील की खेती के कारण। निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? पड़ेसी आंदोलन बंगाल सही सुमेलित है। मोपला विद्रोह मालाबार ये भी सही है। कोका आंदोलन असम ये गलत है। पालीगर विद्रोह तिरुनेलवेली ये सही है।
डैश त्रावणकोर के दीवान थे जिन्होंने 1808 में एक विद्रोह का नेतृत्व किया था और उन्हें सार्वजनिक रूप से फांसी दी गई थी। वेलु थम्पी। मुंडा विद्रोह का नेता कौन था? बिरसा मुंडा। निम्नलिखित में से किसने सत्रह सौ तिरानवे ईस्वी में बंगाल में चिर अस्थायी बंदोबस्त की शुरुआत की? लॉर्ड कॉर्नवालिस। अगला क्वेश्चन है, बंगाल की बंगाल में ग्रामीण समाज यानी रूरल सोसाइटी के चिर अस्थायी बंदोबस्त यानी परमानेंट सेटलमेंट का परिणाम यानी प्रभाव क्या था? धनी यानी संपन्न किसानों के एक समूह ने जिसे जोतेदार कहा जाता था, गांव में अपनी स्थिति को मजबूत बनाने में सफलता पाई। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस कारण से भारत में बीसवीं शताब्दी के आरंभ में नील की खेती का हास्य हुआ? नए खेतों के कारण विश्व बाजार में इसका अलाभकर होना। अगला क्वेश्चन है, रामोशी विद्रोह अकाल एवं भूख की समस्या से संबंधित भारत के किस क्षेत्र में हुआ था? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, पश्चिमी घाट में। वर्ष 1921 में मोपला विद्रोह कहाँ हुआ था? केरल में। पागलपंथी विद्रोह वस्तुतः एक विद्रोह था गारो का। 1855 से 56 में भारत में हुई संथाल विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था? सिद्धू और कान्हो। निम्न में से कौन नील आयोग का अध्यक्ष था? डब्ल्यू एस सेठकर। बारदोली सत्याग्रह जो कि किसानों का एक आंदोलन था की अगुवाई किस भारतीय राष्ट्रवादी नेता द्वारा की गई थी? वल्लभ भाई पटेल द्वारा। डैश में अंग्रेजी ईस्ट इंडिया कंपनी ने भारत में एक शिक्षा प्रणाली पेश की जिसे वुड के डिस्पैच के नाम से जाना जाने लगा। इसका राइट आंसर हो जाएगा अठारह सौ चौवन ईस्वी। अखिल भारतीय किसान सभा के प्रथम सत्र की अध्यक्षता किसने की? स्वामी सहजानंद ने। अपने शासन के दौरान अंग्रेज किसानों को मद्रास में डैश उगाने के लिए मजबूर करते रहे। चावल। भारत में पुर्तगाली सत्ता की वास्तविक नींव रखने वाले महानतम पुर्तगाली गवर्नर थे, उसका नाम था दोस्तों अल्बुकर्क। सत्रह सौ सत्तर ईस्वी में आरंभ हुई सन्यासी विद्रोह का प्रमुख केंद्र कहाँ था? बंगाल में। निम्नलिखित में से कौन वर्ष 1948 में स्थापित हिंदू मजदूर सभा के संस्थापक थे? इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों option number D Ashok Mehta, T S Ramanujam और जी जी मेहता। ब्रिटिश सरकार द्वारा दामिनकोह का निर्माण निम्नलिखित में से किस समुदाय को बसाने के लिए किया गया था? संथाल। ताना भगत आंदोलन जतरा भगत ने छोटा नागपुर से किस वर्ष आरंभ किया था? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी वर्ष 1914।
किस वर्ष में लॉर्ड नॉर्थ वे नियम अधिनियम पारित किया गया था? सत्रह सौ छियासी ईस्वी में। पागलपंथ की स्थापना किसने की थी? करम शाह ने। ब्रिटिश उपनिवेशी शासन के दौरान भारत के निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में खूंटकट्टी भूघृति यानी पट्टा प्रचलित था? छोटा नागपुर। फ्राइजी कौन थे? फ्राइजी दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा हाजी शरीयतुल्लाह के अनुयायी थे। अगला क्वेश्चन देखेंगे। दक्कन कृषक राहत अधिनियम अठारह सौ उनासी को निम्नलिखित में से किस उद्देश्य के साथ अधिनियमित किया गया था? बेदखल किए गए बेदखल किए गए खेतिहारों को जमीन वापस लौटाना। बंकिम चंद्र चटर्जी के प्रसिद्ध उपन्यास आनंदमठ का कथानक आधारित है सन्यासी विद्रोह पर। निम्नलिखित में से कौन सा किसान संघर्ष ब्रिटिश अफीम नीति का परिणाम था? फुलागुड़ी धेवा अठारह सौ इकसठ। निम्न में से संथाल विद्रोह कब हुआ था? इसका राइट आंसर हो जाएगा अठारह सौ पचपन से छप्पन ईस्वी में। व्यापगत का सिद्धांत यानी डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स 1848 के अनुपालन में से कौन सी रियासत को सबसे पहले कब्जे में लिया गया था? सतारा। अखिल भारतीय किसान सभा जिसकी बैठक विजयवाड़ा 1944 में हुई का निर्वाचित अध्यक्ष कौन था? सहजानंद सरस्वती। वर्ष 1910 का कौन सा आदिवासी संग्राम बस्तर को अंग्रेजों की दासता से मुक्त कराने का महासंग्राम था? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, भूमकाल विद्रोह। ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी का भारत से व्यापार करने का एक अधिकार निम्नलिखित में से किस वर्ष समाप्त कर दिया गया था? 1813 ईस्वी में। 1855 ईस्वी में संथालों ने किस अंग्रेज कमांडर को हराया? मेजर बारो को। भारत में पहला अखबार किसने शुरू किया? जेम्स हिक्की ने। डैश ने इजारेदारी व्यवस्था की शुरुआत की जिसके अनुसार राजस्व एकत्र करने का अधिकार उच्चतम बोली लगाने वालों को पाँच साल की अवधि के लिए दिया गया था। वारेन हेस्टिंग्स। किसने शासनकाल में भू राजस्व से संबंधित अस्थायी बंदोबस्त स्थापित किया था? इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C, Lord Cornwallis. Champaran में तीन कठिया प्रथा का तात्पर्य था तीन बाय बीस भूभाग पर नील की खेती करना। अंग्रेजों द्वारा सर्वप्रथम कहवा बागान लगाए गए थे वायनाड जनपद में।
अठारहवीं सदी में बंगाल में वस्त्र उद्योग के पतन के लिए उत्तरदायी कारण था ब्रिटेन को निर्यात करने वाले माल पर उच्च टटकर। किस विचारक ने भारत में बिछाई गई रेल को आधुनिक युग का अग्रदूत कहा था? इसका राइट आंसर हो जाएगा कार्ल मार्क्स। किसने यह विचार किया था कि भारत में ब्रिटिश आर्थिक नीति घिनौनी है? कार्ल मार्क्स ने। अगला क्वेश्चन देखेंगे, दादा भाई नौरोजी द्वारा प्रतिपादित अफवाह सिद्धांत का सही परिभाषा निम्न में से किस कथन में आती है? कथन दो में भारत की राष्ट्रीय संपदा का एक भाग अथवा कुल वार्षिक उत्पादन ब्रिटेन को निर्यात कर दिया जाता था, जिसके लिए भारत को कोई वास्तविक प्रतिफल नहीं मिलता था। महाराष्ट्र में रामोसी कृषक जत्था किसने स्थापित किया था? इसका राइट आंसर हो जाएगा वासुदेव बलवंत फड़के ने। अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के विद्रोह के ठीक बाद बंगाल में कौन सा विद्रोह हुआ था? नील विद्रोह। पाबना आंदोलन अठारह सौ तिहत्तर ईस्वी में कहाँ हुआ था? इसका राइट आंसर हो जाएगा बंगाल में। महाराष्ट्र में फड़के विद्रोह का नेतृत्व किसने किया? वासुदेव बलवंत फड़के ने। बारदोली सत्याग्रह को किसने नेतृत्व प्रदान किया था? वल्लभ भाई पटेल ने। तेभागा कृषक आंदोलन निम्नलिखित में से कहाँ हुआ था? बंगाल में। निम्नलिखित में से कौन सा आंदोलन एक गुरिल्ला युद्ध था? तेलंगाना कृषक आंदोलन। प्रथम अखिल भारतीय किसान महासभा के महासचिव कौन थे? इसका राइट आंसर हो जाएगा ए जी एन जी रंगा। खैरवार आदिवासी विद्रोह झारखंड में कब हुआ था? इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए अठारह सौ चौहत्तर ईस्वी में। अब दोस्तों हम लोगों का अगला टॉपिक होने वाला है अठारह सौ सत्तावन की क्रांति और धार्मिक आंदोलन। पहला क्वेश्चन है, औपनिवेशिक भारत में भारतीय विधवाओं के लिए शारदा सदन स्कूल की स्थापना किसने की? पंडिता रमाबाई। सत्यशोधक समाज की स्थापना किसके द्वारा की गई? ज्योतिबा फुले। वेदों की ओर लौटों का नारा किसने दिया था? दयानंद सरस्वती। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? लॉर्ड कैनिंग। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व बिहार में किसने किया? इसका राइट आंसर हो जाएगा कुंवर सिंह। निम्नलिखित में से किसने अठारह सौ सत्तावन के विप्लव अप रिसिंग को प्रथम स्वतंत्र युद्ध की संज्ञा दी? इसका राइट आंसर हो जाएगा वी डी सावरकर। निम्नलिखित में से कौन इलाहाबाद में अठारह सौ सत्तावन के संग्राम का नेता था? मौलवी लियाकत अली।
किस प्रख्यात भारतीय इतिहासकार ने अठारह सौ सत्तावन ईस्वी की क्रांति को नहीं माना है? ताराचंद माना है, एस एन सेन ये भी माने हैं, आर जी मजूमदार ये नहीं माने हैं, सावरकर माने हैं। निम्नलिखित में से कौन मेरठ में सैनिकों के विद्रोह के साथ शुरू हुआ, जल्द ही व्यापक हो गया और ब्रिटिश शासन के लिए एक गंभीर चुनौती बन गया? भारतीय विद्रोह अठारह सौ सत्तावन। निम्नलिखित में से किसे भारतीय स्वतंत्रता के पहले युद्ध के तौर पर जाना गया था? इसका राइट आंसर हो जाएगा अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह। ब्रिटिश सेना के किस भारतीय सिपाही ने अठारह सौ सत्तावन में भारतीय विद्रोह के फैलने के तुरंत पहले ही घटनाओं में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी? मंगल पांडे। रानी लक्ष्मीबाई का विवाह डैश से हुआ था, गंगाधर राव से। भारत का पहला स्वतंत्रता संग्राम 10 मई अठारह सौ सत्तावन को डैश में शुरू हुआ था, मेरठ में। किस गवर्नर जनरल ने यह फैसला किया कि बहादुर शाह जफर अंतिम मुगल सम्राट होंगे और उनकी मृत्यु के बाद किसी भी वंशज को राजा के रूप में मान्यता नहीं दी जाएगी? कैनिंग। अगला क्वेश्चन है, अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के संग्राम के निम्नलिखित केंद्रों में से सबसे पहले अंग्रेजों ने किसे पुनः अधिकृत किया? दिल्ली को। अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के विद्रोह के दौरान बहादुर शाह ने बख्त खान बख्त खान को किस उपाधि से सम्मानित किया था? शाह ए आलम। कृति सियार उल मुताखारन प्लासी का युद्ध सत्रह सौ सत्तावन का वर्णन करती है, किसके द्वारा लिखी गई है? गुलाम हुसैन के द्वारा। निम्नलिखित में से किसके बारे में यह माना गया है कि वह अठारह सौ सत्तावन ईस्वी में ब्रिटिश के विरुद्ध षड्यंत्रकारी सन्यासियों और फकीरों का नेता था? बहादुर शाह द्वितीय। अगला क्वेश्चन है, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को अंग्रेजों ने आखिरकार कब दबाया था? अठारह सौ उनसठ ईस्वी में। स्वतंत्रता की पहली चिंगारी किसने प्रज्वलित की जिसके कारण अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह की शुरुआत हुई? इसका राइट आंसर हो जाएगा मंगल पांडे। लखनऊ में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था? बेगम हजरत महल। अठारह सौ सत्तावन में शाह महल ने किस स्थान पर विद्रोह का नेतृत्व किया था? बड़ौत। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह, जिसे भारत के प्रथम स्वतंत्रता संग्राम के रूप में भी जाना जाता है, के बाद भारत के अंतिम मुगल सम्राट बहादुर शाह जफर को निर्वासित करके कहाँ भेज दिया गया था? इसका राइट आंसर हो जाएगा बर्मा रंगून। अठारह सौ सत्तावन ईस्वी की क्रांति के दौरान चिन्हट के युद्ध में ब्रिटिश के विरुद्ध लड़ने वाले विद्रोही का नाम क्या है? इसका राइट आंसर हो जाएगा अहमदुल्लाह शाह। अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के विद्रोह के दिनों में इनमें से किसे डंका शाह के नाम से जाना जाता था? मौलवी अहमदुल्लाह शाह को। अगला क्वेश्चन है, सिपाही बगावत कहाँ से शुरू हुई?
मेरठ से। निम्नलिखित में से किसने संथाल विद्रोह और अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दौरान अंग्रेजों की सहायता की थी? महाराज मेहताब चंद्र। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में अपने सभी श्वेत अधिकारियों की हत्या में कौन सी पैदल सेना यानी इन्फेंट्री बटालियन शामिल थी? इकतालीसवीं नेटिव इन्फेंट्री। अगला क्वेश्चन है, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का तत्कालीन कारण इनमें से क्या था? चर्बी वाले कारतूस। अठारह सौ सत्तावन के प्रथम स्वतंत्रता संग्राम के दौरान कानपुर क्षेत्र ने अंग्रेज शासन का विरोध करना शुरू किया, जहां नाना साहब के डैश स्थित महल को इसके मुख्यालय के रूप में प्रयोग किया गया। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A Bithoor. Enfield rifle चलाने के लिए कौन उत्तरदायी है जिसने चर्बी वाले कारतूसों का उपयोग होता था, जो अठारह सौ सत्तावन का तत्कालीन कारण बन गया था? इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B Henry Hardinge. निम्नलिखित का मिलान कीजिए। धर्म सुधार आंदोलन संस्थापक आर्य समाज, आर्य समाज हो जाएगा दोस्तों, इसके संस्थापक थे दयानंद सरस्वती। अगला है ब्रह्म समाज, ब्रह्म समाज के संस्थापक थे दोस्तों केशव चंद्र सेन तथा श्रीधरलू नायडू। वेद समाज, वेद समाज के संस्थापक थे राजा राम मोहन राय और प्रार्थना समाज, प्रार्थना समाज के संस्थापक थे आत्माराम पांडुरंग। अगला क्वेश्चन देखेंगे, अलीगढ़ आंदोलन किसके द्वारा शुरू किया गया था? इसका राइट आंसर हो जाएगा option number D Syed Ahmad Khan के द्वारा। निम्नलिखित में से किस समाज सुधारक ने 1826 ईस्वी के जूरी विधेयक का घोर विरोध किया? राजा राम मोहन राय। इनमें से किस प्रख्यात समाज सुधारक ने ज्ञान योग, कर्म योग तथा राजयोग नामक पुस्तकें लिखी? इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A Swami Vivekananda. इनमें से किस एक स्वतंत्रता सेनानी का मूल नाम मणिकर्णिका था? इसका राइट आंसर हो जाएगा option number D Rani Lakshmibai. British से लड़ते हुए रानी लक्ष्मीबाई का देहांत कहाँ पर हुआ था? ग्वालियर में। भारत डैश में ब्रिटिश साम्राज्य के प्रत्यक्ष शासन के अधीन आ गया था अठारह सौ अंठावन ईस्वी। गोपाल कृष्ण गोखले ने किस वर्ष में भारत सेवक मंडल यानी सर्वेंट्स ऑफ इंडिया सोसाइटी की स्थापना की? वर्ष 1905 में। भारत सेवक समाज की स्थापना किसने की थी? गोपाल कृष्ण गोखले। राजा राम मोहन राय को राजा की उपाधि किसने दी थी? इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों अकबर द्वितीय ने। समाज सुधारक राजा राम मोहन राय के विषय में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन असत्य है? राजा राम मोहन राय उस संभ्रांत वर्ग के थे जिसकी शक्ति चिरस्थायी बंदोबस्त यानी परमानेंट सेटलमेंट लागू करने पर कम हो गई थी। ये गलत है। इसके अलावा option number B, C, D ये सारे सही हैं। उन्होंने वेदांत के अद्वैतवाद और ईसाई ईश्वर रैक्यवाद दोनों का अध्ययन किया था, ये सही है। उन्होंने उपनिषदों का बंगाली में अनुवाद किया था, ये भी सही है। उनका पहला संगठन आत्मीय सभा था जिसकी स्थापना कोलकाता में अठारह सौ पंद्रह ईस्वी में हुई थी, ये भी सही है। तत्वबोधिनी सभा की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? देवेंद्र टैगोर द्वारा वर्ष अठारह सौ उनचालीस ईस्वी में। पुस्तक सत्यार्थ प्रकाश के लेखक हैं स्वामी दयानंद सरस्वती। भारत में थियोसोफिकल सोसाइटी की सफलता मुख्यतः थी। इसकी राइट आंसर हो जाएगी दोस्तों option number B colonel H S Olcott के कारण। निम्नलिखित में से कौन थियोसोफिकल सोसाइटी की गतिविधियों से संबंधित नहीं था? मदान एच बी ब्लावत्स्की ये संबंधित था, ए ओ ह्यूम नहीं था। इसके अलावा कर्नल एच एस आल्कॉट ये संबंधित थे, श्रीमती एनी बेसेंट ये भी संबंधित थे। निम्नलिखित समाज सुधारकों में से किसने महाराष्ट्र में अठारह सौ छियासठ ईस्वी में विधवा पुनर्विवाह को बढ़ावा देने के लिए एक संस्था की शुरुआत की? इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C Vishnu Shastri Pandit. अगला क्वेश्चन है, सेवा समिति की स्थापना इलाहाबाद में वर्ष उन्नीस सौ चौदह ईस्वी में किसने की? हृदयनाथ कंजरू ने। अगला क्वेश्चन है, सत्य शोधक समाज ने गठित किया। इस, इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी महाराष्ट्र में एक जाति विरोधी आंदोलन का। विधवा पुनर्विवाह के समर्थन में अठारह सौ अठहत्तर ईस्वी में निम्नलिखित में से किसने राजमुंद्री सोशल रिफॉर्म एसोसिएशन की स्थापना की? वीरेश लिंगम पंतुलुतु। हिंदू विधवा पुनर्विवाह अधिनियम किस वर्ष पारित हुआ था? अठारह सौ छप्पन में। नेटिव मैरिज एक्ट किस वर्ष पारित किया गया था? अठारह सौ बहत्तर में। पश्चिम भारत में डी के कर्वे का नाम निम्नलिखित में से किस संदर्भ में आता है? स्त्री शिक्षा। भारतीय इतिहास के संदर्भ में अठारह सौ चौरासी का रखमाबाई मुकदमा किस पर केंद्रित था? इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों सहमति की आयु और दाम्पत्य अधिकारों का प्रत्यास्थापन। इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी दो और तीन। नव बौद्धवाद के प्रतिपादक कौन थे? अंबेडकर। निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? Servants of India society G K Gokhale ये सही है। Social service league N M Joshi ये भी सही है। सेवा समिति एस एन कुंजरू ये भी सही है। Social reform association Shri Ram Vajpayee ये गलत है। व्यवहारिक वेदांत के प्रतिपादक कौन हैं? इसका राइट आंसर हो जाएगा विवेकानंद।
अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के प्रसिद्ध नेताओं में से एक तत्या टोपे यानी तांत्या टोपे को अंग्रेजों ने अठारह सौ उनसठ ईस्वी में फांसी दी थी। इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी शिवपुरी। अठारह सौ सत्तावन के सिपाही विद्रोह में सिपाहियों को किस कंपनी द्वारा बनाए गए कारतूसों पर आपत्ति थी? एनफील्ड। हड़प नीति किसने लागू की थी? लॉर्ड डलहौजी ने। टेलीग्राफ लाइन सर्वप्रथम कहाँ से कहाँ तक बिछाई गई? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए कलकत्ता से आगरा। किस गवर्नर जनरल ने भारत में सती प्रथा का अंत किया था? Lord William Bentinck. Bharat में सिविल सर्विस का सूत्रपात निम्नलिखित में से किसने किया? लॉर्ड कॉर्नवालिस। मंगल पांडे ने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह की पहली गोली चलाई थी। इसका राइट आंसर हो जाएगा बैरकपुर में। नए भारत का पैगंबर किसे कहा जाता है? राजा राम मोहन राय को। रामकृष्ण मिशन की स्थापना किसने की थी? विवेकानंद ने। ब्रह्म समाज के संस्थापक कौन थे? राजा राम मोहन राय। राजा राम मोहन राय ने किसके विरुद्ध में एक ऐतिहासिक आंदोलन का आयोजन किया था? सती प्रथा। स्वामी दयानंद सरस्वती ने आर्य समाज अठारह सौ पचहत्तर ईस्वी में कहाँ पर स्थापित किया था? बम्बई में। अठारह सौ सत्तावन ईस्वी में किसने इलाहाबाद को आपातकालीन मुख्यालय बनाया था? लॉर्ड कैनिंग। शिकागो विश्व धर्म पार्लियामेंट जिसमें विवेकानंद ने भाग लिया था का आयोजन हुआ सितंबर अठारह सौ तिरानवे में। रामकृष्ण मिशन का मुख्यालय कहाँ स्थित है? बेलूर में। किस धर्म सुधारक की मृत्यु ग्रेट ब्रिटेन के ब्रिस्टल में हुई? राजा राम मोहन राय की। अगला क्वेश्चन है, भारतीय पुनर्जागरण आंदोलन के पिता कौन थे? राजा राम मोहन राय। स्वामी विवेकानंद का मूल नाम क्या था? नरेंद्र नाथ दत्त। अगला क्वेश्चन है, महाराष्ट्र का शुका शुक्रात किसे कहा जाता है? महादेव गोविंद रानाडे को। स्वामी दयानंद सरस्वती का मूल नाम क्या था? मूल शंकर। शारदा एक्ट संबंधित है बाल विवाह प्रतिबंध से। निम्नलिखित में से किसे राजा राम मोहन राय के धार्मिक या सामाजिक विचारों के विरोध में प्रारंभ किया गया? समाचार चंद्रिका। राजा राम मोहन राय की समाधि है ब्रिस्टल इंग्लैंड में। अगला क्वेश्चन है, स्वामी दयानंद सरस्वती ने आर्य समाज की स्थापना कब की थी? अठारह सौ पचहत्तर ईस्वी में। अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के विद्रोह के समय ब्रिटिश प्रधानमंत्री कौन था? पामर्स्टन।
अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के स्वाधीनता संग्राम का प्रतीक था। इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए, कमल और रोटी। नाना साहब का वास्तविक नाम क्या था? धोंधू पंत। अगला क्वेश्चन है, मंगल पांडे सिपाही था चौंतीसवीं नेटिव इन्फेंट्री का। अगला क्वेश्चन देखेंगे, अठारह सौ सत्तावन ईस्वी में स्वाधीनता संघर्ष की वीरांगना महारानी लक्ष्मीबाई की जन्मस्थली है वाराणसी। रानी लक्ष्मीबाई को ग्वालियर में किसके युद्ध का सामना करना पड़ा था? ह्यूरोज का। अगला क्वेश्चन है, लखनऊ में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का दमन किसने किया था? इसका राइट आंसर हो जाएगा जनरल कैंपबेल ने। अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के विद्रोह के समय बैरकपुर में British commanding British commanding officer था। इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी हेडसे ने, हेडसे था। दोस्तों अब हम लोगों का अगला टॉपिक होने वाला है ब्रिटिश गवर्नर जनरल। पहला क्वेश्चन है, बंगाल के प्रथम गवर्नर जनरल कौन थे? Warren Hastings. भारत के प्रथम गवर्नर जनरल कौन थे? Lord William Bentinck. निम्नलिखित में से कौन सा गवर्नर जनरल ठगी प्रथा के उन्मूलन से संबंधित था? Lord William Bentinck. निम्नलिखित में से कौन बंगाल का अंतिम गवर्नर जनरल था? William Bentinck. अठारह सौ बहत्तर में भारत के वायसराय लॉर्ड मेयो की हत्या डैश में की गई थी, पोर्ट ब्लेयर में। व्यापकत का सिद्धांत नीति किसने तैयार की थी? लॉर्ड डलहौजी ने। इनमें से किसे भारतीय रेल का जनक माना जाता है? लॉर्ड डलहौजी को। भारत में निम्नलिखित में से किसी स्थानीय स्वशासन का जनक father of local self government कहा जाता है? लॉर्ड रिपन को। भारत में सांप्रदायिक निर्वाचन का जनक किसे कहा जाता है? लॉर्ड मिंटो को। स्वतंत्र भारत के पहले गवर्नर जनरल कौन थे? Lord Mountbatten. भारतीय राज्यों पर अंग्रेजी प्रमुख स्थापित करने के लिए प्रशासन पर प्रशासन का सहायक संधि प्रणाली का सूत्रपात किसने किया? लॉर्ड वेलेजली। स्वतंत्र भारत के प्रथम तथा अंतिम भारतीय गवर्नर जनरल कौन थे? सिराज गोपालाचारी। वेलेजली ने कलकत्ता में फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना किस लिए की थी? वह ब्रिटिश नागरिकों को भारत में प्रशासन हेतु प्रशिक्षित करना चाहते थे। निम्नलिखित में से कौन एक भारत का एकमात्र यहूदी वायसराय था? इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों लॉर्ड रीडिंग। अगला क्वेश्चन देखेंगे, किस गवर्नर जनरल ने भारत में सती प्रथा का अंत किया था? इसका राइट आंसर हो जाएगा लॉर्ड विलियम बेंटिंक। सिंध का विलय ब्रिटिश भारत में गवर्नर जनरल एलनबरो के समय किस वर्ष किया गया था? अठारह सौ तैंतालीस ईस्वी में।
ठगों का उन्मूलन किसके नेतृत्व में हुआ था? कैप्टन शलीमैन। निम्नलिखित में से किसने राजपूताना की देशी रियासतों के साथ 1817 से 18 ईस्वी में अधीनस्थ संधि की बातचीत की थी? चार्ल्स मैटकॉफ। अगला क्वेश्चन है, व्यापगत का सिद्धांत के तहत निम्नलिखित राज्यों के विलय पर विचार कीजिए और उन्हें कालक्रमानुसार व्यवस्थित कीजिए। पहला हो जाएगा दोस्तों सतारा, इसके बाद बघाट, उदयपुर और झांसी। इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी एक तीन चार दो। अगला क्वेश्चन है, विलियम बेंटिंक के द्वारा सती प्रथा किस वर्ष समाप्त की गई? अठारह सौ उनतीस ईस्वी में। ब्रिटिश प्रशासन के दौरान निम्नलिखित में से किस गवर्नर जनरल ने हड़प नीति को अपनाया था? लॉर्ड डलहौजी। निम्नलिखित में से कौन युग्म सही सुमेलित नहीं है? स्थानीय स्वशासन लॉर्ड लिटन ये सही सुमेलित नहीं है। सहायक संधि लॉर्ड वेलेजली सही है। राज्य अपहरण नीति लॉर्ड डलहौजी सही है। अस्थायी बंदोबस्त लॉर्ड कॉर्नवालिस ये भी सही है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, किस वायसराय ने यह कहा कि अगर गांधी ना होता तो यह दुनिया वाकई बहुत खूबसूरत होता? इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों लॉर्ड विलिंगडन। अगला क्वेश्चन है, असैनिक प्रशासन 1905 के संदर्भ में कौन सा कथन सही है या है? इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों option number B, Lord Curzon ने प्रांतीय सीमाओं को पुनर्गठित करने का निर्णय लिया, ये सही है। पूर्वी बंगाल और असम नामक एक नया प्रांत बनाया, ये भी सही है। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, एक और दो दोनों सही है। वह कौन सा व्यक्ति था जिसने भारत में पहली बार जनसंख्या की गणना करवाई? इसका राइट आंसर हो जाएगा लॉर्ड मेयो। अफगानिस्तान के प्रति आक्रामक नीति किस वायसराय ने अपनाई थी? लॉर्ड लिटन ने। अगला क्वेश्चन है, सर्वप्रथम विद्युत तार सेवा की शुरुआत लॉर्ड डलहौजी के काल में किन दो शहरों के बीच की गई थी? कोलकाता से आगरा। निम्नलिखित में से किस कार्य का श्रेय लॉर्ड डलहौजी को नहीं दिया जाता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा बंगाल का विलय नहीं दिया जाता है। इसके अलावा पंजाब का विलय, मैसूर का विलय और सतारा का विलय में लॉर्ड डलहौजी का श्रेय दिया जाता है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से भारतीय महाविद्यालय अधिनियम 1904 के पारित होने के दौरान भारत के वायसराय कौन थे? इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों option number D Lord Curzon. Gandhi ji के दांडी मार्च के समय भारत का वायसराय कौन था? इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों लॉर्ड इरविन।
किस कंपनी ने भारत में पहली बार रेलवे की शुरुआत की थी? Great Indian peninsula railway. अगला क्वेश्चन है, अठारह सौ छप्पन ईस्वी का सारांश समझौता निम्नलिखित में से किस पूर्व धारणा पर आधारित है? तालुकेदार दस्तदाज थे जिसका भूमि में कोई अस्थायी पन नहीं था। अगला क्वेश्चन है, साम्राज्यवादी गवर्नर जनरल लॉर्ड कर्जन द्वारा निम्नलिखित में से किसकी स्थापना की गई? इसका राइट आंसर हो जाएगा इंपीरियल कैडेट कॉर्पस। अगला क्वेश्चन है, लॉर्ड डलहौजी की विलय नीति का प्रथम शिकार अठारह सौ अड़तालीस ईस्वी में निम्नलिखित में से कौन हुआ था? इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी सतारा। आज़ादी के बाद भी कौन भारत का गवर्नर जनरल बना रहा था? Lord Mountbatten. British Bharat के वायसराय ने भारतीय सांख्यिकीय सर्वेक्षण कराया था। लॉर्ड मेयो। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? लॉर्ड डफरिन। अगला क्वेश्चन है, भारत में प्रथम रेल लाइन का निर्माण किन शहरों के बीच हुआ था? इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों बम्बई और थाने के बीच। अगला क्वेश्चन है, भारत में किस वायसराय द्वारा की गई घोषणा को अगस्त प्रस्ताव कहा जाता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C Lord Linlithgow. Lord Clive ने बंगाल में द्वैध शासन की शुरुआत कब की? सत्रह सौ पैंसठ ईस्वी में। ब्लैक हॉल की घटना का वर्णन निम्नलिखित में से बंगाल के किस स्थापन गवर्नर ने किया है? इसका राइट आंसर हो जाएगा हॉलवेल। इंग्लैंड के हाउस ऑफ कॉमन्स द्वारा भारत के किस गवर्नर जनरल पर महाभियोग चलाया गया था? वारेन हेस्टिंग्स पर। भारत में राजस्व एकत्र करने के लिए अस्थायी बंदोबस्त की प्रणाली शुरू की गई थी। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number D Lord Cornwallis द्वारा। लॉर्ड वेलेजली का उपनाम है बंगाल का शेर। निम्न में से सहायक संधि स्वीकार नहीं की थी। हैदराबाद के निजाम ने की थी, इंदौर के होलकर राय ने ये नहीं की थी, जोधपुर के राजपूत राज ने ये किए थे, इसके बाद मैसूर के शासक ये भी किए थे। अब दोस्तों आगे देखेंगे, अगला टॉपिक हम लोगों का होने वाला है दोस्तों भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन। पहला क्वेश्चन है, ब्रिटिश वायसराय लॉर्ड कर्जन द्वारा बंगाल का विभाजन किस वर्ष किया गया था? 1905 में। भारतीय सुधार समिति की स्थापना किसने की थी? दादा भाई नौरोजी ने। आमार सोनार बंगला बांग्लादेश का राष्ट्रीय गान किसके द्वारा लिखा गया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों option number A Rabindranath Tagore. इनमें से कौन Indian society of oriental art के संस्थापकों में से एक हैं?
अवनींद्रनाथ टैगोर। लॉर्ड कर्जन का संबंध निम्न में से किस घटना से है? बंगाल का विभाजन से। स्वदेशी आंदोलन से प्रेरित होकर डैश ने भारत माता की अपनी प्रसिद्ध छवि को एक तपस्वी व्यक्ति के रूप में चित्रित किया। अवनींद्रनाथ टैगोर। निम्नलिखित में से कौन भारत में अंग्रेजी शिक्षा का एक महान समर्थक था? इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A, T B Macaulay. भारतीय विश्वविद्यालय आयोग की स्थापना निम्नलिखित में से किस वर्ष में की गई थी? 1902 में। निम्नलिखित में से किस वायसराय ने अठारह सौ बिरासी में हंटर आयोग को नियुक्त किया था? लॉर्ड रिपन। लॉर्ड कर्जन द्वारा कल्पना की गई विक्टोरिया मेमोरियल डैश शहर के स्थापत्य चरमोत्कर्ष का प्रतिनिधित्व करती है। कोलकाता। निम्न में से किसने गेटवे ऑफ इंडिया की प्रसिद्ध संरचना को डिजाइन किया था? जॉर्ज विटेट। निम्नलिखित में से किस वर्ष में ईस्ट इंडिया कंपनी द्वारा कलकत्ता में सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना की गई थी? सत्रह सौ चौहत्तर ईस्वी। खुदीराम बोस को निम्नलिखित में से किस जेल में फांसी के लिए भेजा गया था? मुजफ्फरपुर। निम्नलिखित व्यक्तियों में से कौन चटगांव शस्त्रागार छापे से जुड़ा था? इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी, अधेदु दस्तीदार। अगला क्वेश्चन है, स्वदेशी आंदोलन के दौरान किसकी अध्यक्षता में कोलकाता में एक नेशनल कॉलेज की शुरुआत की गई थी? अरविंद घोष। प्रसिद्ध क्रांतिकारियों में से कौन मास्टर दा के नाम से प्रसिद्ध है? इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों सूर्य सेन। स्वतंत्रता आंदोलन में भाग लेने वाले पश्चिम बंगाल के क्रांतिकारी की पहचान कीजिए। खुदीराम बोस। निम्न में से किस अधिवेशन के लिए कांग्रेस ने पहली बार महिला अध्यक्ष को चुना? कलकत्ता अधिवेशन 1917। निम्नलिखित में से कौन विदेशी भूमि पर तिरंगा फहराने वाला पहला भारतीय था? विकाजी कामा। निम्नलिखित में से किसने लंदन में sir William Hart Curzon Wyllie की हत्या की थी? मदनलाल ढींगरा। मुसलमान यदि खुश और संतुष्ट है तो भारत में ब्रिटिश शक्ति का महत्तम बचाव होगा, यह किसने लिखा? डब्ल्यू डब्ल्यू हंटर। अठारह सौ बहत्तर में भारत के वायसराय लॉर्ड मेयो की हत्या कहाँ कर दी गई थी? इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों पोर्ट ब्लेयर में। यह कथन मुझ पर किए गए प्रहार भारत में ब्रिटिश शासन के ताबूत में आखिरी कील है, किस स्वतंत्रता सेनानी से संबंधित है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों लाला लाजपत राय से। क्रांतिकारी जो हार्डिंग बम कांड में शामिल नहीं था। मास्टर अमीर चंद थे, भगवती चरण वोहरा नहीं थे, भाई बाल मुकुंद थे, अवध बिहारी थे। अगला क्वेश्चन देख लेंगे।
वर्ष 1904 में किसी ने क्रांतिकारियों की गोपनीय समिति के रूप में अभिनव भारत का आयोजन किया था? इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वी डी सावरकर। अगला क्वेश्चन है, बिपिन चंद्र पाल के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? वे कांग्रेस के गरम दल के सदस्य थे, ये कथन सही है। मित्र मेला एक क्रांतिकारी संगठन था जिसकी स्थापना वीर सावरकर के द्वारा वर्ष डैश में की गई थी, 1899 में। निम्नलिखित में से कौन सी घटना 1919 से पहले घटी थी? बंगाल का विभाजन। निम्नलिखित में से किस शहर में 1864 में वेद समाज की स्थापना की गई थी? मद्रास, अब चेन्नई। ब्रिटिश शासन के दौरान निम्नलिखित में से कौन सा संगठन अन्य तीन संगठनों की तुलना में पहले स्थापित किया गया था? इसका राइट आंसर हो जाएगा ब्रह्म समाज। निम्नलिखित में से किसने ईस्ट इंडिया एसोसिएशन संगठन की स्थापना की थी? दादा भाई नौरोजी। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के संस्थापक कौन थे? ए ओ ह्यूम। वन भंग के बाद कौन सा आंदोलन शुरू हुआ था? स्वदेशी आंदोलन। अगला क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पहले अध्यक्ष कौन थे? डब्ल्यू सी बनर्जी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित में से किसने 1875 में आर्य समाज की स्थापना की थी? इसका राइट आंसर हो जाएगा दयाराम दयानंद सरस्वती। होम रूल आंदोलन किस वर्ष शुरू हुआ था? 1916 में। रामकृष्ण मिशन के संस्थापक कौन थे? स्वामी विवेकानंद। निम्नलिखित में से किसने सर्वेंट्स ऑफ इंडिया सोसाइटी की स्थापना की? गोपाल कृष्ण गोखले। कामागाटा मारू क्या था? एक जहाज। निम्नलिखित में से किस अखबार का संपादन दादा भाई नौरोजी ने किया था? सस्त गोफ्तार। अगला क्वेश्चन है, इंडियन एसोसिएशन की स्थापना निम्नलिखित में से किस वर्ष में हुई थी? 1876 में। मैडम कामा ने वर्ष 1907 में प्रथम तिरंगा कहाँ फहराया था? स्टुटगार्ट में। अगला क्वेश्चन है, पुस्तक गुलामगिरी किसके द्वारा लिखी गई थी? ज्योतिबा फुले द्वारा। वर्ष 1920 में निम्नलिखित में से किसने अपना नाम परिवर्तित करके स्वराज सभा रख लिया? इसका राइट आंसर हो जाएगा All India Home Rule League. All India Muslim League की स्थापना 1906 में हुई थी ढाका में। निम्नलिखित में से कौन लाला लाजपत राय के लेखन में से एक नहीं है? The the story of my deportation ये है। अगला अनहैप्पी इंडिया ये भी है। इंडिया विंस फ्रीडम ये नहीं है। आर्य समाज ये है।
उन्नीस सौ सतासी में चौधरी देवी लाल ने डैश आंदोलन का नेतृत्व किया था, न्याय युद्ध का। निम्नलिखित स्वतंत्रता सेनानियों में से किसने अठारह सौ पचहत्तर में वंदे मातरम कविता लिखी थी? बंकिम चंद्र चटर्जी। अठारहवीं शताब्दी में ब्रिटिश अभिलेखों में रैयत का क्या अर्थ था? इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर एक, किसान। अठारह सौ अड़सठ से उन्नीस सौ एक तक शासन करने वाले भोपाल के नवाब कौन थे? शाहजहां बेगम। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने पहली बार भगवत गीता का अंग्रेजी में अनुवाद किया था? चार्ल्स विल्किंस। निम्नलिखित में से कौन गदर पार्टी का पहला सभापति है? इसका राइट आंसर हो जाएगा सोहन सिंह भाकना। इनमें से किसने यह लिखा कि कांग्रेस का जन्म एक षड्यंत्र के तहत हुआ जिसका उद्देश्य था भारत में एक लोकप्रिय जन उभार को पहले से रोकना और पूंजीवादी नेता इनमें शामिल थे? इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A, R P Dutt. अगला क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का गठन होने के तुरंत बाद ब्रिटिश राष्ट्रवादियों के प्रति संशयालु हो गए। निम्नलिखित में से किसने कहा कि कांग्रेस केवल विशिष्ट वर्ग यानी सूक्ष्म अल्पसंख्यक का ही प्रतिनिधित्व करती है? इसका राइट आंसर हो जाएगा लॉर्ड डफरिन। राजा जनता के लिए बने हैं, जनता राजा के लिए नहीं बनी है। राष्ट्रीय आंदोलन के दौरान निम्नलिखित में से किसने यह वक्तव्य दिया था? इसका राइट आंसर हो जाएगा दादा भाई नौरोजी ने। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित विद्वानों में से कौन आर्यों के तिब्बत गृह सिद्धांत से जुड़ा है? दयानंद सरस्वती। किस गवर्नर जनरलों में से किसने निम्न गवर्नर जनरलों में से किसने कांग्रेस को अत्यधिक अल्पसंख्यक लोगों का प्रतिनिधित्व करने वाली कहकर उपहास किया था? लॉर्ड डफरिन। गोपाल कृष्ण गोखले ने किस वर्ष में भारत सेवक मंडल की स्थापना की? उन्नीस सौ पाँच में। किसने कहा था कि कांग्रेस पतन के लिए लड़खड़ा रही है? मेरी सबसे बड़ी अभिलाषा जब तक मैं भारत में हूँ कांग्रेस की शांतिपूर्ण समाप्ति में सहयोग करना है। लॉर्ड कर्जन। अगला क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की सबसे पहली महिला अध्यक्ष थी, उसका नाम था दोस्तों एनी बेसेंट। अगला क्वेश्चन है, उन्नीस सौ छह में कलकत्ता में हुए कांग्रेस अधिवेशन का अध्यक्ष कौन था? द-, दादा भाई नौरोजी। भारतीय क्रांति की जननी किन्हें कहा गया है? मैडम विकाजी रुस्तम कामा को। अगला क्वेश्चन है, सुरेंद्रनाथ बनर्जी को किस भारतीय, किस वर्ष भारतीय सिविल सर्विस से हटाया गया? अठारह सौ चौहत्तर ईस्वी में। लंदन में तेरह मार्च को सर माइकल और डायर को गोली से मारा गया। इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों उधम सिंह।
मुस्लिम लीग का प्रथम अध्यक्ष कौन था? आगा खां। निम्नलिखित में से किस आंदोलन के कारण भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का विभाजन हुआ जिसके कारण नरम दल और गरम दल का उद्भव हुआ? इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए, स्वदेशी आंदोलन। 1904 में क्रांतिकारी संगठन अभिनव भारत संगठित किया गया था। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, महाराष्ट्र में। दोस्तों अब हम लोगों का अगला टॉपिक स्टार्ट होने वाला है। इसमें अब हम लोग गांधी युद्ध के बारे में पढ़ेंगे। पहला क्वेश्चन है, दक्षिण अफ्रीका में 21 साल से अधिक रहने के बाद गांधी जी ने डैश में भारत लौट आए। 1915 में। बुनियादी शिक्षा या वर्धा योजना को किसने दिया था? इसका राइट आंसर हो जाएगा महात्मा गांधी ने। लंदन में पहला गोलमेज सम्मेलन किस वर्ष आयोजित किया गया था? 1930 में। चंपारण सत्याग्रह निम्नलिखित में से किस वर्ष में शुरू किया गया? 1917 में। 1932 का पूर्ण फैक्ट महात्मा गांधी और डैश के बीच एक समझौता था। बी आर अंबेडकर। निम्नलिखित में से कौन स्वतंत्रता आंदोलन के लिए भारत छोड़ो चरण के एकमात्र शहीद थे जिन्हें फांसी दी गई थी? इसका राइट आंसर हो जाएगा कुशाल कौम्बर। निम्नलिखित में से किस वर्ष में सविनय अवज्ञा आंदोलन पूरी तरह से बंद हो गया था? 1934 में। जनवरी 1930 में महात्मा गांधी की जेल से रिहाई के बाद कांग्रेस नेता ने भविष्य की कार्रवाई की योजना बनाने के लिए डैश में मुलाकात की। इसका राइट आंसर हो जाएगा इलाहाबाद में। राजघाट देश डैश की समाधि है महात्मा गांधी की। जवाहरलाल नेहरू ने किसके निधन पर कहा हमारे जीवन से रोशनी चली गई? महात्मा गांधी के निधन पर। जवाहरलाल नेहरू के अनुसार निम्न में से किसे आधुनिक भारत के मंदिरों के रूप में जाना जाता है? बांधों को। महात्मा गांधी को दक्षिण अफ्रीका में एम्बुलेंस सेवा में उनके योगदान के लिए अंग्रेजों ने कैसर ए हिंद पदक से सम्मानित किया था। इसका राइट आंसर हो जाएगा लॉर्ड हार्डिंग ने। Swaraj is my birth right and I shall have it, यह किस नेता का कथन है? बाल गंगाधर तिलक का। रविन्द्रनाथ टैगोर को गुरुदेव की उपाधि किसने दी थी? महात्मा गांधी ने। बिस्मार्क ऑफ इंडिया किसे कहा जाता है? वल्लभ भाई पटेल को। अगला क्वेश्चन है, किसने महात्मा गांधी को भिखारी के लिबास में एक महान आत्मा के रूप में व्याख्यायित किया था? रविन्द्रनाथ टैगोर। निम्न में से कौन एक असहयोग आंदोलन को प्रारंभ करने का कारण नहीं था? इसका राइट आंसर हो जाएगा नमक कानून।
इसके अलावा खिलाफत का प्रश्न, पंजाब में अत्याचार और रॉलेट एक्ट, ये सारे असहयोग आंदोलन को प्रारंभ करने का कारण था। अगला क्वेश्चन है, गांधी जी के असहयोग आंदोलन में लोगों को शराब से परहेज करने का आग्रह किया गया। फलस्वरूप सरकार ने राजस्व में भारी कमी आई। एक प्रदेश की सरकार ने लोगों को फिर से शराब पीने को प्रेरित करने के लिए प्रमुख व्यक्तियों की एक सूची प्रसारित की जो शराब पीते थे। उस प्रदेश का नाम बताइए। बिहार। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित ऐतिहासिक घटनाओं को उनके कालक्रमानुसार व्यवस्थित करें। इसे देख लेते दोस्तों, इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों बंगाल विभाजन, चंपारण सत्याग्रह, उसके बाद जलियांवाला बाग हत्याकांड। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। किस क्षेत्र में राहुल सांकृत्यायन वर्ष 1920 के असहयोग आंदोलन में सक्रिय थे? छपरा। जलियांवाला बाग हत्याकांड के बारे में निम्न में से कौन सा कथन सही है या है? इसका राइट आंसर देख लेंगे दोस्तों। जलियांवाला बाग में सेना ने निहत्थी भीड़ पर गोली चलाई, सही है। सेना जनरल डायर की कमान के अधीन थी, सही है। गोली चलाने से पहले सेना ने लोगों को किसी भी तरह की चेतावनी नहीं दी थी, ये सारे सही हैं। इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, एक, दो और तीन, ये सारे सत्य हैं। निम्नलिखित में से किसके लिए अहमदाबाद सत्याग्रह आरंभ किया गया था? इसका राइट आंसर हो जाएगा सूती वस्त्र मिल कामगारों के लिए। जलियांवाला बाग नरसंहार किस गांधीवादी सत्याग्रह के संबंध में हुआ था? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, रॉलेट सत्याग्रह। जलियांवाला बाग हादसे में कौन सा ब्रिगेडियर संबद्ध था? जनरल डायर। असहयोग आंदोलन के दौरान बिहार में कृषकों का नेतृत्व किसने किया था? स्वामी विद्यानंद। असहयोग आंदोलन के दौरान किसने पटना कॉलेज छोड़ा जबकि उसकी परीक्षा के केवल 20 दिन ही बचे थे? इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C, Jayaprakash Narayan. Kakori train डकैती एक्शन में किन क्रांतिकारियों को फांसी की सजा दी गई थी? रामप्रसाद बिस्मिल और अशफाक उल्ला खां को। निम्नलिखित में से कौन काकोरी षड्यंत्र केस यानी मुकदमा से संबंधित नहीं था? सूर्य सेन नहीं था। इसके अलावा रामप्रसाद बिस्मिल था, राजेंद्र लाहिड़ी था, अशफाक उल खां, ये सारे थे। अगला क्वेश्चन देखेंगे, स्वराज दरिया पार्टी की स्थापना किसकी असफलता के बाद हुई? इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों असहयोग आंदोलन। भगत सिंह, राजगुरु तथा सुखदेव को कब फांसी दी गई? तेईस मार्च 1931 को। भगत सिंह के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा या से कथन सही नहीं है? भगत सिंह समाजवादी विचारों से प्रभावित थे, ये सही है। वे हिंदुस्तानी सोशलिस्ट रिपब्लिक एसोसिएशन के सदस्य थे, ये भी सही है।
अधिक से अधिक लोगों को मारने के उद्देश्य से भगत सिंह ने वर्ष उन्नीस सौ उनतीस में केंद्रीय विधानसभा में बम फेंका, ये गलत है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी, नासिक षड्यंत्र केस। रासबिहारी बोस ये सही सुमेलित नहीं है। इसके अलावा दिल्ली षड्यंत्र केस अमीर चंद्र सही है, काकोरी षड्यंत्र केस अशफाक उल खां सही है, लाहौर षड्यंत्र केस जातिन दास ये सही है। निम्नलिखित में से किसी ने गांधी जी के नमक आंदोलन में भाग लिया? सरोजिनी नायडू, राजकुमारी अमृता कौर, कमला देवी चट्टोपाध्याय। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, उपर्युक्त सभी। इनमें से किसने द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में भाग नहीं लिया था? महादेव देसाई लिए थे, प्यारेलाल नैयर लिए थे, मदन मोहन मालवीय लिए थे, जवाहरलाल नेहरू नहीं लिए थे। निम्न में से कौन सा गोलमेज सम्मेलन वर्ष 1932 में हुआ था? इसका राइट आंसर हो जाएगा तीसरा। निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? भारतीय जल सेना अधिनियम 1942 ये गलत है। सविनय अवज्ञा आंदोलन 1930 सही है। द्वितीय गोलमेज अधिवेशन 1931 सही है। सांप्रदायिक निर्णय निर्णय सही 1932 सही है। भारत में नियोजित विकास का विरोध किसने किया? महात्मा गांधी ने। ऑपरेशन रूबिकॉन वह कूट शब्द था जिसे भारत में ब्रिटिश सरकार द्वारा निम्नलिखित में से किस संदर्भ में प्रयोग लाया जाना था? इसका राइट आंसर हो जाएगा गोलमेज सम्मेलन में गांधी जी की सहभागिता। अगला क्वेश्चन है, वर्ष उन्नीस सौ उनतीस में खुदाई खिदमतगार को किसने संगठित किया? अब्दुल गफ्फार खान ने। निम्नलिखित में से किस कांग्रेस अधिवेशन में 31 दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस को पूर्ण स्वराज की घोषणा की गई थी? लाहौर। गांधी जी और मार्क्सवाद के बीच एक समान सहमति पाई जाती है, यह निम्न में से कौन सी एक है? एक अंतिम लक्ष्य के रूप में राज्यविहीन समाज। निम्नलिखित में से किस वर्ष बंगाल के मिदनापुर जिले में जातीय सरकार की स्थापना हुई थी? इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वर्ष 1942 में। यह कथन किस क्रांतिकारी का है? भारतीय शहीदों के खून का बदला लो, अपनी मातृभूमि को आज़ाद कराने के लिए अपनी तलवार का इस्तेमाल करो, पूरे भारत में एंग्लो अमेरिकन दुश्मन के खिलाफ उठ खड़े हो। दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा सुभाष चंद्र बोस। ये सुभाष चंद्र जी का कहना था, कथन था। अगला क्वेश्चन है, भारत छोड़ो आंदोलन का प्रस्ताव बम्बई के किस मैदान में पारित किया गया? ग्वालियर टैंक। सुभाष चंद्र बोस ने निम्नलिखित में से किस देश में आज़ाद हिंद रेडियो शुरू किया था? जर्मनी में। अगला क्वेश्चन है, आईएनए के अधिकारियों पर मुकदमा चलाया गया था? लाल किला दिल्ली में। ब्रिटिश भारत में किस राजनीतिक ने उस पाकिस्तान का विरोध किया था जिसका अर्थ मुस्लिम राज यहाँ और हिंदू राज कहीं और होता? खान अब्दुल गफ्फार खान। इनमें से किसने रानी लक्ष्मीबाई रेजिमेंट की स्थापना की? सुभाष चंद्र बोस ने। किस राजनीतिक दल ने 9 जून 1946 को कैबिनेट मिशन प्लान को औपचारिक रूप से स्वीकार कर लिया, जिसने स्वयंप्रभु पाकिस्तान की मांग को स्वीकार कर दिया था? इसका राइट आंसर हो जाएगा unionist unionist party. The Indian struggle 1920 से 1934 पुस्तक के लेखक निम्नलिखित में से कौन से हैं? सुभाष चंद्र बोस। फिनिक्स बस्ती यानी व्यवस्थापन न का संस्थापक इनमें से कौन से था? इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A, Mahatma Gandhi. स्वतंत्र भारत के प्रथम मंत्रिमंडल में शिक्षा मंत्री कौन थे? मौलाना अबुल कलाम आज़ाद। रविन्द्रनाथ टैगोर ने अपनी नाइटहुड की उपाधि किस कारण त्याग दी थी? जलियांवाला बाग हत्याकांड के कारण। निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। एक स्वस्थ शरीर का मतलब है ऐसा शरीर जो अपनी आत्मा के वशीभूत होता है और एक उपकरण की तरह सदैव इसकी सेवा के लिए तैयार रहता है। उपर्युक्त कथन किसका माना जाता है? महात्मा गांधी का। हिंदुस्तान रिपब्लिक एसोसिएशन के संस्थापक निम्न में से कौन थे? रामप्रसाद बिस्मिल। किसने दिल्ली चलो तथा तुम मुझे खून दो और मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा का नारा दिया था? सुभाष चंद्र बोस। निम्नलिखित में से किसने मोतीलाल नेहरू के साथ स्वराज पार्टी के निर्माण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी? चितरंजन दास। असहयोग आंदोलन कब समाप्त हुआ? 1922 में। 1923 का झंडा सत्याग्रह किस शहर में आयोजित किया गया था? नागपुर में। हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिक एसोसिएशन की स्थापना किस वर्ष की गई थी? 1928 में। निम्नलिखित में से कौन कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी के संस्थापक सदस्यों में से एक थे? राजा सॉरी राम मनोहर लोहिया। डैश साइमन कमीशन के खिलाफ शांतिपूर्ण प्रदर्शन दौरान के दौरान उसे लगी चोटों के कारण दम तोड़ दिया। इसका राइट आंसर हो जाएगा लाला लाजपत राय। अगला क्वेश्चन है, भारत के राष्ट्रीय ध्वज को कब स्वीकार किया गया था? 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को। सुभाष चंद्र बोस का जन्म स्थान है कटक। अगला क्वेश्चन है, 1942 में महात्मा गांधी द्वारा भारत छोड़ो आंदोलन निम्नलिखित में से किस स्थान पर शुरू किया गया था? अगस्त क्रांति मैदान पर। दोस्तों, अब हम लोगों का अगला टॉपिक होने वाला है विश्व का इतिहास। इससे रिलेटेड क्वेश्चंस को देखेंगे। पुस्तक प्लेग्स एंड पीपल्स का लेखक कौन है? William H McLean. The social contract पुस्तक के लेखक इनमें से कौन है? रूसो। अगला क्वेश्चन है, यांडबू की संधि कब हस्ताक्षरित की गई थी? इसका राइट आंसर हो जाएगा 1826 ईस्वी। शॉनब्रुन की संधि 1809 निम्न में से किस युद्ध के बाद हस्ताक्षरित की गई थी? वाग्राम के युद्ध के बाद। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा या से कथन सही है या है? उपर्युक्त कथनों में से कौन सा सही है या है? वर्ष 1948 में बर्मा संयुक्त राष्ट्र से जुड़ गया, पर उसने कोरियाई युद्ध में चीन को आक्रामक के रूप में दोषारोपित करने से इनकार कर दिया। ये सही है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, केवल दो। निम्नलिखित में से किस वर्ष में इंग्लैंड की यात्री ट्रेन यानी रेलगाड़ी आरंभ की थी? 1825 में। वर्साय का महल निम्नलिखित में से किस यूरोपीय राजधानी के पास स्थित है? पेरिस। अगला क्वेश्चन है, वर्ष उन्नीस सौ संतानवे के ट्रूमैन डॉक्ट्रिन को निम्नलिखित में से किस उद्देश्य की प्राप्ति के लिए घोषित किया गया था? यूएसएसआर का परिरोधन। अगला क्वेश्चन है, ब्रेटन वुड्स समझौता के तहत कब एक नई अंतर्राष्ट्रीय मौद्रिक प्रणाली प्रारंभ की गई? 1944 में। स्वतंत्रता, समानता और बंधुता की प्रेरणा डैश से ली गई, फ्रांसीसी क्रांति से। अगला क्वेश्चन है, मैग्ना कार्टा द्वारा मैग्ना कार्टा डैश द्वारा जारी अधिकारों का चार्टर है, इंग्लैंड के राजा जॉन द्वारा। फ्रांसीसी क्रांति की सौवीं वर्षगांठ मनाने के लिए एफिल टावर का निर्माण किस वर्ष हुआ था? अठारह सौ नवासी में। गुलनाबाद की लड़ाई महमूद होताकी के नेतृत्व में डैश साल में लड़ी गई थी। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी सत्रह सौ बाईस। अफगानिस्तान पर डैश द्वारा विजय हासिल करने के बाद वह अकैमेनिड साम्राज्य अंतर्गत आता है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए पर्शिया के डेरियस प्रथम। अगला क्वेश्चन है, उन्नीस सौ इकहत्तर में स्वतंत्रता की घोषणा के बाद बांग्लादेश के प्रथम प्रधानमंत्री का नाम बताइए। ताजुद्दीन अहमद। फ्रांस की अंतिम रानी मैरी एंटोनेट का जन्म किस देश में हुआ था? ऑस्ट्रेलिया में, ऑस्ट्रिया में।
अगला क्वेश्चन है, भूटान पर कूच बिहार के एक राजा संगदिल द्वारा शासन या नियंत्रण कब किया गया था? सातवीं शताब्दी ईसा पूर्व के आसपास। डैश द्वारा 1509 ईस्वी में द्वीप पर विजय प्राप्त की गई थी। इसका राइट आंसर हो जाएगा पुर्तगालियों द्वारा। अफीम युद्ध दो देशों के बीच लड़ा गया था, उन देशों में से एक चीन था, दूसरा देश कौन सा है? ब्रिटेन। तेरह सौ सैंतीस से पंद्रह सौ तिरपन तक सौ वर्षों से भी अधिक समय तक किन के बीच युद्ध चलता रहा था? इंग्लैंड और फ्रांस के बीच। बर्बरियन पद के प्रयोगों के बारे में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही है? यह ग्रीक शब्द बरबरास से लिया गया है, जिसका अर्थ है नॉन ग्रीक। सही है। रोमन लोग इस पद का प्रयोग जर्मन जा, जातियों, गॉल्स और हुनों के लिए करते हैं, ये भी सही है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, एक और दो दोनों सही है। सुधारों आंदोलन कथन है पोप के प्रमुख के खिलाफ विद्रोह। फ्रांस की क्रांति के संबंध में वर्ष और घटना का निम्नलिखित में से कौन सा संयोजन सही सुमेलित है? इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, सत्रह सौ बिरानवे नेशनल कन्वेंशन। अमेरिका के तेरह उपनिवेशों में से नौ से लिए गए प्रतिनिधियों से मिलकर बनी स्टैम्प एक्ट कांग्रेस की न्यूयॉर्क सिटी में बैठक कब हुई थी? सत्रह सौ पैंसठ ईस्वी में। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने 1760 तथा 1820 के बीच ब्रिटिश औद्योगिक विकास में हुए परिवर्तनों को वर्णित करने के लिए अंग्रेज में इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन यानी औद्योगिक क्रांति शब्द का प्रयोग पहली बार किया था? इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C, Arnold Toynbee. आतंकराज यानी रेन ऑफ टेरर के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? सेंस कोटालेस की सहायता से जैकोबिन्स ने जीरोडेटस को बाहर निकाल दिया, ये सही है। जैकोबिन्स की फ्रांसीसी पादरी वर्ग के साथ साठगांठ थी, ये गलत है। क्रांति विरोधी गतिविधियों के लिए गिरफ्तारी कानून के द्वारा राजनीतिक वर्ग के लिए ही प्रतिबंधित थी, ये सही है। जुलाई उन्नीस जुलाई सत्रह सौ चौरानवे में गिलोटिन द्वारा रॉबस्पियर की मृत्युदंड के साथ आतंक राज समाप्त हो गया, ये भी सही है। अमेरिकी स्वतंत्रता युद्ध से संबंधित निम्न कथनों पर विचार करिए। उपर्युक्त कथनों में से कौन सा या से सही है? इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, अमेरिकियों ने नारा दिया कि प्रतिनिधित्व के बिना कोई कराधान नहीं है, ये सही है। अमेरिकी व्यापारियों ने ब्रिटिश उत्पादों के बहिष्कार का सहारा लिया, ये भी सही है। इसका right answer option number C हो जाएगा, एक और दो दोनों।
निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? उसने यह घोषणा की कि हालांकि नागरिकों के समान अधिकार होने चाहिए, फिर भी वे राज्य द्वारा समरूप वैसे ही सम्मान के हकदार नहीं हैं। ये कथन सही है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, अठारह सौ चौवन ईस्वी के कैनसास नेब्रास्का अधिनियम के कारण निम्नलिखित में से कौन सा परिणाम निकाला? इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए, मिसौरी समझौता निरस्त किया गया तथा कैन्यास एवं नेब्रास्का की जनता को यह निर्धारित करने की अनुमति दी गई कि उन्हें गुलाम रखना चाहिए अथवा नहीं। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किस देश में वर्ष उन्नीस सौ छियासी में यूनाइटेड किंगडम का शासन औपचारिक रूप से समाप्त हुआ? ऑस्ट्रेलिया। उस अमेरिकी नागरिक के आंदोलन कार्यकर्ता का नाम क्या है जिन्होंने प्रसिद्ध भाषण I have a dream दिया था? इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों option number B, Martin Luther King junior. New model यूनियनों के विषय में निम्न में से कौन सा या से कथन सही है? इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों option number A, new model union 1850 के दशक में गठित की गई थी। ऑप्शन नंबर एक ये सही आंसर है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन सा समूह समान विचारधारा से संबंधित है? इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों जॉर्जी प्लेखनोव, वेरा जसूलिए, अलेक्जेंडर कोलनताई। अगला क्वेश्चन देखेंगे, नए नामों और पुराने नामों के साथ देशों का निम्नलिखित में से कौन सा एक युग सही सुमेलित है? नया नाम, पुराना नाम। किंगडम ऑफ इस्वातिनी, पुराना नाम स्विट्जरलैंड। ये दोस्तों सही युग सुमेलित किया गया है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित में से किसका संबंध भारतीय स्वतंत्रता संग्राम से नहीं है? क्रिप्स मिशन का है, न्यू डील का नहीं है, साइमन कमीशन का है, वेवेल प्लान का है। बांग्लादेश डैश को अपना स्वतंत्रता दिवस मनाता है। इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी, 26 मार्च को। किस देश को मुख्य रूप से कम्युनिस्ट या माओवादी दलों द्वारा शासित किया जाता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, चीन। वाटरलू या वाटरलू का युद्ध किस वर्ष लड़ा गया था? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, 1815 को। बोस्टन चाय पार्टी की घटना का संबंध किससे है? अमेरिकी स्वतंत्रता युद्ध से। शीत युद्ध का अभिप्राय क्या है?
पूर्व और पश्चिम के बीच तनाव, पूंजीवादी और साम्यवादी दुनिया के बीच वैचारिक दुश्मनी, महाशक्तियों के बीच तनाव, उपर्युक्त सभी। इसका राइट आंसर हो जाएगा उपर्युक्त सभी। बोस्टन चाय पार्टी किस वर्ष में हुई थी? इसका राइट आंसर हो जाएगा सत्रह सौ तिहत्तर ईस्वी में। अगला क्वेश्चन देखेंगे, वह क्रांतिकारी नेता कौन था जिसने क्यूबा में भूमि सुधार और साक्षरता में सुधार किया? इसका राइट आंसर हो जाएगा option number D, Fidel Castro. अगला क्वेश्चन है, 1945 में यूएन को लीग ऑफ नेशंस के उत्तराधिकारी के रूप में स्थापित किया गया था। इसका राइट आंसर हो जाएगा द्वितीय विश्व युद्ध के तुरंत बाद। बांग्लादेश मुक्ति युद्ध कब समाप्त हुआ? 16 दिसंबर 1971 को। अमेरिकी इतिहास में राष्ट्रपतियों के सबसे प्रसिद्ध भाषणों में से एक दी गेटिसबर्ग एड्रेस है। उस अमेरिकी राष्ट्रपति का नाम बताइए जिन्होंने यह महत्वपूर्ण भाषण दिया था। अब्राहम लिंकन। किस व्यक्ति ने यंग इटली की शुरुआत की थी? इसका राइट आंसर हो जाएगा जोसेफ मैजिनी। अफगानिस्तान में राजनीतिक प्रणाली को किस नाम से जाना जाता है? अफगानिस्तान इस्लामी अमीरात के नाम से। निम्नलिखित में से कौन सा देश गणतंत्र देश नहीं है? गणतंत्र देश है Bharat, UK, USA. Option number C चीन। यह एक गणतंत्र देश नहीं है। चीन की विशाल दीवार के निर्माण का श्रेय किसे दिया जाता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा क्विन शी हुआंग को। निम्नलिखित में से किस कारण या किन कारणों की वजह से इंग्लैंड में सबसे पहले औद्योगिक क्रांति हुई? इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, इंग्लैंड में सबसे पहले औद्योगिक क्रांति हुई। इसका राइट आंसर हो जाएगा विज्ञान संबंधी आविष्कारों ने औद्योगिक क्रांति का मार्ग प्रशस्त किया। इसके लिए अनुकूल सामाजिक और राजनीतिक संरचनाएं थी। नौगम्य नदियों ने अंततः स्थलीय यानी आंतरिक परिवहन को आसान बनाया। इसने पूंजीवादी व्यवसाय की प्रधानता प्रभुत्व को देखा। इसका right answer option number D हो जाएगा ये सभी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, पुनर्जागरण आंदोलन सबसे पहले शुरू हुआ था इंग्लैंड में। 1850 के दौरान ब्रिटेन डैश कहलाने लगा। ब्रिटेन दुनिया का कारखाना कहलाने लगा। खदानों के निकास यानी निष्कासन के लिए वर्ष उन्नीस सौ अड़सठ में माइंस माइनर्स फ्रेंड नामक मॉडल भाप इंजन निम्नलिखित में से किसने निर्मित किया था? थॉमस सेबरी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित कथनों पर विचार करिए। उपर्युक्त कथनों में से कौन सा या से कथन सही है या है? इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों बोल्शेविकों का यह विश्वास था कि जार के रूप में जैसे दमनात्मक समाज में पार्टी को अनुशासित होना चाहिए और अपने सदस्यों की संख्या को नियंत्रित करना चाहिए। सही है। मानव सेविक यह मानते थे कि पार्टी को सभी के लिए खुला रहना चाहिए, जैसे जर्मनी में। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, एक और दो दोनों सही है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा देश नेपोलियन के विरुद्ध तीसरे गठबंधन यानी संघ का एक हिस्सा नहीं था? रूस था, पर्सा यानी पर्सिया था, स्वीडन था, फ्रांस नहीं था। पॉल रेवरे ब्रिटिशों के विरुद्ध अमेरिकी क्रांति में लड़ने वाले एक देशभक्त थे। उस शहर का नाम क्या है जहां वह रहते थे और जहां उनकी मृत्यु हुई? पॉल रेवरे का घर अभी तक इस शहर में स्थित है। इसका राइट आंसर हो जाएगा बोस्टन। अगला क्वेश्चन है, श्रीलंका में अधिकांश लोग किस धर्म का अनुसरण करते हैं? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, बौद्ध धर्म का। द्वितीय विश्व युद्ध में दुश्मन की पनडुब्बी को ट्रैक करने के लिए विकसित प्रौद्योगिकी कौन सी थी? सोनार। बर्लिन की दीवार को किस वर्ष ध्वस्त किया गया था? उन्नीस सौ नवासी में। वांगचुक वंश के कौन से राजा भूटान के वर्तमान आधिपत्य सम्राट हैं? इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C, Jigme Khesar Namgyal. Sri Lanka को डैश वर्ष में आज़ादी मिली थी 1948 में। टेराकोटा आर्मी टेराकोटा की मूर्तियों मूर्तियों का एक संग्रह किस देश के पहले सम्राट की सेनाओं को दर्शाता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, चीन। प्रसिद्ध पुस्तक द रिपब्लिक के लेखक हैं प्लेटो। मैन कैम्प मेरा संघर्ष पुस्तक किसकी आत्मकथा है? हिटलर की। निम्नलिखित में से किसने बाइबिल का जर्मन भाषा में अनुवाद किया था? इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A, Martin Luther. Karl Marx थे जर्मन चिंतक। अगला क्वेश्चन है, महान दार्शनिक प्लेटो किस देश के निवासी थे? ग्रीस के। रूसी साम्यवाद का जनक किसे माना जाता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा प्लेखानोव को। फ्लोरेंस नाइटिंगेल का नाम किस युद्ध से संबंधित है? क्रीमियन युद्ध से। अगला क्वेश्चन है, रूसी क्रांति के जनक कौन थे? We are Lenin. अगला क्वेश्चन है, बांग्लादेश मुक्ति युद्ध डैश पर समाप्त हुआ 16 दिसंबर उन्नीस सौ इकहत्तर। निम्न में से कौन सा भारतीय जापान में डॉटी गटन हॉल स्कूल के संस्थापकों में से एक था? दादा भाई नौरोजी।
भारत और पाकिस्तान के बीच उन्नीस सौ इकहत्तर के युद्ध के दौरान भारत के रक्षा मंत्री कौन थे? जगजीवन राम। दोस्तों अब हम लोग मिसलेनियस देखेंगे विविध। विविध का पहला क्वेश्चन है, चरक संहिता संबंधित है चिकित्सा से, निम्न में से कौन सा जोड़ा सही नहीं है? बीसी दो सौ इकसठ कलिंग युग सही है, एडी अठहत्तर शक संवत की शुरुआत सही है, एडी छः सौ बासठ मुस्लिम युग की शुरुआत सही है, एडी सत्रह सौ नौ औरंगजेब की मृत्यु ये गलत है। अगला देख लेंगे, निम्नलिखित किस क्रम में भारत आए, इसका देखेंगे कालक्रमानुसार दोस्तों इसे सजाएंगे। पहले फाहियान आए, उसके बाद ह्वेनसंग, उसके बाद टॉमस रो। अगला क्वेश्चन देख लेंगे, भारतीय इतिहास में धन्वंतरि कौन थे? चंद्रगुप्त विक्रमादित्य की सभा को शोभित करने वाले प्रसिद्ध चिकित्सक। हिंदू विधवा पुनर्विवाह अधिनियम अठारह सौ छप्पन जिसे लॉर्ड डैश द्वारा पारित किया गया था, लॉर्ड कैनिंग द्वारा। अठारह सौ इक्यानवे में वी एम मालावरी के प्रयासों को तब फल मिला जब सहमति की उम्र अधिनियम को पारित किया गया, जिसके अनुसार डैश वर्ष से कम की बालिका को विवाह पर प्रतिबंध था। इसका राइट आंसर हो जाएगा बारह वर्ष। सिंधु घाटी सभ्यता के बारे में इनमें से कौन सा कथन सत्य है? सिंधु लोग कपास का उत्खनन करने वाले पहले थे, ये सत्य है। उपनयन समारोह से क्या तात्पर्य है? इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों बच्चों को पवित्र जनेऊ धारण कराया जाता है। सत्यमेव जयते महावाक्य कहाँ से उद्धृत है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी मुंडक उपनिषद से। वेदों के गद्य प्रकरण क्या कहलाते हैं? ब्राह्मण। अगला क्वेश्चन है, ऋग्वेद में निम्नलिखित में से किस देवता की सर्वाधिक महत्ता का वर्णन है? इंद्र। निम्नलिखित में से किस भारतीय पुरातन ग्रंथ में अपराध और अपराधी का जिक्र आता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों मनुस्मृति और उपर्युक्त सभी। इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों मनुस्मृति या फिर उपर्युक्त सभी। आगे देख लेंगे, मनुष्य जीवन का सर्वोत्तम ध्येय है कैवल्य, जिसका अर्थ है। इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी इच्छाओं पर विजय प्राप्त करना। अगला क्वेश्चन देखेंगे, अशोक के प्रधान शिलालेखों में सबसे बड़ा शिलालेख है तेरहवां। सम्राट अशोक का कौन सा शिलालेख कलिंग पर उनकी विजय का उल्लेख करता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा तेरहवां।
अशोक के कौन से शिलालेख में ब्राह्मी लिपि का प्रयोग नहीं किया गया था? सारनाथ में किया गया था, शाहबाजगढ़ी में नहीं किया गया था, धौली में किया गया था। अगला क्वेश्चन देखेंगे, बृहद सांची स्तूप किस काल से संबंधित है? मौर्य काल से। हर्षवर्धन ने पांच इंडीज को अपने नियंत्रण में लिया, इनमें से कौन सा पांच इंडीज था? पंजाब, कन्नौज, बंगाल, बिहार और उड़ीसा। ऋग्वेद में निहित गायत्री मंत्र किस देवता को समर्पित है? सावित्री को। अगला क्वेश्चन है, सर्वाधिक प्राचीन पुराण कौन सा है? इसका राइट आंसर हो जाएगा मत्स्य पुराण। निम्न में से कौन सा उपवेद नहीं है? योग वेद। वैदिक देवता इंद्र किसके देवता हैं? वर्षा व चक्रवात के। अगला क्वेश्चन है, उस स्थान का नाम बताइए जहां बौद्धों की मान्यता के अनुसार गौतम बुद्ध ने अपनी मृत्यु के बाद परिनिर्वाण प्राप्त किया। इसका राइट आंसर हो जाएगा चित्रकूट। सॉरी दोस्तों, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी कुशीनगर। उस स्थान का नाम बताइए जहां बौद्धों की मान्यता के अनुसार गौतम बुद्ध ने अपनी मृत्यु के बाद पुनर्निर्वाण प्राप्त किया था। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी कुशीनगर। अगला क्वेश्चन देखेंगे, पाली में बौद्ध ग्रंथों को आमतौर पर त्रिपिटक यानी थ्री फोल्ड बास्केट कहा जाता है। इनमें से कौन सा त्रिपिटकों में से नहीं है? अभिधम्म पिटक है, सूत पिटक है, उपासना पिटक नहीं है, विनय पिटक है। भगवान बुद्ध की 200 फीट ऊंची कांस्य प्रतिमा स्थापित करने का निर्णय लिया गया है कुशीनगर में। किस स्मारक में गौतम बुद्ध ने दुनिया के लिए बौद्ध धर्म के अपने दिव्य ज्ञान का प्रचार किया था? इसका राइट आंसर हो जाएगा महाबोधि मंदिर समूह। ज्ञान प्राप्त करने के बाद गौतम को किस रूप में जाना जाने लगा? बुद्ध। बौद्धों के लिए उत्तर प्रदेश में स्थित सारनाथ क्यों महत्वपूर्ण है? ज्ञान प्राप्त करने के बाद भगवान बुद्ध ने सारनाथ में अपना पहला उपदेश दिया था, इसीलिए। जयचंद के विश्वासघात के कारण पृथ्वीराज चौहान की पराजय हुई। कालांतर में जयचंद कहाँ और कब मारा गया? चंदावर यानी कन्नौज ग्यारह सौ चौरानवे ईस्वी। लौह और रक्त की नीति किसने अपनाई? इसका राइट आंसर हो जाएगा बलबन ने। भारत पर तैमूर ने किस वर्ष आक्रमण किया था? तेरह सौ अंठानवे में। खिज्र खान निम्नलिखित में से किस राजवंश से संबंधित था? सैयद वंश से। अमीर खुसरो जिन्होंने कव्वाली का पिता एवं भारत का तोता भी कहा जाता है, किसके दरबार में दरबारी कवि थे? इसका राइट आंसर हो जाएगा option number D Alauddin Khilji. Bharat में सिकंदर लोदी का शासनकाल कब से कब तक था? चौदह सौ नवासी से पंद्रह सौ सत्रह ईस्वी। दिल्ली में कुतुब मीनार दुनिया का सबसे ऊंचा ईंट का बना मीनार है। इसमें से कौन से राजा ने इसके निर्माण में योगदान नहीं दिया है? फिरोज शाह तुगलक दिए हैं, कुतुबुद्दीन ऐबक दिए हैं, अलाउद्दीन खिलजी नहीं दिए हैं, इल्तुतमिश दिए हैं।
निम्नलिखित में से कौन दिल्ली सल्तनत के इतिहास का लेखक नहीं था? अब्बास खां शेरवानी ये नहीं था। इसके अलावा अमीर खुसरो, जियाउद्दीन बरनी और मिनहाज उल उस सिराज ये हैं। निम्नलिखित किस सम्राट के शासनकाल में भारत का पहला मुद्रा रुपया मुद्रित हुआ? इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C Sher Shah Suri. Thomas Roe Mughal सम्राट जहांगीर से किस किले में मिला था? इसका राइट आंसर हो जाएगा अजमेर। इनमें से किसने भूमि मापकरण की व्यवस्था प्रारंभ की? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी शेरशाह। इनमें से किसने अकबर की धार्मिक नीति की आलोचना की? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी बदायूनी। इनमें से कौन सा मुगल सम्राट अनपढ़ था? इसका राइट आंसर हो जाएगा अकबर। अकबर अनपढ़ था। अगला क्वेश्चन देखेंगे, मुगल में पुलिस बल के मुखिया को क्या कहा जाता था? कोतवाल। निम्नलिखित में से किस मुगल शासक ने अंतोगतावा मेवाड़ के शासक महाराणा प्रताप सिंह के पुत्र राणा अमर सिंह से एक समझौता किया? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी जहांगीर। निम्न में से किस शासक की मृत्यु उसके पुस्तकालय की सीढ़ियों से गिरकर हुई थी? हुमायूं की। मुगल शासन के दौरान एक कोतवाल की सही भूमिका क्या थी? कानून और व्यवस्था बनाए रखना। बिहार साम्राज्य सॉरी बिहार राज्य के सासाराम शहर में निम्नलिखित किस प्राचीन सम्राट का मकबरा स्थित है? शेरशाह सूरी का। मुगल वंश के पहले सम्राट बाबर ने अपनी देशीय भाषा चगताई तुर्की में अपनी आत्मकथा लिखी है। इस पुस्तक का नाम क्या है? बाबरनामा। अगला क्वेश्चन है, भारत में जहांगीर का शासनकाल क्या था? 1605 से 1627। पहला कठपुतली मुगल सम्राट कौन था? जहांदारा शाह। अगला क्वेश्चन है, विश्व प्रसिद्ध मोर सिंहासन का निर्माण और उसकी लाल किले में स्थापना निम्न में से किस मुगल शासक ने की थी? शाहजहां ने। अगला क्वेश्चन देखेंगे, अकबर के दरबार में प्रसिद्ध कवि थे। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C Abdul Rahim Khan. Aurangzeb का डैश पुत्र था। औरंगजेब का, इसका राइट आंसर हो जाएगा शाहजहां पुत्र था। अगला क्वेश्चन देखेंगे, इनमें से कौन सा मुगल बादशाह शराब को छूता तक नहीं था? इसका राइट आंसर हो जाएगा औरंगजेब। इसके अलावा अकबर, शाहजहां, जहांगीर ये सारे शराब को इस्तेमाल में लेते थे। निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही नहीं है? बड़ा इमामबाड़ा लखनऊ ये सही है। निशात बाग जम्मू कश्मीर ये भी सही है। फिरोज शाह कोटला ये दिल्ली ये भी सही है। हुमायूं का मकबरा इलाहाबाद ये सही नहीं है, ये गलत है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्न में से कौन सा संबंधित रचनाएं सुमेलित नहीं है?
बाबरनामा बाबर सही है, शाहजहानामा इनायत खान ये भी सही है, हुमायूं नामा हुमायूं ये गलत है, तुजुक ए जहांगीरी जहांगीर ये सही है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, अकबर ने अपने दरबारी संगीतज्ञ के रूप में किसे नियुक्त किया था? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी मियां तानसेन को। औरंगजेब की मृत्यु के समय मराठा नेतृत्व किसके हाथों में था? ताराबाई। शिवाजी ने निम्नलिखित उत्तराधिकारियों में से किसे औरंगजेब ने ईमानदारी की उपाधि दी थी? ताराबाई। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किसको देशमुख, पाटिल और नायक नाम से पुकारा गया? स्वतंत्र सरदार को। शिवाजी के समय शरणोबाद का पद संबद्ध था। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी सैन्य प्रशासन से। वर्ष डैश में ईस्ट इंडिया कंपनी ने जहाजों ने सूरत कंपनी के जहाजों ने सूरत के पास स्थित स्वाली एस्चुअरी में पुर्तगालियों को पराजित किया था। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी सोलह सौ बारह ईस्वी। अठारह सौ सत्तावन के प्रथम स्वतंत्रता विद्रोह में भाग लेने वाली प्रसिद्ध महिला स्वतंत्रता सेनानी कौन थी? बेगम हजरत महल। अगला क्वेश्चन है, डैश में ब्रिटिश सरकार ने भारत में सरकार की संरचना में कुछ सुधारों की घोषणा की जिन्होंने मोर्ले मिंटो सुधार के रूप में जाना जाता था। 1909। ईस्ट इंडिया कंपनी ने किस वर्ष में कलकत्ता में सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना की थी? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी सत्रह सौ तिहत्तर में। निम्नलिखित में से कौन सी प्रणाली भारत में ब्रिटिश शासन के दौरान भूमि राजस्व प्रणाली से संबंधित नहीं थी? इसका राइट आंसर हो जाएगा जमींदार अस्थायी बंदोबस्त ये थी, महावाड़ी ये भी थी, दस्तक ये नहीं थी, रैयतवाड़ी थी। सत्रह सौ चौंसठ में British British East India Company द्वारा स्थापित भारत का पहला डाकघर निम्नलिखित में से किस स्थान पर था? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी बॉम्बे अब पुणे। दक्षिण भारत के किस राजा के वर्ष किस राजा ने वर्ष सत्रह सौ इकतालीस में कोलाचेल की लड़ाई में डच ईस्ट इंडिया कंपनी को परास्त किया था? इसका राइट आंसर हो जाएगा मर्तंड वर्मा। अगला क्वेश्चन है, किस वर्ष में ईस्ट इंडिया कंपनी ने रणजीत सिंह के साथ अमृतसर की पहली संधि पर हस्ताक्षर किए? 1809 में। बक्सर के युद्ध के बाद ईस्ट इंडिया कंपनी मुगल सम्राट को प्रतिवर्ष डैश का भुगतान करने के लिए सहमत हुई। इसका राइट आंसर हो जाएगा 26 लाख रुपये। निम्नलिखित में से कौन सा पुर्तगाली उपनिवेश नहीं था? बॉम्बे था, हुगली था, मछलीपट्टनम नहीं था, चोल था। भारत में काजू का प्रथम परिचय किन लोगों ने कराया? पुर्तगालियों ने। पहली डेनिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने अपनी परिचालन किस वर्ष में शुरू किया? 1616 में।
बक्सर के युद्ध के बाद डैश ने, डैश के नवाब ने इलाहाबाद और कड़ा को मुगल सम्राट को सौंप दिया, जो ब्रिटिश सैनिकों के संरक्षण के अंतर्गत आया था। इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों option number D, Awadh. British शासन को भारत से उखाड़ फेंकने के लिए इनमें से किसे ने फ्रांसीसियों की मदद मांगी थी? टीपू सुल्तान। अगला क्वेश्चन है, पहिए का आविष्कार कब हुआ? नवपाषाण काल में। सिंधु घाटी सभ्यता के निम्नलिखित स्थानों में से कौन सा स्थान सिंधु नदी के किनारे स्थित था? इसका राइट आंसर हो जाएगा मोहनजोदड़ो। महावीर स्वामी को किस नदी के तट पर ज्ञानोदय प्राप्त हुआ था? ऋजुपालिका। समाधि मरण किस दर्शन से संबंधित है? इसका राइट आंसर हो जाएगा जैन दर्शन से। स्यादवाद संबंधित है जैन से। अगला क्वेश्चन है, कौन सा दर्शन त्रिरत्न को मानता है? जैन दर्शन। भारत की धार्मिक प्रथाओं के संदर्भ में स्थानक स्थानकवासी संप्रदाय का संबंध किससे है? जैन मत से। अगला क्वेश्चन है, इनमें से कौन बुद्ध की धात्री माँ यानी मौसी थी? इसका राइट आंसर हो जाएगा महाप्रजापति गौतमी। कौन सा स्थान गौतम बुद्ध से संबंध नहीं है? सारनाथ है, बोध गया है, कुशीनगर है, पावापुरी नहीं है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, बौद्ध धर्म की त्रिरत्न का क्या अभिप्राय है? बुद्ध धम्म संघ। क्षणिकवाद का प्रतिपादन किसने किया? बुद्ध ने। अगला क्वेश्चन है, राजा अवंतीपुत्र अवनतिपुत्र और बुद्ध के शिष्य कंचना के बीच वर्ण के विषय में संवाद निम्नलिखित में से किस बौद्ध ग्रंथ में मिलता है? मंझी निकाय में। विश्व का सबसे बड़ा बौद्ध मंदिर कहाँ स्थित है? इसका राइट आंसर हो जाएगा इंडोनेशिया में। बोधि उत्सव पद्मपाणि का चित्र सर्वाधिक प्रसिद्ध और प्रायः चित्रित चित्रकारी है जो अजंता में है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन से शासक ने बौद्ध मत के विस्तार में योगदान नहीं दिया? पुष्यमित्र शुंग। इसके अलावा हर्षवर्धन, अशोक और कनिष्क ये सारे योगदान दिए। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस शैलकृत गुफा में ग्यारह सिरों के बोधि उत्सव का अंकन मिलता है? कन्हेरी। इनमें से कौन परमार वंश का शासक नहीं था? उपेंद्र था, मुंज था, गंगेदेव नहीं था, उदयादित्य था। अगला क्वेश्चन देखेंगे, मोहम्मद बिन तुगलक ने दिल्ली के स्थान पर नवीन राजधानी किसे बनाया? इसका राइट आंसर हो जाएगा दौलताबाद को। निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित है? नाम, ग्रंथ यानी संगीत। इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों पुंडरीक विट्ठल रागमाला, ये सही सुमेलित है।
मांडू के जहाज महल का निर्माण निम्नलिखित में से किस शासक ने करवाया था? सुल्तान महमूद प्रथम ने। जौनपुर राज का अंतिम शासक कौन था? इसका राइट आंसर हुसैन शाह हो जाएगा। इसमें से कौन Indian society of oriental art के संस्थापकों में से एक है? अवनींद्रनाथ टैगोर। निम्नलिखित में से किस संगीतज्ञ ने राजा मानसिंह तोमर और गुजरात के बहादुर शाह के राज दरबार में सेवा दी? इसका राइट आंसर हो जाएगा बैजू बावरा। निम्नलिखित में से कौन सा विद्वान कुंभा के दरबार में नहीं था? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी मनुजिन विजय सूरी। कछवाहा राजवंश की स्थापना किस नदी किस सदी के उत्तरार्ध में हुई थी? इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों बारहवीं सदी के उत्तरार्ध में। अनंत बर्मन चोडगंग का संबंध किस प्रांतीय राजवंश से है? उड़ीसा से। उड़ीसा में कोणार्क का सूर्य मंदिर किसने बनवाया था? नरसिम्हन प्रथम ने, नरसिंह प्रथम ने। अगला क्वेश्चन है, उड़ीसा के सूर्यवंशी शासकों ने किसकी उपाधि धारण की थी? गजपति की। पुष्टि मार्ग के संस्थापक महाप्रभु वल्लभाचार्य की जन्मस्थली कहाँ है? इसका राइट आंसर हो जाएगा चंपारण। विनय पत्रिका के रचयिता हैं तुलसीदास। निम्नलिखित युग्मों में कौन सही सुमेलित नहीं है? धोबड़दास भक्त नामावली ये सही है, नाभादास भक्तमाल ये भी सही है, रखखान रसिक प्रिय ये गलत है, उस्मान चित्रावली ये सही है। निम्नलिखित में से किस चिश्ती संत को चिराग ए दिल्ली कहा जाता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों नसीरुद्दीन को। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन चिश्ती सिलसिले से संबद्ध नहीं है? ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी ये संबद्ध है, शेख अब्दुल्ला जिलानी ये संबद्ध नहीं है, शेख मुइनुद्दीन चिश्ती संबद्ध है और शेख निजामुद्दीन औलिया ये भी संबद्ध है। अगला क्वेश्चन है, शेख बहाउद्दीन जकारिया किस संप्रदाय के थे? सुहरावर्दी संप्रदाय के। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा मुगल बादशाह नक्शबंदिया नेता ख्वाजा उबैदुल्लाह अहरार का अनुयायी था? इसका राइट आंसर हो जाएगा बाबर। सूफी कृति कश्फ अल महजूब का लेखक कौन था? इसका राइट आंसर हो जाएगा अबुल हसन अल हुजाविरी। अगला क्वेश्चन है, सूफी संत के मकबरे को जाना जाता है दरगाह। गुजरात का शासक बहादुर शाह किसके साथ हुए संघर्ष में मारा गया? पुर्तगाली। अगला क्वेश्चन है, भारत में पहला अंग्रेजी अखबार किसने प्रारंभ किया था? जे ए हिक्की। भारत में प्रकाशित पहला समाचार पत्र निम्नलिखित में से कौन सा था?
The Bengal gazette. अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस समाचार पत्र या पत्रिका से महात्मा गांधी संबंधित नहीं थे? इंडियन ओपिनियन से संबंधित थे, गंग यंग इंडिया से संबंधित थे, नवजीवन से संबंधित, युगांतर से संबंधित नहीं थे। महात्मा गांधी द्वारा दक्षिण अफ्रीका में प्रकाशित समाचार पत्र का नाम क्या था? The Indian opinion. अगला क्वेश्चन है, हिंदी का पहला समाचार पत्र उदंत मार्तंड यानी तीस मई अठारह सौ छब्बीस को प्रकाशित हुआ था। इसका राइट आंसर हो जाएगा कलकत्ता से। दस रोजा पत्रिका राष्ट्रीय आंदोलन के दौरान किसने प्रारंभ की थी? इसका राइट आंसर हो जाएगा अब्दुल गफ्फार खान ने। अस्पृश्य समुदाय के लोगों को लक्षित कर प्रथम मासिक पत्रिका विटाल विध्वंसक किसके द्वारा प्रकाशित की गई थी? इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों option number A Gopal Baba Walankar. Banaras Hindu विश्वविद्यालय किस वर्ष स्थापित किया गया था? 1916 में। हेनरी टी कोलब्रुक निम्नलिखित में से किस संस्थान में संस्कृति के प्रो, संस्कृत के प्रोफेसर थे? फोर्ट विलियम कॉलेज में। कोलकाता में महाकाली पाठशाला की संस्थापिका कौन थी? संत माताजी महारानी तपस्विनी। कलकत्ता में एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल की स्थापना सत्रह सौ चौरासी ईस्वी में किसने की थी? विलियम जॉन्स ने। अगला क्वेश्चन देखेंगे, सुरेंद्र नाथ बनर्जी को किस वर्ष भारतीय सिविल सर्विस से हटाया गया? इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए अठारह सौ चौहत्तर ईस्वी। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के संस्थापक कौन थे? एओ ह्यूम। अगला क्वेश्चन है, भारत के विभाजन के समय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अध्यक्ष कौन था? जेपी कृपलानी। अगला क्वेश्चन है, स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर ही रहूंगा, किसने कहा था? बाल गंगाधर तिलक ने। इनमें से कौन सबसे कम आयु में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अध्यक्ष बनने वाला व्यक्ति था? अब्दुल कलाम आज़ाद। भारतीय सुधार समिति की स्थापना किसने की थी? दादा भाई नौरोजी ने। निम्नलिखित में से कौन उपग्रंथि नेता नहीं था? बाल गंगाधर तिलक था, लाला लाजपत राय था, बिपिन चंद्र पाल था, गोपाल कृष्ण गोखले ये नहीं थे। अगला क्वेश्चन देखेंगे, उन्होंने मैजिनी, गैरीबाल्डी, शिवाजी तथा श्री कृष्ण जी की जीवनी लिखी। वे अमेरिकी में कुछ समय के लिए रहे थे, अमेरिका में कुछ समय के लिए रहे थे तथा वे केंद्रीय सभा के सदस्य भी निर्वाचित हुए थे। वे थे, इसका राइट आंसर हो जाएगा लाला लाजपत राय। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित में से किसने वर्ष 1904 में क्रांतिकारियों की एक गुप्त सोसाइटी यानी संस्था अभिनव भारत स्थापित की थी? इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी, V D Savarkar. Savarkar. बंग भंग के बाद कौन सा आंदोलन शुरू हुआ था? स्वदेशी आंदोलन। स्वदेशी आंदोलन के दौरान किसकी अध्यक्षता में कोलकाता में एक नेशनल कॉलेज की शुरुआत की गई थी? अरविंद घोष। अगला क्वेश्चन है, स्वदेशी और बहिष्कार पहली बार किस घटना के दौरान संघर्ष की विधि के रूप में अपनाए गए? इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए, बंगाल विभाजन के विरुद्ध आंदोलन।